पहले चैप्टर है संख्यांक का बोध vedham को का घ्यान аस्थानिय माने गया है तो इसमें धुन मैं क्या-WtaL एले चैप्टर में कि थोड़ा पाइं देते हैं कि पहले चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे मान important से हटा दो कि अब फास्ट चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे यहां पर समझना पहला अध्याय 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 फास्ट में क्या-क्या पढ़ेंगे समझना अभी मैंने आपको दिखाया था ना क्या-क्या था इसमें देखियो ना क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क इसकी परिभासा पढ़ेंगे, संख्या किसे कहते हैं, ये सब पढ़ेंगे, और अस्थानी अमान, संख्या क्या है, उसमें क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले हम ये चीज पढ़ेंगे, आपको बहुत ही डीटील में मैं बताऊंगा, विस्तार से एकदम, संख्या, संख्या में म अचल्पनिक संख्या यानि इमेजेनरी नंबर फिर इसके आप ताइप पढ़ेंगे जैसे आपको पढ़ाया जाएगा परमय संख्या आपरमय संख्या कुछ लोग काएगे यह तो बेसिक में भी पढ़ाया था हां पढ़ाया था लेकिन अब आपके हम अगर समेश्टर के अकारडिंग चलेंगे सिलेबस के अकारडिंग ना तो हमें सुरू से धंग से पढ़ाना पड़ेगा और बिल्कुल फ्री बैच यूटूब पे चलेगी लेकिन आपका विश्वास और प्यार और सपोर्ट चाहिए आप लोग कलास को रेगुलर देखोगे किसी दिन कोई मिस नहीं होगा जो एक दिन गायब होगा उसे एकदम से गायब कर दिया जाएगा इसलिए कलास को कभी छोड़ना मत इमानदारी से रोज देखना चलिए आगे समझे और इसमें क्या पढ़ेंगे हम लोग प्रकृतिक संख्या पढ़ेंगे पूर संख्या अस्थानियमान में जैसे अगर मैंने कहा इसमें दो का अस्थानियमान क्या होगा भई पताव जल्दी से पूरी तरह से आप लोगों को एकदम मोटिवेट होकर क्या आना है बिल्कुल भी टेंसन में नहीं रहना है नहीं जो गयास हो जाने दो जो लोग किसी के अपसोस में दूबे हैं मैं देख रहा हूं जो लटकाए बैठे हैं जूपरिया आनलाइन क्लास गुड़नाइट बिल्कुल बहुत अच्छे हैं बस आप ही लोगों की तो कमी थी है ना चलिए तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है और अंधेरों से तो रोसनी नहीं मिलती है यहां लाइट जलानी पड़ी है इसका अस्थानियमान कितना होगा दोसों यह आपका था पहला चैप्टर का इंट्रोडक्शन पहले चैप्टर में हम इतनी ही कहानी पढ़ेंगे हाँ इसके अलावा हम लोग रोमन नमबर भी पढ़ेंगे पहले चैप्टर में और क्या पढ़ेंगे रोमन नमबर भी पढ़ेंगे जैसे अगर मैं आपसे पूछाओ कि भाइचाओ में संख्या पंच को कौईसे लिखेंगे पटाओ जैसे अगर हम संख्या 5 बोलें तो 5 को रोमन में हम भी लिखते हैं वसे 50 को कैसे लिखेंगे यह सब हम पढ़ेंगे पहले अध्याय में पढ़ेंगे चलिए आगे बढ़िए आगे बढ़ते हैं समझते चलिए यह पहले चैप्टर में इतना कुछ पढ़ेंगे दूसरे चैप पर पचास को यल से कैपिटल यल से रिनोट करते हैं अंसर है क्या है कैपिटल यल क्या है कैपिटल यल तो दूसरे चैप्टर में जो भी है भाई कुछ नहीं है दूसरे चैप्टर में कुछ है ही नहीं ज्यादा कुड़ा क्या होता है, कुड़ा की संकल्पना हम पढ़ेंगे, multiple कैसे करते हैं, दो अंक का, एक अंक का, ये सब हम लोग पढ़ेंगे किसमें, ये दूसरे चैप्टर में पढ़ेंगे, ठिक है, क्लेर है ना आप लोग समझ रहो, अच्छा एक बात बताईए, इसमें आप का परिक्षा कबसे है कुछ नहीं पता ना कि अध्या दूसरे में क्या पढ़ेंगे हम लोग गुड़ा पढ़ेंगे अब इसके बारे में समझें कि जैसे अगर मैं ऐसे जोड़ा तो कितना आएगा बताओ कितना आएगा जोड़के देखो दो चार दो छे दो आट दो दस ना कितना आएगा दस हमने दो को कितनी बार जोड़ा भाईया कितनी बार जोड़ा बाभू पांच बार ना कितनी बार जोड़ा पांच बार ना एक मिनट भाई डिश्टब ना कर यार इतनी बार जोड़ा पांच बार तो चाहे तो हम इसे ओ दो गुड़े पांच लिख दें तब भी तो दस आएगा आएगा ना यानि हम यह कह सकते हैं कि जो जोड़ना है ना उसी के चाच्चा है गुड़ा यानि जो जोड़ने का नियम है उसी के अपग्रेड फार्म को हम गुड़ा कहते हैं ऐसे कह सकते हैं कोई भी गिंती अगर हम अठारा बार जोड़ रहे हैं तो उससे चाहे अठारा से गुड़ा कर दें तो भी उतने आएगा कुछ आपको समानता समझ में आई चाहे हम दो को पांच बार जोड़ें या फिर दो में पांच का गुड़ा कर दें मतलब एक क्यों होगा भी सही बोल रहा हूं ना यह होगा ना तो दूसरे चैप्टर में आपको सिर्फ और सिर्फ गुड़ा भाग पढ़ना है बस क्या प बता रहा हूं दूसरे चैप्टर में आप क्या पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में गुड़ा पढ़ेंगे आसान है कि नहीं चैप्टर में संख्या के बारे में पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में गुड़ा पढ़ेंगे आज हम आपको पूरे सिलेबस के बारे में इंट्रोड्यूस करवा देंगे उसके बाद कल से हम लोग आगे बिंदाज चलेंगे फटा-फट गर्ल गलेक्सी यह क्लास डेली रात के नो बजे से सरी दस बजे लाइब होगी देली नहीं वैसे सब्ता में तीन दिन होगी पक्का डेली तो नहीं हो पाएगी क्योंकि बहुत सारा सीडूल बिजी रहता है तो तीन दिन सही रहेगा ना कि और समेश्टर वाले भी रोहेंगे ना भी साथ साथ में कहाएंगे मेरा भी पढ़ाओ न तो तीन दिन सही रहेगा बहुत कम है सिले बस एक महीनम खतम हो जाएगा अगर तीने दिन पढ़ोगे तब भी एक डर महीनम खतम हो जाएगा तरह को समज़ें ना अगला अध्याय है अध्याय तीसरा जो है उसका नाम है भिन की संकल्पना गड़तिय संक्रियायएं इसक्रिन पर आपको दिख रहा है कि नहीं पहले मुझे यह बता हो मैंने इस्क्रीन पर जो आपको कुछ दिखाया है क्या वो क्लियर दिख रहा है दिख रहा है क्या और बड़ा करूं दिखर cucie और अगले में क्या पढ़ेंगे हम लोग भिन्न पढ़ेंगे पॉल सिंगरा थोड़ पताऊ अगर ऑफान बढ़ा है इन में कौन बढ़ा है यह पढ़ांगे इसकी अलामा भीन वाले चैप्टर में हम लो यह भी पढ़ेंगे इनका योग बताये नहीं यह भी पढ़ेंगे यह पढ़ेंगे यह क्या पढ़ेंगे हम लोग तीसरे अध्याय में पढ़ेंगे बिन्नों का जोड़ना तीन पदों वाली बिन्नों का जोड़ना इन दोनों में कौन बढ़ा है इन दोनों में कौन बढ़ा है यह भी पढ़ेंगे यानि इसमें क्या पढ़ेंगे हम लोग तो हम आज क्या पढ़ रहे हैं अभी सिलेबस समझ लेते हैं कि हमें पढ़ना क्या है क्योंकि जब हम पहली क्लास कोई भी चीज चुरू करते हैं तो पहले हमें यह तो पता हो करना क्या है तोड़ी डारेट गिर करें पटधा पड़ाइंगे उसी में प्लाइश है याहाज समझ के चलेंगे न एक चीज और पढ़ेंगे इसमें हम लोग भिन्नों के प्रकार पढ़ेंगे जैसे उचित भिन्न अनुचित भिन्न, जिस भिन्न का अंस, थोटा हो, हर बड़ा हो, वो उचित भिन्न होती है, जिसे इंगलिस में प्रॉपर फ्रेक्शन बोलते हैं, चलो मैं भिन्न के बारे में थोड़ा पढ़ा भी देता हूँ, आप मुझे ये बताओ, प्रॉपर फ्रेक्शन का कोई एक्जामपल बता सकते हो, आपकी नहीं, पहले ये बताओ, जल्दी बताइए, क्या बताना है, प्रॉपर फ्रेक्शन का कोई एक्जामपल, उचित भिन्न, जिसे बोलते हैं, प्रॉपर फ्रेक्शन, अशहाना परविन ठीक है अच्छह भी गुपता बीजय सर्मा बर्मा तो स्व पिजै संकर बर्मा ठीक है देखिए यह फ्रेक्षन है भईया यह भीन है यह उपर जो होता इसको आंस बोलते हैं निच्चे जो होता इसको हर बोलते हैं इंगलिस में इसको नुमरेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं नुमरेटर बोलते हैं इसको डेनोमिनेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं डेनोमिनेटर बोलते हैं तो जिस भिन्न में अंस यानि नुमरेटर बढ़ा हो और हर यानि डेनोमिनेटर छोटा हो वो उचित भिन्न नहीं होती है वो क्या होती ह जीजिए इनुचीत बिन्हे कोती है इन प्रॉपर फ्रेक्षन का लाती है लेकिन इसका उल्ठा जिस बिन्ह का अंसूंत हो खुट नहीं हो प्रॉपयर पर्फण का लाती है कहने इसमें एक्जामपल एभाई लीप दो इसे ऐसे ठीक है एक्जामपल जैसे देखो तीन बटा साथ नो बटा बारह आठ बटा नो यह तीनों क्या है यह उचित बिन्न है क्या है उचित बिन्न है राकेस यादो भाई समझ में आरा कुछ कुछ समझ में आरा ना बाबुआ तब को आरा समझ में आगे बढ़ा जाए फिर चलिए हमारी पूरी कोशिस है कि आपको यूपी बीटीसी का पूरा फ्री में मैथमेटिक्स पढ़ाया जाए यूटूब पे साब कंपलीट लेकिन आप लोग कलास को लाइक सेयर करिए बस तीन दिन सही रहेगा या फिर रोज चलेगा तो फिर अगली नहीं चल पाएगी तो चलो सब्ता में तीन दिन मंडे ट्यूजडे बेड़नस डे यानि सोमवार मंगलवार और बुधवार तीन दिन हम आपको यह क्लास रेगुलर रात के 9 बजे पढ़ाएंगे और बहुत आ पड़ना है तो इस पढ़ा नहीं रहा हूं अभी मैं सिले बस दिखा रहा हूं अभी तो यह डेमो दिखा रहा हूं कि अभी ट्रेलर रही है मूवी नहीं सुरू हुई प्लमी सुरू होगी मंडे को ए तीसरा अध्या बाई चौत्त आध्या दिखाओ नियिए आ लूख के चेप्टर में आपको जूं करके दिखाऊंगो कि हुई पहुर में क्या पढ़ेंगे हम लोग लोग सांपल्गों संख्या की अधारणा हाँ में आपको जूम करके दिखांगो बड़ा करके these मर्लोकि पढ़ेंगे सं 12 संख्या की अधारणा लिखराएकने चोथा हां तो यह आध्यायचार यहां समझ मुझे open करने तो कितब यह में देखने दो भई का कपड़एंगे consuma Manager में कुछ नहीं है जादा ज्यादा कुछ नहीं है हाँ भिन्न वाले में और एक चीज मैं बताया नहीं भिन्न में हम लोग भिन्न में छोटी बड़ी भिन्न भी छाटेंगे भिन्न का LC MHC भी निकाल लेंगे छाटने का मतलब दूलना नहीं कि सेलेक्ट करना अलग-अलग हुं ठीक है चलिए आगे क्या बात कर रहे हैं दस हमलो कि क्या दस हमलो जैसे मैं एक छोटा सा अगर आपके पास में सवाल रखता हूं आप मुझे यह बताईए इसका आंसर कितना आएगा कोई बताएगा मुझे कोई ऐसा बुद्ध जीवी है सonte Communist एप बताव कितना से इनका मुझे कितना है और यह सब हम लोग पढ़ेंगे किसमें किसमें पढ़ेंगे यह सब हम लोग पढ़ेंगे चोथist अप्टर में बढय शिंग करने के लिए ऐख बाबु रात के नौ बज़ेस वाली क्लास बैगोलर देखिए पीवीर स्टडी डाउनलोड करके आप लोग इन सभी कोर्ष को बड़े सांदार तरीके से पढ़ सकते हैं फीवीर स्टडी एप ठीक है पले इस्टोर पे उपलब दभई इंस्टाल कर लो जाके तो इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे और दस हम लोग क्या धारणा दस हम लोग का गुड़ा पढ़ेंगे यह सब पढ़ेंगे किसमें चौत्य अध्याय में में समझगे अप लोग हम आपको आध दिखा रहे हैं सिले बस की क्या-क्यापढ़ना है पाट CT करम кил क्या-क्या है वो हम आपको दिखा ते कि पच्मय अध्याय में देख लिजिए आपको यह पता हो कि हम लोग Πढ़ेंगे क्या-क्या यह सहब आपको मालूम रहना चाहिए कि हम लोग आखिर क्या क्या पढ़ने वाले हैं? फजा पजमा अध्याय में देखो अपवर्तक यानि विभाजक अपवर्ति यानि गुड़ज लाप और या पढ़ेंस पड़ेंगे किसमें हुआ हम लोग कि LMहack1 थी कि ठीक है तो यहां तक में मिटा देता हुआ हो अ अ अध्य है पच़म में क्या पढ़ेंगे अल्षी मेछतिय पढ़ेंगे अपर्फिक जानते हो कोई ne मुझे का मैं कुष्चन देता हुँ ध्यान देना मुझे बताना पवर्तक का मतलब होता विभाजक, विभाजक एक परकार सही से फैक्टर भी बोल सकते हैं न, क्यों, फैक्टर भी बोलें तो कोई गाली नहीं है, देखिए समझिए, जैसे एक कुश्चन मैंने दिया, बारा, तंक्या बारा, इसके पवर्तक कोई बताएगा मुझे, कोई भी या, इसके फैक्टर बताइए इसके, बताएगे, इसके अपवर्तक हैं, वो जितने फैक्टर आप लिखोगे वो क्या इसके हैं, विभाजक एए, विभाजक का मतलब जो इसको विभाज कर सके, समझ गए न, थिए पांचवेशונ में हम लोग क्या पढ़ेंगे, पवर्तक ठीक है भाई प्लेट फार्म नाम तो तुम्हारा बहुत बड़ा है नाम इनका है मिस्स सेलिनियस प्लेट फार्म मुझे इंगलिस पढ़ना आता नहीं पढ़ नहीं रहा हूं बिज्जती हो जाएगी कहीं तो यह इसके अपवर्था को जाएंगे सब भी कि अपवर्था कि मजिडे और क्या पढ़ाएंगे इसमें अपवर्थ भी पढ़ाइंगे गुड़ज दिली जानते हो जानते हो यह देखो Korean क्या फद्सandSmithIST comment पोवर्थ तक गुड़ज का मतलब यह है यह 12 का गुड़ज 12 कम 12 12 24 24 24 24 25 यह क्या है गुड़ज कुड़ज मींस मल्टिपल कि आज मुझे लगना सिलेबस ज्यादा नहीं देखेंगे अध्याय पढ़ाएंगे न पूरी कहानी बिस्तार से बताएंगे पूरा गोल के पिला देंगे पंजीवनी की तरह कलास है यह बहुत मज़दार होने वाली है अगला देखे च्छाटा चैप्टर में का कहता है आइसा आइसा हराम को और पता नहीं कहां सपीदा हो जाते इनको क्या कहूं में हुआ है ंब में है अब फोन करो कि अब लगातार कॉल कर वह कुछ समझाना चाहिए अगर अगला नहीं उठा रहा है तो लगातार नहीं करना चाहिए ठीक है कि अब लेबल मतलब वाटताप पर 24 आवर आप मेसेज करिए ठीक है यह भाइस आप साथ बार कर रहे हैं लगातार रात में पता एक फोन नहीं उठता है हमारा मोबाइल अपना खराब हो गया ठीचो था यह आप ही लोगों के काम के लिए यूज होने वाला फोन हमें लिया हूं तो यह रंडा किये हैं लगातार चलो ठीक है ओके डन तो अगले में क्या पढ़ेंगे हम लोग छट्वे में भाज्य तथा अभाज्य संख्याओं का अर्थ एवं लगुत्तम समापवर्थ तथा मात्तम समापवर्थ तक कुल मिला करके पच्वा और छट्वा चैप्टर दोनों LCM-HCF पर ही आधारी थे दोन संख्याओं से completely divide हो जाएं वो क्या कहलाती है भाज्य संख्याओं कहलाती है ठीक है आशर चैप्टर जो सारे समाप्थ हो जाएंगे न वो दो महीने में कम से कम बस बहुत डीटील में पढ़ोगे दो महीना में ने तो एक महीना में खतम हो जाएगा अचा मुझे एक बात ब बाइगे पर्सेंटेज पढ़ेंगे अचा में क्या पढ़ेंगे पर्सेंटेज पढ़ेंगे अचा थीक है आप एक एक जामपल बताओ मैं पूछ रहा हूं जैसे मैंने दिया पंदरा पंदरा भाजे संख्या है कि अभाजे संख्या है हम अभी अध्याए छी के बारें हम बात कर रहें अध्या पांक पहुं चुके हैं पंदरा भाजे है कि अभाजे है आप 10 न JI को भी है अध्यवरा आप लोग यह RAWरू ठीक है को सबंतराओ यह मास एक बताओंawan के आ अप क्या पढ़ेंगे हम लोग अब रटक के साथ पढ़ेंगे संप्रोंक परपएंग जानते हो सबкив glorious हैं यह आपको स्लेबर के नो한테 न संख्याओं से पूरी तरह से विभाज़े हो जाए किसी संख्यां से डिवाइड नहीं है इसलिए क्या है कि इसलिए अभाज संख्या है प्राइम नंबर है कि इस बोल रहा हूं न यह निए प्राइम नंबर है तो समझ गए यानि वो शंख्या जिसके कम से कम, बाटरी गई क्या, चल रहा है, रही कि बाटरी情況 क्या जिसके कम से कम 3 खँटर हों, कम से कम 3, एक खुद तो की Tao fiction होगी और एक कोई और वो क्या होगी भाज्य हो कि का समझे रहा हुआ इस पांड़े में और बाबु पहले पढ़ा ही करने अच्छा एक और बताओ अथ знаем तो यह क्या संख्या 33 भाज्य है कि अभाज्य है 33 भाज्य है कि अभाज्य है ये बताओ फिर आगे बढ़ें फटा फट चलो तो हम लोग 6 चैप्टर तक पहुंच चुके हैं 6 चैप्टर तक आपका परिच्श्ञ करवा चुके है ये क्या है One से complete कटेगी 3 से कटेगी सब्सक्ता में तीन दिन रात दस बजे अब तीन दिन चलेगी वाबू ठीक है तीन दिन चलेगी अगर आजाएं आप लोग पढ़ोगे परसेंटेज आज हम आपका परिचया करवाद रहें थोड़ा-थोड़ा हलका हलका फिर जब रेगुलर क्लास में आप लोग आओगे ना अगली क्लास से पूरा डिटील में पूरा फुल प्रतिसत में क्या पढ़ेंगे सबसे पहले हम पढ़ेंगे परतिसत का मान निकालना जैसे कहीं दिया अठारा परसेंट का मान बताओ अगर कहेंगे कि दो बटा पांच को परतिसत में बदलो तो बटा पांच को क्या करो पर्सेंटेज में बदलो तो भी यह पर्सेंटेज में बदलने के लिए सौ से गुड़ा करते हैं इसे हंडेट से मल्टीपल करेंगे यह पराबर चालीस पर्सेंट आएगा कि अमज रहें की ने समझ रहें हैं है तर जाएं ना थाइस का टाइम रात कर सबस्चे होगा बाबू कलास का टाइम रात के 10 बजे बेघंटे सोमवार मंगलवार बुधवार तीन दिन यह कलास चलेगी अगले तीन दिन आपका दूसरा समेश्टर चलेगा यह लेड का ही चले कि रिवीजन भी दिन में करवा देंगे नहाया दो बहुत अच्छे नहां जी कमेंट आपका आरा ठीक है यह तो हो गया पर्फेंटेज का मान और पर्फेंटेज में बदलना यह बताओ अगर कोई बचवा है वह 500 नंबर में से क्या है है सांग करता हैं वह कितने पर्फेंट नंबर पाया है कैसे निकालेंगी जानते हो कि पाइब करना है नी पुढांक Filip फैसेते की जानते करना है पुडांक 500 है मैक्सिंम माक्स फांडेट जयाएंद अब्टेंड माक शानशीं है ऐसे सिती में क्या करते हैं जितना नंबर मिला होता है उसको सव से गुड़ा कर देते हैं और पूरे पुडांग से भाग दे देते हैं यह तरीका होता है परसेंटेज में बदलने का अब डंके की चोप पर बता सकते हो इन दो जीरो को दो जीरो से काड़ दो पांच से इनको काड़ दो और 5-35 वादोन दस क्या कहोगे 42% क्या कहोगे 72% क्या कहोगे 72% तो अमन सिंग बहुत अच्छे बरि गुड तो सभी समझ रहे हो टाइम बेश्ट हो रहा है यहां पर आपको थोड़ा थोड़ा अभी इनका स्वाध चखा रहे हैं कि कैसे पढ़ेंगे कितना मज़ा आएगा यह सब चीज जिससे आपको बोरिंग न लगे कि हाँ इसमें बोरिंग लगेगा बहुत मज़ा आएगी बोरिंग नहीं लगेगा आप यह समझे लो न यह मैथमेटिक्स बहुत आसान है कि बड़ा लबली लबली फ्रेंड है बस इससे थोड़ी सी मुहबबत कर लो बस इतना तुम उससे कर आठमा चैप्टर देखो आठमा चैप्टर क्या है बही थोड़ा सा रूकना अठमा दिखाता हूं अगली दिखाओ भाई आगया आठमा चैप्टर देखिए एंप आठमा क्या है आवरगी क्रित आंकणों का पिक्टोग्राफ बार ग्राफ यह अठमा चैप्टर थोड़ा लफड़ा वाला है लफड़ा वाला मतलब समझ रहे हो इसमें यह सब करना पड़ेगा का ऐसे दंड गराफ यह सब बनाना पड़ेगा इसे देखें नहीं यह मुश्किल नहीं यह भी आसान है ऐसे इदर लिखेंगे 50 40 30 यहां लिखेंगे 20 गाय गोरू बैल है यह गराफ वाला इसमें और यह पढ़ांगे तो सब अच्छे से समझ में आएगा मजा भी आएगी आज तो हम सिर्फ इंट्रोड़क्षन कर भा रहें कि हैं यह पंद रहे हो ना तो यह सब चीज हम पढ़ेंगे किसमें आठमा चैप्टर में पढ़ेंगे हाई एड़ा सा कठीन होगा मैं यह नहीं सकता क्योंकि छोटा मोटा कुछ है नहीं तो मैं क्या बता दूं आपको क्या नोचीप्टर में क्या पढ़ेंगे भई कि अज्बिद आप लोग कि नहीं आठटेप्टर तक नोचाप्टर में आजाओ बहुत आसान है ये सब बहुत आसान है नव चैटर दिखाओ वहीं सजातिय और बिजातिय बिजगंटी विजगंटी बंजकों को बोध हरी यह तो हमारा फैवरीट है वह Master II जातिये न साधी हो जातीये अगर अलगलग जाती में हो गई तो वहां बारत थे कम नहीं होता है और कहीं अलग-लग्जाती में हो गई तो पिर रामायड भी दोहरा दी जाती है, समझ रहो? तो कुछ ऐसे ही होगा इसमें सजातिय बिजातिय में समुदाय का मतलब जानते हो? अलग अलग धरम इसमें कुछ ऐसे ही पढ़ना होता है, सजातिय बिजातिय में हम आपको यही एक्जामपल बताएंगे समझ रहे हो न आप लोग की नहीं, पजातीय भी जातीय का मतलब यही, यही सब पढ़ना इसमें, जैसे कुछ एक्जामपल में बताई देता हूँ, कुछ एक्जामपल बता देता हूँ, समझ यह, समझ यह, भई यह कलास मंडे, टुजडे, बिड्नेस डे, तीन दिन चलेगी समझ वार मंगलवार बुदवार राट दस बजे से, और हाँ, जिनको डेली पढ़ना है न, वो PVR Study App में इस को जोईन कर सकते हैं, डेली पढ़ सकते हैं, और तीन दा बार पढ़ सकते हैं, सुबा साम दो बार में तीन बार, PVR Study App में, ठीक है, चलिए, इसका थोड़ा इंट जातिये बिजातिये को, like and unlike terms बोलते हैं, इतमें थोड़ा example समझो, जैसे अगर मैंने लिखा 3x का स्कॉयर और ये 5x का स्कॉयर और ये 7x का स्कॉयर, तो ये क्या है, जो भी है, इनको इंसाइड में रहने दो, ये 5x है, ये 9x गहात 3 है, ये 7x गहात 5 है, ये भईया, तीनो सजातिये पद हैं, बाबू, क्या है, ये सजातिये पद हैं, ये क्या है, बिजातिये पद हैं, ये सजातिये नहीं है, बिजातिये कैसे लिखेंगे, ऐसे न, बिजातिये पद, ये unlike terms है, अब आप कहोगे, किसे समझेंगे कैसे सजातिये, बिजातिये का होता है, कैसे समझे सब्सक्राइब जातिये का है न पताएं लो दो चीज देखना है नंबर एक चर समान होना चाहिए यह दिन वरियाबल जो है वो होने चाहिए सभी में और नंबर दो घात बराबर होना चाहिए उनकी जो पावर है कि दो ही चीज अगर एक जैसी है तो यह सजातिये पत होते हैं समझ रहे ना ऐसे समझ लो जैसे हम लोग में क्या होता है हम लोग इंडिया के ही हैं सभी अधिकदर यूपी वाले होते हैं कुछ बिहार वाले भी है वह जगा वही है लोगों की साधी विया अउतत का देखते हैं अधिकांस 95% की एक ही जाती का होना चाहिए है अगर ठाकूर अभी तो ठाकूर में अहिर है तो अहिर में बरमण है तो बरहद में वहता है उसके अलावाँ फिर पर उसमें गोट-रोतर पताald नहीं क्या मिलाते हैं वो तो पंडित लोग जाने मुझे नहीं पता है होता है लेकिन एक चीज मीन नहीं बताया वह क्या है जाती के पहले धर पिर जाते तब फिर आगे कहानी और आगे बढ़ती है तो ऐसे इन में मालो दो चीज होती है यह धरम मालो इसे जाती मालो आपको कुछ लोग कि यह सब कहें बता रहे हो कलास में जाती धरम वाली बात वहीं पुरदेश में महाल है पिछले 3-4-5 साल से यह चीजें आपको ज् समझो बता भी देता हूं आज समझ भी जाओगे इसमें यक्स है इसमें भी यक्स है इसमें भी यक्स है यानि पहली तरज पर यह पास है जो चर है वो सब में एक समान है ठीक है इसमें भी यक्स है इसमें भी यक्स है यानि पहली तरज पर यह भी पास है इसका मतलब यह भ अब समझेगे गात अगर घातेैं की बात करें तो इसमें धोका था इसमें दो है इस्में दो है कि इसमें एक घात कुछ नहीं होता इसमें तीन इदो इस Naty Sao रांश Pvd मेर Cliff करें दातमर का ङए गाते समान नहीं इसलिए यह में बिजाती यह पद नहीं है क्योंकि इनकी अलग अलग है जाती धरम वाला बता है लेवल भी बराबर होना चाहिए ऐसा नहीं कोई भिखारी लड़का किसी कि दनवान लड़की गर साधी कर लेगा नहीं वो उसको देखेगी नहीं रहाँ गहात मुदलब वहाँ पावार पावर बडाबर होना चाहिए एसा नहीं मुक्ह मंतरी जी की साधी हो जाएगी अलाने ठेला वाले घर नहीं होगी यह कभी नहीं होगी अब बहुत ज़्यादा गहराई वाला प्यार होता अलग बात है लिकिन ऐसा प्यार आजकल होता क करने के पहले भी लोग टोलते हैं क्या क्या है इसकी आउकात कितनी है होता है ना यह सारी चीजें यहां पर हम लोग सीखेंगे बहुत मज़दार कलास होगी है लबी स्टोरी के साथ पढ़ाएंगे इसको आपी लोगों को आपी लोग की कहानी सुनाएंगे लेकिन जब समझ गए ना कि आगे बढ़ें तो यह आप लोग समझ गए यह क्या है सजातिय बिजाती है इसके अलावा अगर इसमें यक्स के अलावा वाई-जेट कुछ और हो जाए और इसमें ना रहे तो भी बिजाती हो सकता है वो सारी कंडिशन हम पढ़ेंगे जब रेगुलर कलास आज यहां पर हम आपको दिखा रहें उसके बाद में क्या होगा आगे वह आप जानोगे आज हम आपको सिलेबस से परिचे करवा रहे हैं पाठिकरम क्या है कि समाध द्या दिखाओ भई अरे दसमात चच्चा बड़ा मज़ेदार है भई क्या है तल खंड बिंदु रेखा वक्र रेखा खंड किरण पूरा पूरा खोपड़ी गरम हो जाएगी इस कलास में क्योंकि इसमें न थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा जो पचपन से बचा बचा के रख्यों कहीं लगाए नहीं हो न वो लगानी पड़ेगी तल तल खंड बित रेखाँ डर्ना नहीं कि बहुत दिमांग लगेगा नहीं बस थोड़ा लगेगा। इतना दिमांग हम लोग कांम चोणी में लगाते हैंट पढ़ना न पढ़े कांद करना पढ़े उससे फोड़ा और कम ही लगएगा finns में क्रबिंदु न खंड वक्र र रेखा खंड जिसे लाइन सेग्मेंट बोलते हैं इसे अगर लिखे तो ऐसे लिख सकते हैं रेखा धन खंड को मतलब होता है भाग तुकड़ा आपने सुना होगा ना भूखंड सुना ना कहीं तो एक्चुली यहां पर हमें समझने वाली कुछ बाते हैं उसे समझते चलिए नेचे नंबर दिया गया आप लोग नंबर पर कांटेक्ट करें बाबू ठीक है अगर कुछ भी जानना है जो लोग कमेंट के पीछे पड़ें नंबर पर कांटेक्ट करें रेखा तना इसे रेखा का नाम अगर अगर भी है और इसके अगर काट के दो टुकड़े करतें यह जो बीच का एक टुकड़ा निकलेगा ना यह क्या रेखा खंड के आख गया आ है मतलब एक आयसे आकिरति एक आहसा चिन डिसकी ना लंबाई होती ना मोटाई होती है वह बिन्दुक आती है इसके लंबाई चोढई मोटाई है नहींना जब कख़ी को राशा कैंज को ली जिर ऐसी labi जी साब पीज पर रहती करने यह क्या है बिन्दू है झाल पढ़ेंगे किरण मतलब जानते हो रेखा और किरण में अंतर होता है कि यह सब बहुत यह अच्छी तरीका से आपको पढ़ाएंगे जब आप लोग इसे पढ़ेंगे मंडे से ठीक है अगला पट्री परकार की सहायता से कोण बनाना अब मेरी सकल मत देखो तुम केवल इसी को देखो 11 नमबर इकाई में क्या पढ़ेंगे हम लोग पट्री परकार की सहायता से कोण बनाना सीखेंगे क्या सीखेंगे बाबुआ भाईया पट्री परकार की साहता से कोड बनाना सीखेंगे ग्यारा नंबर में देखो इस्क्रिन दिख रहा ना आपको अधिमाग तो सर नकल में भी लगाना पड़ता है अच्छा भाई दुखामंत सिंग बोल रहें कि दिमाग तो नकल में भी लगाना पड़ता है बिलकोल सही का है ओ बच्चा बाबु राज्जा बहुत अच्छा बेरी गुड नकल के लिए भी अकल लगानी पड़ती है यह मेरी थोड़ी आदत खराब है जो बाबु बच्चा बोल देता हूं कुछ लोग नराज भी हो जाते हैं इनके चच्छा के बराबर हैं यह बाबु का बच्चा बोल रहे हैं अगले में हम लोग पढ़ेंगे कोण के परकार 12 नंबर में21 कोड सम कोड अधिक कोडु फिक है है belum Cool अधिक कोड यह सब पढ़ेंगे हम लोग 12 नंबर चैप्टर में यहां पर थोड़ा सा समझना अ अब बहुत परिसान ना हो PBR study app download करिए और जा करके zero level math का course आज ही enroll करिए आपकी सारी मुसीबत दूर हो जाएगी ठीक है फिले इस्टोर से आप PBR study app download करके आज ही जुड़ जाएगे अगला 11 नंबर चैप्टर हो गया 12 नंबर में आप पढ़ोगे कोण के परकार में इसको तो अभी तुरंद बता देता हूं कि तुरंद बता देता हूं समझो कोण में मुख रूप से कौन-कौन से कोण होते बाई नियून कोण होते हैं नियून कोण इनको में सब को में बहुत चंद मिनटों में आपको बता रहा हूं यही तीनों बड़े खतरनाक होते हैं बाकी सब आसान है यह तीनों खतरनाक है कैसे तेरा समझना यहाँ पर थोड़ा सा के दिफूल का यहीं तो निवन को खता निवन तैंगे me o Son को सुनने कोड बोलेंगे जिरो डिगरी के से चाल ओंड को क्या बोलेंगे व ce 90 पहुँच गया तो होगा दि الدंख नहीं रहा जायागा वो फिर नहीं कुछ रहा जायागा अधिक कौन की सुरुवात कहां से होती नैंटी वन से होती बाबू अधिक कोन 91 से 179 तक ही रहता है बस कुछ लोग एक सो असी क कौन को भी अधिक कोन बोल देते वू चंद्रमा वाले गरह से आए उपर से गिरें एक प्रेक्स का कोड़ कर लाता है प्रीजु कौण कर लाता आदिकों नहीं होता वो ईपिश कोड़ आदूतीये होते हैं वह अपने माबाप के लाडले होते हैं उनके जैसा कोई और नहीं होता है उन लाडलों के के बारे में बात करूँगा मैं बाद में पहले कामन के बारे में बात कर लो जैसे सुन्ने कोड समकोड संपूर कोड रिजु कोड यह सबी अदुतिये होते हैं इनका दूसरा मान नहीं होता है एक के मान होता है जैसे सुन्न कोड का मान सुन्ने होता है संपूर का मान नब्बे समझ में ना यह सारी चीजें ब्रिहत कोंड कहां से शुरू होता भाई ब्रिहत कोंड सुरू होता बाभू 180 181 से लेकर 359 तक यह क्या है ब्रिहत कोंड सब्सक्राइब ब्रिहत कोंड में नहीं आता है समझ में ना तो यह कोंड वाली कहानी हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर किसमें चैप्टर नंबर बारा में ठीक है और ज्यादा फिज्यादा आप लोग इस कलास को सेर करोगे भाई ऐसे मजा नहीं आएगी यार ऐसे बि कच या पढ़ाएंगे तिर्भूज एंधर में हैं बहुत ही आसान है आप सबको पता है है तिर्बुज में बस वही सब पर ना है अलाकर जैसे तीरबुझ के तीनों कोणों का यॉगफ़ 108-100 आप जानते हो कि क्या कि कुछी तेपर गशन हुआ तो तीसरा कोण निकाल ना है तो आप निकाल लोगे कि ए निकाल लोगे की नहीश के ना मतहुं हिंवकर निकाल लोगे न तेरा नंबर चैप्टर हैं ट्राइंगल है ना और परमिती वाले में थोड़ा सा हम लोग क्वादिनेट जमेट्री के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा बुथ हलका सबस बहुत ज्यादा नहीं इस तिरभुज का छेत्रफल निकालना भी सीखेंगे जैसे कोई एक सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है चैप्टर का नाम है संख्या तथा संख्यांक का बोध् मतलब संख्या और संख्या के अंकों के बारे में ही पढ़ना इसमें और कुछ है नहीं है तो साथियों सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग कि सबसे पहले संख्या की अगर हम बात करें गड़ित की तो शुरुवात होती अंक से अंक के बारे में आप लोग जानते हो कि नहीं मुझे यह बताओ पहले तो जो नहीए का मतलब अंक जो नहीं तो मैंतन Lindsay कि अब कोछ लोग सोच रहा होंगे हम तो गाने भी लगे लाँ के अड़े ले तोड़ा देल का इस नहीं ह一ल बॉर कि क्या होता है आपको दिख रहा है ऐसे चिन कि को जो संख्रयाओं को लिखने के काम आता है एक प्रकार का यह क्या सिंबल होता चिन्न होता है जो संख्याओं के लिखने के काम आता है वो क्या कहलाता है अंक कहलाता है ठीक है और यह अंक कौन-कौन से हैं अंक कौन-कौन से हैं भाई देखो आपके स्क्रीन पर दिखे रहना आपको क्लियरली जैसे कि आपको इसमें अस को फिलब निंगलिस में इंभ जितर थिंगसें मुझे वैसे इंगलिस नहीं हती हिंदी में मैं पढ़ाऊंगा लेकिन कुछ चीजय इंगलिस में बोल रहा हूं किसी से लोगों को अच्छे समझ में आए इंगल सिंबल्स यूज़ टू यूज़ टू रिपर्जेंट नंबर्स रिपर्जेंट नंबर्स इन मैट पतलब डिजिट क्या है एक सिंगल सिंबल है डिजिट और डिजिट और जो लोग इंगलीज पढ़ते हैं उन्हें मालूम होगा विजैेमार कहां लगता है कि अएक स्य protagonized होते हुथ होता है उनकी टोटल Sunkhya Edis होती है इसमें शंख्यापद्दती में हिए चीद को याद रखना है कि संख्या पदती में डिजिट कितने होते हैं 10 होते हैं एक बाइनरी कि वहांपर डिजिट सिर्फ दो होते हैं जीरो और वन लेकिन संख्या पद्धती जो आपकी यह 10 अमलों संख्या पद्धती यह इसमें 10 अंक होते हैं 0 से लेके 9 तक ठीक है तो आप यह समझ गए ज्यादा टाइम भी हमें नहीं बिताना है ठीक है अपने यहां तीवारी इंग्लिस सेंटर भाई इनको क्या दिक्कत है देखलो भाई कमेंट हो गएरा चलो अंक आप समझ गए दूसरा है साथियों संख्या वैसे इसकी कहीं परिभासा लिखने को नहीं आता है कि कहीं आपसे कोई पूछेगा कहीं लिखना पड़ेगा नहीं लेकिन हाँ चीजें हम लोगों को आनी चाहिए बस इतना ही कोसिस है न अगर यहां पर यह 5 लिखा है तो क्या है अगर हम मैथमेटिक्स में डीटियल में जाये ती वाइं मतलब समझ रहे हो जो 5 लिखा वो क्या है अंक है क्या है रिकिन जो 1 7 लिखा है वो क्या है वन सेबन सेबन टीन एक परकार की संख्या है लेकिन आप कहोगे कि गुरुजी इसा पहाँ पांच को भी तो संख्या बोलते हैं प्रकृतिक संख्या होती है क्योंकि अईसा काँसे दो तो एक को संख्या बोलते हैं को तो यहां पर आउर रहे हो गblesैब गृंधें वहां सआना थो ठीक है जैसे आपने सुना और कोई छीज जाते हैं तो कहते हैं कि पैसा लेकर आये होग नहीं कि लोग बोलते हैं ना सुने हो बजार गया हो मेला गया हो साधी परोजन में गया भाई पैसा लियोग नहीं जो कि पैसा हम लोग कहीं नहीं देते हैं बोलते हैं कहीं लोग बोलते पैसा है बोलते हैं कि अधना कलास के लिए पैसा लगेगा फिरी है पैसा नहीं लगता है रूपया लगता है क्योंकि अगर पैसा लगता तो हम 80 पैसा आप से लेते सत्तर पैसा आप से लेते तब हम कहते कहां पैसा है लेकिन अगर वह सो पैसा स्यदिक हो गया रूपयां बदल गया है क्यों चल रहा है यह बातें अलग है ठीक है लेकिन अगर हम डीटियल में चलेंगे रूल में तो जो सिंगल सिंबल होगा जैसे जीरो फेले के नाइन तक अगर कहीं वह अकेला लिखा है तो वह अंक है लेकिन अगर दो है एक साथ कोई भी अंक दो एक है एक साथ है जैसे 17 हो गया तो यह एक संख्या हो गई यह क्या हो गया एक संख्या हो गया पूरा पूरा ठीक है य यह क्या है एक अंख है यहां पर बगल में मैंने छे लिखा ये भी क्या है एक अंख है लेकिन अगर मैंने दोनों के एक मिला दिया च्छपन हो गया तो यह क्या है एक संख्या हो गई यानि हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक संख्याओं के समू को क्या कहते हैं तो या दो से अधिक अंकों के समू को संख्या कहते हैं कि दो से अधिक अंको कि समू को संख्या कहते हैं कि समझ गए ना आप लोग मेरी बातों को क्लियर हो रही ना थोड़ा बहुत वीडियो फंसर आओका परिसान नहीं होना बिल्कुल भी परिसान नहीं होना सब अच्छा चलेगा ठीक है तो यह बाते हैं जो आप समझ गए अच्छा के बढ़ा जाएं कर शीम थोड़ा हैं कर रहा मुझे लग रहा एफ भी थोड़ा सिस्टम हैं कर रहा जाना नहीं कहिं यह चलो आगे बढ़ते हैं ऐँ अंख हो गया है ठंख्या हो गई है अँच को एक और परिभासा से देखा जा सकता है जैसे नीची आप देखो कि लिखा है कि पिरो वन तू तो थ्रीट डाट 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 नाइन के इनको क्या बोलते हैं यह से मिल करकर क्या बनती है अंक कहते हैं यह एक जो है प्रिजण के संख्या पदती ոन्शंक्या में 10 होते हैं उसमें चात्रों क्या होता है आपको उसमें सिर्फ 2 उंक होते हैं उसके बारे विए लेकिन जो संख्या पद्दती है हम लोग दैनी जीवन में पढ़ते हैं यूज करते हैं उसमें 10 अंख होता है दस अंख कौन-कौन सा जीरो फिले करके नाइन तक इसक्रीन पर देखो दिख रहा है यह आप समझ गए संख्या क्या होती है तो यह अंक और संख्या हो गया इसके बाद हम बढ़ते हैं संख्या के परकार में हम आपको कुछ डीटीयल दिखाएंगे वैसे हमारे पास यह बना नहीं नहीं तुम्हें दिखा देता कि जिएन देना इधर साइड देखो भई प्रकार में कुछ डीटीयल में आप लोगों को पढ़ना है आप लोग सभी रेडी होना सभी तो चलो पेज खोल लीजिए और अपना पैन ओन ऊपन करिए चलिए आगे बढ़ते हैं कि आगे बढ़ते हैं बनाइए कलम संख्या के परकार क्या लिखेंगे आप संख्या के परकार अब हम कुछ डीटीयल में आगे बढ़ेंगे ठीक है फ्यारे साथियों संख्या के परकार में क्या पढ़ने वाले हैं आप जानते हो संख्या के परकार में मुख्य रूप से संख्या सिर्फ दो परकार की होती है कौन-कौन दो प्रकार की, मतलब संख्या का जो जनम हुआ था न, तो इनके दो ही भाई हुए थे, मतलब एक वत्तविक संख्या थी, एक कौन सी थी, काल्पनिक संख्या थी सयार होना सभी, चलो, क्या लिखोगे संख्या के परकार, अपने हतिवारी जी कमेंट आपका आ रहा है, नोटिफिकेशन यूटूब ने नहीं दिया है, बच्चे का मैं मुझे पता है, लेकिन आप लोग कलास को सेर करेंगे और लाइक करेंगे, यह आपने प्रॉमिस किया थ है, इसमें आप पढ़ेंगे संख्या के परकार में मुख रूप से यह दो ही होती है, एक होती है वास्तविक संख्या, क्या होती है, वास्तविक संख्या होती है, एक होती है कल्पनिक संख्या, ठीक है, तो आप लिखो एक वास्तविक संख्या, एक क्या लिखोगे कल्पनि संख्या एक वास्तिविक संख्या लिखोगे एक क्या लिखोगे काल्पनिक संख्या को वास्तिविक संख्या आपको दिखरा स्क्रिन पर यह क्या है काल्पनिक संख्या को देखिए समझते चलिएगा काल्पनिक संख्या को साथ ही बोलते हैं क्या इमेजनरी नंबर क्या बोलते हैं इमेजनरी स्पेलिंग बड़ा जीब टाइप किया इंगलिस वाली इमेज लिखोगे फिर आई या नारवाई लिखो ऐसे इमेजनरी नंबर यानि कालपनिक संख्याएं ठीक है और इसे क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं रियल नंबर किसे के य वस्तविक संख्या है उसकी साधी च्वे रड़कों होते हैं कि इतने होते 2 होते हैं इस लेकिन ये सादु में नहीं हुई है इनके कोई लड़का बच्चा नहीं हुप हम लोग मानेंगे कि इनका कोई नहीं है जैसे परिवार खत्म नहीं बढ़नेवाला है लेकिन इसमें बढ़ेगा इनका बंस जो है आगे चलेगा कहां तक जाएका पता है देखते हैं कहां तक जाता है कि यह क्या है है आप यहां पर लिखोगे पर्मे संख्या और यह क्या अपर्मिय संक्या इसे इंगलिस में क्या बोलते हैं जानते हो रेफनल नंबर बोलते हैं यहां तक बना लो फट फट क्या बोलते हैं भाईया रेफनल नंबर इसे क्या बोलते हैं रेफनल नंबर समझते चलिए बहुत ही प्यार फे बहुत डीटियल में मैं बता रहा हूँ जिनको बेसिक सीखना है न उनके लिए भी बड़ा इंपोर्टेंट है तरमेंद सिंग यादो बेटा पढ़ाई करना है तो कर लो तरमेंद सिंग अन्यता यहाँ पर ब्लॉक कर दिया जाता है चुपे से कोई जानता भी नहीं है यह तो पढ़ लो यहाँ पे जो तुम जिस उमीद से आयो न वह नहीं होता है ना ना बिलकुल नहीं होता है तुम यहाँ से चले जाओगे अभी थोड़ा देर में पढ़ लो हा इतना लिख लीजिए मैं मिटाओं इसको लिख लीजिए मैं मिटाओं मैंने कहा ना संख्या मुक्रूप से दो परकार की होती है एक वस्तविक होती है एक कल्पनिक होती है वस्तविक का मतलब जिसे हम लोग पूरी जिंदगी पढ़ते हैं पूरी जिंदगी उच करते हैं कल्पनिक के बारे में लोग जानते करते ह sinon करते हैं राश्टरपती बनेंगे वाप कहता है दाक्तर बनेगा मतは कहती है लेकिन बड़ा होता है तो क्या होता है कि युपिटेet की परिक्षा के लिए कुहना न हना होता लाठी पड़ती है मार पढ़ती है फुहारा पढ़ता है खोपड़ी फूटती है रफवाल तयारी करने के बाद पता चलता है कि राष्ट पती का तो सपने चुट गए है ना तो वह क्या थी एक कलपना थी जिसका कुछ नहीं था तो यह समझ गए वास्तविक और कल्पनिक अब वास्तविक संख्या का मैंने बताया इनकी फैमली आगे बढ़ती है इनकी साधी बिया हो जाता है इनके दो बच्चे होते हैं वास्तविक कौन-कौन एक पर्मिय होता एक अपर्मिय जी फिर रेफनल और इरेफनल नंबर कहा ज अपर्मिय संख्या का कोई नहीं है नहीं अपर्मिय संख्या का कोई नहीं है पर्मिय संख्या की फैमली आगे बढ़ती है आप लोगों में जगा होगी तो आप इसे मिटाना नहीं नीचे बनाते जाना हमारे में जगा नहीं सोजा से में हम इसको मिटा रहे हैं ठीक है पर्मिय संख्या में नीचे बढ़ा लेना आप लोग जगा होगी ठीक है ना भाई आप लोगों में जगा होगी तो पर्मिय संख्या में नीचे बढ़ा लेना धर्मेंद्र को बलक करिए सर पांच मिनट के लिए भरमेंद्र को पांच मिनट के लिए ब्लक करिए रटाइए इनको तुरंद रटाइए आप अर्मिय संख्या का कोई प्रकार नहीं होता है परमिय संख्या यानि रेफनल नंबर इनकी फैमली आगे बढ़ती है इनकी फैमली क्या होती है कि आगे बढ़ती है और कितने परकार होते हैं इनके इनके कई यों बैटवा होते बाई लगडाउन का असार है इनके उपर देखो इधर समझो कितने परकार इसमें बहुत जो भी आप लोग पढ़ोगे लगबग बहुत सारी चीजे हैं फिलाल हम थोड़ी ही पढ़ेंगे बहुत ज्यादा डेटियल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि आपके दिलेपस में नहीं है बीटीसी फार्स समेश्टर वालों के इन में क्या होगा सबसे पहला प्रकृतिक संख्या प्रकृतिक संख्या जिसे हम लोग नेचुरल नंबर बोलते हैं क्या बोलते हैं नेचुरल नंबर दूसरा होता है पूर्ड संख्या हम तीनी बात करेंगे बस उसे ज्यादा नहीं इंगलिस में बोलते हैं होल नंबर लिखा क्लियर यह क्या लिखा पूर्ड अले वो पुडांक वालड़ा है चुर्की वाला मनीज भी पटाह्ट है ने यह डिर यह दा है वी मनीज फांड़े अ मनीज जी बिलकूल पहलि कलास है वानके चलो वसे है तो लाइब दूसरा क्योंकि पहले में हम सैलेभर डिसकस किये थे लेकिन पढ़ाई वाली पहली क्लास रक्षम जी आपका भी कमेंट आ रहा है मनीशा जी आपका भी कमेंट आ रहा है और कादिर खान सबका कमेंट आ रहा है लेकिन हमें पढ़ाना है थो हमकमेंट नहीं पढ़ाएंगे सबकी ना यह मसीबत है भाई बाबू तो यह मत शोचू कि मैं सबका नाम ही बोलूँ देख रहा हूँ मैं सबका कि माउस काम नहीं कर रहा मुझे लग रहा raft पर इस्टम में नहीं काम रहा कुछ तो गढबर कि जो ठीक है सो अगला से में क्या है एक आर भी पार्ट है मैंने कहा ना इनके तीन से होते हैं इनके तीन बच्चे होते हैं एक होता है पुरांक जिसे इंटीजर बोलते हैं क्या बोलते हैं इंटीजर पुडांग संख्या यानि इंटीजर नंबर ठीक है हो गया यह क्या होते हैं इनके तीन टाइप होते हैं बाबु क्या होते हैं यह सब इनके टाइप होते हैं इनके परकार होते हैं किसके परमिय संख्या कीकिन आप परमिय संख्या का कोई प्रकार नहीं होता है अपरमिय संख्या में हम कोई ऐसा टाइप नहीं होता जिसे हम यहां explain कर सके कर समद गए ना आप लोग मेरी बात सब्सक्राइब आगे लो ठीक है डन आज सिस्टम कुछ हैंग कर रहा है, इसकी भी कुछ गडबड हो रही क्योंकि बहुत यूज हुआ, दिन बर ये बहुत एडिटिंग अगरा हुआ है, ये काफी ठक गया बचारा आप चलो, प्रकृतिक संख्या के बारे में हम बात करेंगे, इस स्क्रिन पर आपको दिखाएंगे, आप ध्यान से देखना एक-एक के बारे में जितना पढ़े हो सबसे पहले मैंने आपको वास्तिविक संख्या के बारे में पढ़ाया तो वास्तिविक संख्या क्या होती है इस क्रीन पे देखो वास्तिविक संख्या क्या है इस क्रीन पे देखिए और मुझे बताइए समझ रहे हो कुछ की नहीं से पर्मिय संख्या और अपर्मिय संख्या के समूं को समलित रूप से वास्तविक संख्या के नाम से जाना जाता है भाई अभी मैंने क्या पढ़ाया था आपको ऐसे ही कुछ तो पढ़ाया था ना ऐसे ही कुछ तो पढ़ाया था ना क्या पढ़ाया था कि वास्तविक संख्या के दो प्रकार होते हैं मैंने यही पढ़ाया था एक पर्मिय एक अपर्मिय तो आप इसकी परिभासा जान लो वास्तविक संख्या की कि पर्मिय और अपर्मिय संख्या के समलित रूप को ही वास्तविक संख्या कहते हैं यानि ऐसे जानलो कि वास्तविक संख्या जो है वह पर्मिय और अपर्मिय संख्या से मिलके बनी है पर्मिय अपर्मिय के अलावा वास्तविक संख्या कुछ भी नहीं है तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है यह माना कि महफिल जामा है हसी है ना ऐसे कुछ है ना तो वास्त यह पर्मिय संख्या isn't our और पर्मिय मिलके क्या बनती वास्थविक संख्या इसके बारे में आप समझ गए टाइटल आपने डाला होगा पहले में दिखाया हूं सारा अभी तक उसके बाद साथियों हमें पढ़ना चाहिए पर्मिय संख्या के बारे में न क्योंकि पहले संख्या का परकार शुरू करते हैं तो हम लोग वास्तविक पढ़ते हैं वास्तविक पढ़ते हैं फिर कल्पनिक पढ़ते हैं यही पढ़ते हैं कि संख्या के दो परकार होते हैं एक वास्तविक एक कल्पनिक फिर वास्तविक संख्या के दो परकार होते हैं कौन एक पर्मिय एक पर्मिय तो हम वास्तविक संख्या समझ लिए अब हम समझेंगे क्या पर्मिय संख्या क्या होती है न पर्मिय संख्या इस्क्रीन पर संक्या उति है जिसे हम भिन्ह के रूप में परदर्शित कर सकते हैं किसी प्यवापन क्यूंक के रूप में लिख सकते हैं ठीक त थी मनिस पांडे जी सोमवार मंगलवार बुद्वार बाबु ठीक है सब्ता में तीन दिन सोमवार मंगलवार बुद्वार तीन दिन ये कलास होगी डेली नहीं होगी सोमवार मंगलवार बुद्वार मंडे ट्यूज़े बिडिनस्टे फुल मिला के मोटा मोटा ऐसे समझ लो बाबू कि वो संख्या जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं वो रेफनल नंबर कहलाती है लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे कि क्यू डज नाट इक्वल जीरो इस तरह से लिख तो सकते हो लेकिन कभी भी क्यू जीरो के बराबर नहीं हो सकता है ठीक है क्यू कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता है इसको थोड़ा डीटियल में समझ लीजिए विस्तार से समझा दें फिर हम आगे बढ़ें मैं इसको डीटियल में थोड़ा दिखाऊंगा समझ यह कातियों जैसे बहुत सारे नंबर्स हैं आप कहोगे कि पर्मिया पर्मिये अंतर कैसे समझते हैं कैसे समझते हैं आजकल लोगों के सिर्फ एक मुखवटा लगा होता है कि कहां तो अरिदना लगा है लगा है हुआ कि वास्तों में हम जो आपको कैमरे के सामने दिख रहे हो सकता वह ना हो कि हम और अपको यहां बहुत सीदे फादे दिख रहे हैं पढ़ा रहें अच्छे और अपने देश समाज में अपने अडोस पडोस घर परिवार में बहुत जद लड़ाई यगड़ा करते हूं तो लोगों के मन में लोगों के दिल में हमारी वो छबी भी होगी जो हम खतरनाक वाली आते हैं है ना हमाजना मैं क्या बताना चाहता हूं सुनना तो कहने का यह मतलब है कि एक परकार से मुकत्रट रगा जो आप आप इहांनी देख पार Kanuma कि इसवार कि इतने गंधे नहीं है ऐसे समझ रहें बस कितना भीला मत शृम चलो समझ आरोका ये मतलब वर्गमूल लगा घंणोल का चिन लगा तो अगर वह अधिकान सभी संख्या जैसक्रेज करें अगर अधिकालग्स में पूर नॉख्य मतलब है अदिकान सभी संख्यें पर्घिय ही होती हैएं कुछ मात्र संख्याइं ऐसी है जो अपर्घिय बबस बाधी जितना हम लोग पढ़ते लिखते अक्थर हर जगा पर्घाव मिलती हैं अपर्मिय संख्या और पर्मिय संख्या में थोड़ा अंतर समझोगे तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा देखिए यहां से समझ यह जैसे मैं यहां पर आपको बताना चाहता हूं समझ न यह पर्मिय संख्या के इधर साइड में उधारण है देखिए अगर मैं डीटियल मे आजाना तुम वह आदे 1000 करके समझो प्यापान क्यू का मतलब क्या मेरे साथी यहां देखो जैसे अगर मैंने लिखा सेवन तो सेवन क्या है यह एक रेफनल नंबर है क्योंकि हम इसे लिख सकते हैं सेवन अपान वन और सेवन अपान वन को हम कह सकते हैं कि यह पी अपान क्यू के रूप का है बोलो कह सकते हैं कि नहीं बोलो हाँ ऐसा हम कह सकते हैं यह पी अपान क्यू के रूप का है लेकिन हमारे प्यारे साथी यह बताओ कि अंडरूट सेवन क्या यह पर्मिय संख्या है आ या नहीं बोलो मनीज जी कमेंट आ रहा है अर्वेश रगुवीर तुरेश जाट कलमान और कौन है भई वरे पढ़ाई से 190 नमबर आये हैं अच्छा परे गुट और कोई एनिवन बताओ यह रेफनल है कि रेफनल है फटापट यह बताओ बढ़ाई हो सलमान जी बहुत बहुत बढ़ाई है इसे हम क्या कह सकते हैं यह एक इरेफनल नमबर है विकाज भीकैन राइट ऐसे लिख सकता हूं यह बताओ भाई क्या यह पीआपान क्यू के वराबर है पोलो पिएपान्ओ के बराबर है नई है ना क्योंकि इसका विज़ो वर्गमूल करचिन संद्धेश कभी नहीं हट सकता यह एक हटेगा एक सर्थबे इसका जो भी वर्गमूल निकालने के बाद दसामलों में पॉंइंट में पॉंइंट में आजाय कभी नहीं आएगा समझ रहे हो ना यानि वो संख्या जो वर्गमूल या घनमूल के चिन के अंदर लिखी है लेकिन उसका वर्गमूल या घनमूल पूरी तरह पे ना निकल सके मदलब एक पूर्ड संख्या ना निकल सके कुल मिला के मोटा मोटा यह जान लो कि जो संख्या पूर्ड घन या पूर्ड वर्ग नहीं है अगर उसके उपर वर्गमूल या घनमूल का चिन लग गया है तो वो अपर्मिय संख्या है वो पर्मिय संख्या नहीं है आपको जीवन में ऐसी ही संख्या है आमने सामने मिलेंगी बाकी अपर्मिय में और कुछ मिलता नहीं ज़्यादा ठीक है समझ में है ना लेकिन आप कहोगे कि भाईया फिर जिस पर वर्गमूल लग गया वो अपर्मिय होती सभी क्या नहीं जिस पे वर्गमूल या घनमूल का चिन लग गया वो सभी अपर्मिय नहीं होती हैं इसमें भी कंडिशन है वोट पैंट पहिन लिया कोई दाड़ी लखा लिया न तो वो अनान मंतरी मोधी जी नहीं का लाएगा मोधी जी बनने के लिए पहले चाय बेचना पड़ेगा लोगों का विश्वास जीतना पड़ेगा तब मोधी बनेगा कोई तो समझो इधर कैसे देखिये वर्गमूल का चिन है लग जाने से ही कोई अपर्मिय नहीं होता है या पर्मिय नहीं होता है जहां पर समझें जैसे अगर मैंने लिखा अंडरूट 49 तो यह तो आपर्मिय नहीं है यह तो एक पर्मिय संख्यारेफनल नंबर है काओगे कई से जोगे कई से चूतिया बना रहा इतना देर से ब्योकूप समझ रखा है या अईसे कई से भई पर्मिय है जिस पर गम लगा एक बार कहता कि समुझरत अधकि तयस् Ledisaina झाम आरा ना ये वास्तों में ये पर्मिय है कि इसका जो प्रोड़क्ट निकल के आ रहा वो पर मिये है लेकिन उधर वाले में ये समस्या थी कि उसका वर्गमूल पुरी तरह फे निकल ही नहीं रहा था ठीक है मज़रवन आप लोग ये मुशिवत थी उसमें चलो समझो पूरी कहां नहीं समझो डिटियल में समझो अच्छे समझो हम लिख सकते हैं सेबन को क्या कि यह क्या रेफनल नंबर है कि समझें न आप लोग सिस्टम आज हैं कर रहा है आप लोग समझने की कोशिस करिए और पढ़ते चलिए बिल्कुल भी टेंशन मद लीजिए हमारी कोशिस से बहतर से बहतर हो क्लास्तों में चलानी ही है कि ठीक है समझ में आए ना सहाना परविन जिसका वर्ग होता है वही अपर्मिय होता है नहीं नहीं जिसका वर्ग होता है क्या लिखा इनोंने जिसका वर्ग होता है नहीं जिसका वर्ग होता है वह अपर्मिय नहीं होता है ऐसा बिल्कुल नहीं अपर्मिय के लिए यह जानलो कि कोई भी नंबर वो वर्गमूल या घनमूल यह चिन्न के अंदर लिखी है लेकिन उसका वर्गमूल पूरी तराफे या घनमूल नहीं निकल सकता है यह जैसे मानलो मैंने लिखा 101 यह अपर्मिय है और लेकिन अगर मैं लिखूं भाईया 100 तो यह पर्मिय है बाबू क्योंकि इसका वर्गमूल एक पूर्ड संख्या निकल जाएगी एक पूर्ड संख्या प्लस माइनस आप 10 लिख सकते हो लेकिन इसका तुम नहीं लिख सकते ह 10 इसका 10 पूर्ड संख्या नहीं आएगा अगर मैंने लिख दिया 25 पंचे 125 मानलो नहीं 125 ने 124 अब 124 का कोई भी पूर्ड नंबर नहीं होगा कि पांच आ जाएगा आठा जाएगा ऐसा कुछ नहीं होगा तो यह क्या है अपर्मिय संख्या है लेकिन अगर इसमें मैं कि घ्रवे साथी की 125 इवह कहां पर तीन गात लगी मिलाव और मूल यह क्या है प्ली población क्या है बावी कि आदा क्योंulty जो घ्रवा घ्रवं 5 तुमन देभी पंडे अब को समझ में आ रहा है ना हो सकता है कुछ नाम मैं गलत बोल रहा हूं क्योंकि मुझे बहुत चोटा दिख रहा दूर में बहुत नीचे गुस के उसमें देख नहीं रहा हूं पिर भी आप समझ गया कि मैं आप ही को बोल रहा हूं समझ में आ रहा ना चाप लीजिए बहुत ज़्यादा डीटियल में जाने का टाइम नहीं है इसके बारे में जब हम लोग अगला समेश्टर में पढ़ेंगे तो डीटियल में पढ़ेंगे बादल भरद्वाज देखो बाबू अभी देर में आओगे तो कुछ नहीं होने वाला है ठीक है देर में आओगे तो कुछ नहीं होने वाला है उसके लिए टाइम से आना पढ़ता है क्लास में टाइम से आना पढ़ता है क्लास का टाइम सोमवार-मंगलवार-बुधवार रात के 10 बजे से सब्ता में 3 दिन रात के 10 बजे से अगर आप हमारे साथ जूडते हो तो हम बिल्कुल फ्री में आपको फर्ष समेष्टर का कंपलीट कोर्स पढ़ाएंगे तो मुआर मंगलवार बुधवार तीन दिन सप्ता में तीन दिन याद रखना रात के दस बजी ठीक है बाकी के चार दिन नहीं अगर आप पीबीर स्टडी एप डाउनलोड करके ज्वाइन करते हो तो आप साथो दिन पढ़ सकते हो पीबीर स्टडी एप में आप इस कलास को स साथो दिन पड़ सकते रोज कि इस दिन बंद नहीं चलो समझा आगे पता सिसी में कि छैए मैंने पर-मीयं नहीं असे अकर दिना माइनमर मैंस में है कि यह दृट सब्सक्राशक प्रमीयय रिफनल अकर दिन परमीय है और शिताल है तो आप आप यह अल्यृत है ट् investigating Refl. सब्सक्राइब दीड़ित में इस टाइम निनीद ऑंति टू एक ऐसी कीज जो इनसान को बरबाद करती कि आंखों में नीनद दिल में करार यह मोहबद भी क्या चीज होती है यार महबद करना सिखो ना और अंखों में नीनदे नहीं आयेंगी दिल में करार पुर नहीं रहागा सुकून नहीं रहागा तुमरी कहां से यहें यह कि इसके-लिए पक्ता यह ज익 नहीं पड़ाई होती है बहुत नहीं लिए चले चलेगा और में तभा नहीं महीना टाइक गर नहीं तंदी महें गंव्लिवा— वाई ठंडी कमहिना कौन जाएगा सुबळव नी काय रहा बई मैरा आट आए हिम्मत नीए जालो मैद साथ मेरा हिम्मत नहींक उसके बाद उसने क्या किया कोबरा निकाला वह लिया था कहीं से कोबरा सांप क्या किया उसकी रजाई में डाला बोला देख जलेगा के नहीं उठके भागा मतलब उसको बुखार था कितना 104 डिगरी बुखार था उठने को उसकी हिम्मत नहीं थी इतना ज्यादा पस्त था ल यह दिना उस थाट जर्ण ना दाथ नई करें लुदी जादश घू दादश तक्लीफ से चाहि अले वाली थी सांवे आप इसको भी याद रखो एक ना समझ गया न तो इसलिए नीन्द को समझ आई ये इन लोगों को नीदा आ रही दस बज़े बच्चे नहीं हो इसमें अधिकांज बच्चे वाले होते हैं इस पड़ते हैं वह बच्चे इसका आंसर होगा और रञतनल नंबर अधिन संख्या के यह संख्या तो इससे यह निसक्रस निकलता है कि कोई भी नमबर अगर रिरातमक माइनस एप या कैसे भी यह क्या है कि एसे हो कि अब चाहिए परमीय संख्या होती है कुल मिला कि मैंने आप को जो समझाए आप समझ गया होंगे मोटा मोटा यह समझ लो कि जो संख्या हां अंडरूट या घनमूल या वर्गमूल के चिन्ने के अंदर में है उसका वर्गमूल या घनमूल पूरी तरह नहीं निकल सकता है फिर वही अपर्मिय होती है लेकिन इसके थोड़ा डेटियल में जाएंगे ता और कुछ कहानी है लेकिन उसमें नहीं जाने वाले हैं एक चीज और समझ लीजिए कि जो पाई है यह भी क्या है अपर में संख्या है यह कैपटल जी इसमाल जी यह जो भी संकेत वाले यह सब होते हैं ना सिंबल अगर कहीं मिलते हैं तो वह सभी क्या है अपर में संख्या है रेफनल नंबर नहीं है यह जो भी सिंबल है कहीं भी अगर यूज होते हैं तो व बाई वो यह है क्या वो यह एक चीज और मेरे भाई मेरे बाबू मेरे साथी की इनका अगर मान दिया है और इनके बारे में चर्चा नहीं की गई है तो वो रेफनल नंबर हो सकता है जिसे पाई का कहीं मान दिया आपको पाई के बारे में चर्चा नहीं की गई यह तो उपर म दिखाता हूँ मैं आपको आपने क्या क्या पढ़ा संख्या के बारे में पढ़ा संख्या दो परकार की होती है संख्या के दो लड़का बच्चा होता है एक वास्तिविक होता एक कल्पनिक होता है वास्तिविक का मतलब जो वास्तों में होता है कल्पनिक का मतलब जिसके बारे में हम सिर्फ कल्पना करते हैं होता नहीं है वास्तिविक संख्या के दो संतान पैदा होती मालो बच्चे पैदा होती लेकिन कल्पनिक संख्या के कोई नहीं होता निर बस यह रह जाता वैसे वास्तिविक संख्या के दो कौन-कौन होते हैं वास्तिविक संख्या के दो कौन-कौन होते हैं एक पर्मिय संख्या होती है एक अपर्मिय होती है वास्तविक संख्या के कौन-कौन होता है दो पार्ट होता है वास्तविक संख्या का एक पर्मिय होता है एक अपर्मिय होता है ठीक है तो मैंने आपको पर्मिय अपर्मिय भी पढ़ा दिया मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया वास्तविक पढ़ा दिया पर्मिया पर्मिय भी पढ़ा दिया काल्पनिक के बारे में लाश्ट में पढ़ेंगे अब यह वास्तविक संख्या के भी दो तीन मुख्य भाग होते हैं वात्विक के नहीं स्वारी पर्मिय संख्या के मुख्य तीन भाग कौन कौन से होते हैं एक प्रकृतिक संख्या होती है एक पूर संख्या होती है और एक पूरांग संख्या होती है कि समझे रहने आप लोग की नहीं तो प्रकृतिक संख्या क्या है नेचूरल नंबर क्या है आपके सामने स्क्रीन पर देखो लिखा है प्रकृतिक नाम में बहुत कुछ बसा है बोलो बसा एक नी परकृतिक बोलने के बाद ही याद आ जाता है पेड़ पौधे पहाड परबत बन पेड़ चीता हाथी भालू बंदर यानि वह संख्या जो आटिफीसियल नहीं है आटिफीसियल तरीके से नहीं बनाई गई है वह क्या है नेचूरल नंबर है वह क्या है प् संख्या बनाने कभी कार खाना चलता है का नहींत फिर फीरो की खोज की गईती जीरो प्रकृतिक संख्या नहीं ही एक प्रकार से इसे हमसां अन् आटिफीसियल बोल सकते हैं कि इसकी खोज किया था कौन किया था अप्लोग बताओ जीरो की खोज SCENE किए था प्रिजवान आलम बाबु आपका इंटरणेट साहिं नहीं है रिजवान आलम इंटरणेट साहिं कर लो तो परिब्यासा स्क्रीन पर आपको दिख गई वह संख्यां जो एक से शुरू होकर गिंती कोवर बढ़ती हैं उसे प्रक्रति संख्या कहते हैं प्रकृतिक संख्या के संगरह को कैप्टल यहन से रिनोट करते हैं इसको इंगलिस में नेचुरल नंबर कहा जाता है मतलब एक से ले करके अनंत तक कहां तक एक से ले करके अनंत तक की जो संख्याएं है वो क्या होती है प्रकृतिक संख्याएं होती नेचुरल नंबर होती है यहां पर टाइपिंग माश्टर ने थोड़ी गलती किया है जो उन्होंने लिखा है कि एक से शुरू होकर गिंती की और बढ़ती है और और मतलब और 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 नहीं इसमें ज्यादा कुछ नहीं है आगे बढ़ेंगे अभी में जो समझने वाला है उसमें समझाएंगे अगला है साथियों पूर्ड संख्या जिसे बोलते होल नंबर देखो बाबू आप लोग कलास को लाइक करो नहीं तो ऐसे आतमा बहुत दुखी होती अंदर से ठीक है बजा नहीं आती बिल्कुल भी आप लोग लाइक नहीं करोगे और कलास को सेयर करना आपकी जिम्मेदारी जी मज़ने यह अपने साथियों सहवीं में जितने भी आपके साथी लोग है। सब को कलास को चे ещё करिए हैं तो मेरी आत्मा नहीं कहती क् BBQ क्योंकि क् było मेहनत करना पढ़ता है अगर हैं। जिलाण इस वाहां न है परपना से बता रहा हूं घिंकि डेंड करते हैं ह। समझे रहो बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है तो आप लोग थोड़ा तो इस त्याग का मतलब समझो कि कितनी मेहनत होती इस कलास के पीछे कि अभी कोई गाली दे रहा है कोई नंगा नाच दिखा रहा है कुछ मसालेधार तो उसको तुम लोग खुब सेर करोगे देखो भई देखो देखो अभी मैं किसी को गरिया दूते से मोदी जी को यहीं पर तो तुम खुब सेर करोगे देखो मस्टरवा गरिया होता है लेकिन मैं पड़ा रहा हूं तो इसको नहीं सेयर करोगे गशाश ही नहीं होराहा अज का भारत का क्या रहा है एक दूसरे कि सजा बन जा रहा है यू सेयर किया को बाबू थिक है क्लास को लाइक भी किया करो हुआ हुआ है और हाँ बेसिक जीरो लेबल में लेबल बढ़ा दिया है अब आपका नए साल से इंटरमीडियेट और कॉम्पटीफन की कलासे रन करेंगी फटाफट अब जीरो लेबल सिर्फ संडे को आएगी रात के नौ बज़े ठीक है जीरो की खोज आरबट ने किया था चलो जो लोग परसांद ने किया था आरबट जी कहां के निवासी थे पताव कहां के थे अगला बात करते हैं प्रकृतिक संख्या के बाद में पूर संख्या क्या होती भाई जीरो तथा प्रकृतिक संख्याओं के समलित रूप को पूर संख्या कहते हैं पूर संख्याओं के संगरा को डबलू से परदर्सित करते हैं यानि जो ये नेचुरल नंबर थी न इसमें जीरो को भी मिला देते हैं बस तो ये जो पूरी सभी संख्याएं बनती है वो होल न देखो ऐसे ऐसे कतनाक है एक टिकराजीरो की कोज किफ ने किया था देख्टी करा मोधी जी ने किया दन्यों प्रभू कहां हो आप मतलब मोधी जी को इतना बदनाम ना करो यार अभी मोधी जी वाइसे भी बोल रहे थे बच्चों पहले परिक्षा में कटिन कटिन सवाल किया करो तो आफान वाले अपने आ जाएंगे लेकिन मोधी जी ऐसा तो बच्चों की सब लंका लग जाएगी कटिने प्रस्न में कि और प्रकृतिक संख्याओं के संग्रह में जीरो तथा रिडा अत्मक ग्रिण पुडांकों को सामिल करने पर जो संख्या बनती है वह पुडांक संख्या कालाती है कुल मिला करके मोटा-मोटा यह जान लो एक जो आप पूर्ण संख्या पढ़ रहे थे उससे एक कदम और आगे बढ़ना है बस ठीक है पूर्ड संख्या से एक कदम और आगे का मतलब यह है कि पूर्ड संख्या में केवल प्लस वाली संख्याएं ली जाती थी और इसमें क्या होगा पुडांक में इसमें माइनस वाली संख्याएं भी सामिल हो जाएंगी ठीक है यानि पुडांक की बात यह से हो जाएगी कि माइनस आनंद से माइनस आनंद से ले करके और प्लस आनंद तक की जितनी संख्याएं सभी क्या होती पुडांक होती यानि जो नंबर तुम्हें दिखाई पड़े कहीं सुनाई पड़े दुनिया में वह सभी क्या पुडांग कि अधरीड में है चाहे जैसे 5 हो गया प्लस करनों हो गया प्लस में तुम देख रहे वर्ठारा बटान तालिस है माइनस में एक बटाबसाइब करना यह सभी क्या कि ढ़तादन सब्सक्राइं है रिर्ड को सतया है परौन करें ध्युम्हे लिफ कि समझना नहीं नहीं है नहीं हां यादो बिल्कूल शाई ठीक है और समझने वाला अब आएगा इसमें समझने वार्व कुछ नहीं था समझने वाला आ गया समझने वाले में क्यां संख्या क्या होती एे इतना देर जिलाते चिलाते हैं मुह सुख गया लेकिन आप लोगों को थोड़ी तरफ नहीं आई कि कि खलास को कम से कम लाइक तो कर दो और कुछ नहीं कर सकते हो तो हम संख्या की परिवासा कई तरह दिया जाता है वह संख्या है जो हो कनाई जीरो से जाये हो जाएं सं अन्ह Cob लाति है लेकिन इसको नहीं मानते यह थोड़ा कटिन Northern यह को है जीरो से प्याजित थोड़े कटिन अगर कोई नंबर मान लो हम मानते इनकी परिभासा कि जो संख्या दो से विभाजित हो जाए वो सम होती है तो भाईया ऐसे तो फिर हम लोग सम भी सम पहचानने में बुड्डे हो जाएंगे नाती पोता आई जाएंगे पहचानने ने पाएंगे तब तक तो क्या करते हैं थूड़ा जमान्य का तरीका लगाएंगे अगर मैं ऐसे नंबर दे दिया और पर अगर div इनको दो साई से भाग करेंगे तो सुवेर हो जाए इतना बड़ा नंबर को जब भाग करेंगे पूरा बहुत टाइम लग जाएगा एक है कि वो हम ये कह सकते हैं कि वह संख्या वो संख्या जिसका लाज्ट कांग लाज्ट डिजिट 0 header 2468 इसमें से अगर कोई है तो वह समसंख्या है अनि था क्या भी समसंख्या समझ गेर न अनिलबर्मा कि अनिल भर्मा जी बिल्कुल हमारी सुभ काम नहीं है कि आप सफल आगे बढ़ें इन्होंने लिखा है कि गुरू आखिर गुरू होता है चाहे वो यूटूब से पढ़ाया हो वह यह तो एक माध्यम है यूटूब है ना हम लोगों के मिलने का जुलने का जुडने का एक माध्यम है इसमें यूटूब का एक माध्यम यहीं है एक डाकिया जैसे काम कर रहा है लेटर भेज रहे हो गुले जारा दे के आरा बस ना वो लेटर लिख रहा ना वो पढ़ रहा मोबाइल में कुछ तो चुपे देखने वाला देख रहा हो गर जाएंग उसके कौनों अगला ना देख पाए अपना अपना है न कहते हैं करम आज जो करोगे उसका फलकल मिलेगा कुछ तो टीलेट की कलास में राद 12 बजे हमारे साथ जुड़ा है लाइप कुछ मोबाइल मे घैंग . इस तरह से देख करके आप कुछ भी जान जाोगे। ठीक है आरती मौर्या अगर पढ़ना है तो आज आपके लिए पहली कलास है आरती मौर्या के जैसे जितने भी छात्रों के सवाल हैं बाबू भाईया देखो ये पहली कलास है कद जो पहली किलास से पहले चली थी सर्फ सिलेबस बताया था बढ़ाई की सुर्वात इसी कलास से रोज नहीं दोब मंप育वार वार बुद्धवार रात के 10 बजे देखना तोम वार मंगलवार बुधवार रात के दस बज़े से ये कलाश चलेगी बिल्कुल फ्री चलेगी एक घंटे से कम नहीं चलेगी एक घंटे फे जादा ही चलेगी और चालिस से पैतालिस दिन में मानलो की लगबग से लेवस आपका कमपलीट हो जाए ठीक है लेकिन टाइम काफी ओबर हो रहा विसम संख्या के बारे में भी बात कर लेते हैं विसम संख्या हां इसे बोलते हैं आड नंबर क्या बोलते हैं आड नंबर इसे कैप्टल ओ से डिनोट करते हैं संख्या को बोलते हैं ebn नंबर इसे e से रिनोट करते हैं दिखाया थाना साइद तो बिसम संख्या क्या होती है भाई वह संख्या जिसका लाश्ट का अंक वह संख्या जिसका लाश्ट डिजिट one three five seven nine होता है वो विसम संख्या का लाती है ठीक है क्या होता है वो संख्या जिसका last का अंक अंतिमंक क्या हो one three five seven nine इसमें से अगर कुछ है तो वो क्या है विसम संख्या है अगला क्या पढ़ेंगे इसमें और सहा भाजे संख्या जिसे बोलते हैं को प्राइम नंबर पढ़ेंगे वो प्राइम नंबर तो ये तीनों पहले हम क्लियर कर लेते हैं उसके बाद आगे और भी पढ़ने वाले हैं लेकिन पहले इतना तीनों जानी ये बस क्या इसमें से कोई जानता है भाजे संख्या क्या है क्या आप जानते हो इसमें से भाजी संख्या क्या है कि मैं आपको दिखाता हूं स्क्रीन पर देखे इसी संख्या जो से पूरी तरह से भी भाजी हो जाए जानते हो मनफ सेस्पल जीरो आजाए उसे सम संक्या कहते है यही तो पढ़ा था आप लोगों नहीं नहीं यही तो पढ़ा था हुँ ठीक है तो सम संक्या और भाज संक्या में कोई परकार का रिलेशन नहीं है बात आप समझ के चलिए ठीक है भाज संक्या वो होती है जो कम से कम दो संक्याओं से डिवाइड हो मतलब कम से कम दो संक्याओं से डिवाइड हो लेकिन खुद को छोड़कर ठीक है खुद को छोड़कर कम से कम दो संक्याओं से डिवाइड हो इस क्रिन पर आप देखिए तो आपको कुछ दिख रहा ह और दिखाऊंगा भाजय संख्या को योगिक संख्या भी कहा जाता है वह प्रकृतिक संख्या है जो एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी प्रकृतिक संख्या से भी भी भाज्य हों मतलब एक से भी हो खुद से भी हो इसके अलामा भी किसी और से भी भी भाज्य हो ठीक है देखो समझो यहां पर भाई हम बात कर रहे हैं भाज्य संख्या यानि योगिक संख्या जिसे बोलते है इसे योगिक संख्या भी बोलते है योगिक संख्या भी इसे कहा जाता है ठीक है compound number, नहीं नहीं स्वारी compound नहीं, composite number ठीक है, जैसे साथियों मैंने लिखा 18, अगर इसके factor की बात करें तो यह 1 से completely divide है, एक से भाग करेंगे तो पूरी तरह से कड जाएगा, 0 आएगा, आग देखे देख लीजिए, अगर 2 से करेंगे साथी तब भी 0 आएगा, 3 से करेंगे तब भी 0 आएगा, 4 से नहीं होगा, 5, 6 से भी 0 आएगा, 7, 8, इसके अलमा आप कुछ नहीं होगा, क्यवल अठा रहा हूँ, जिन लोगों को confusion है, उन्हें मैं करके दिखा देता हूँ, आप ध्यान दो इधर साइड में दिखा रहा हूँ, टेंसन मतले ना बिलकुल एक पैसे का, कोई देखे या ना देखे, एक दा ममस्त कलास आज ही दिल से पढ़ा रहा हूँ, मैं सच्ची समझ लो, अगर आप लोगों को थोड़ी भी तरस आएगी ना, तो कलास को लाइक कर दीजिएगा, और सेयर कर दीजिएगा, इसमें कोई सरम नहीं है, अपने कालेज के गुरूप में, वाटसाप गुरूप में कोई गंदी चीज नहीं है, पढ़ाईए, आईए देखिए, जैसे मैं मैंने यह किया ना, आप कहोगे इसका मतलब क्या है, आकर इसको काय लिख रहे हो, देखो बताता हूँ, अगर हम 1-8-18 को आज 2 से भाग करेंगे, आप सबको टेबल आता होगा, 2-9-0-18, शेजपल 0 आया ना, नोट करते जाना, हमने 2 से किया, 1 से भी कर लेते हैं, 1-1-1-1, सब्ट्रेक क्या 0, उपर से 8 लिखा, 1-8-8, शेजपल 0 आया ना, 0 आया ना, ऐसे मेरे भाई अगर 3 से भी करोगे तब भी 0 आयागा, नहीं विश्वास है तो भाई विश्वास नाम की चीजी नहीं है, तो क्या करूँ मैं, देखो यह, आया ना, ऐसे 6 से करेंगे तब भी 0 आयागा, 18 से करेंगे तब भी 0 आयागा, अच्छा आप लोग यह बताओ, मोहित जी बताइए, क्या इन 5 संख्याओं को छोड़ कर, कोई और भी संख्या है, जिससे 18 को पूरा-पूरा काटा जा सके, 0 से सफलाए, कोई है, किसी इनसान के बारे में सब कुछ जाने, वो एक मा होती है, या उसकी पत्नी होती है, मा और पत्नी में अलग-अलग बोल रहा हूं, मा को मा ना पत्नी बोल रहा हूं, ना पत्नी को मा बोल रहा हूं, तो क्या उसके अलावा कोई और भी होता है क्या अब कुछ लोग कहेंगे गल्फेंड भी होती है जालो इसका एक्जाम्पल मैंने क्यूं दिया पताएंगे बाद में पहले देखिए इनके अलावार कोई नहीं है न यहां मनीश है बिल्कुल कमेंट मैं आपका देख रहा हूं मोहित अभी से क्या दो फिक है गर्ल गलेक्सी अंत क्या नम है आपका नहीं है यहीं कोई नंबर नहीं है इसके कितने एक टोटल गुडनकंड हैं यह जो है न तो यह क्या है मेरे भाई यह भाजे संक्या है what लो इभावु यह भाजे संक्या है अब पोजिट नंबर है कि अब आगे दिखिए अब भाजे के बारे में दोनों समझ जाएंगे एक साथ में तो अच्छा रहेगा आसान पड़ेगा आपके लिए अब आज संक्या यानि प्राइम नंबर प्राइम नंबर का मतलब समझना जैसे मैंने लिखा 19 यह बहुत खतरनाक है गाउं की सबसे लड़ाकू मेरा रुव है देखो समझो जैसे 1 19 यह बताइए क्या इन दोनों के अलावा कोई और है इसका जिससे भाग देने पर जीरो फिर से कनेक्ट हुआ देखिए इंटरनेट थोड़ा गड़बड कर रहा है इसी वज़ा से एक बार डिसकनेक्ट हो गया जो आपका कलास बंद हो गया था इसी लिए गड़बड हुआ था एक बार बंद हो गया था लेकिन मैंने दूफरा तरीका लगा आप चलेगा अभी इसमें 10,000 के और खर्चा है कि मैं एक नया राउटर लाओं माश्टर राउटर जिसमें तीनों इंटरनेट एक में जोड़ जाए जिससे कभी डिस्कनेक्ट ना हो क्या करूं दो इंटरनेट बिना मतलब रिचार्ज हो रहाएक उसको भी लाना पड़ेगा लाना ही पड़ेगा ठीक है फिलाल अपने टापिक पर चलते हैं कि दिक्कत नहीं हो रहे ना किसी को अवाज वाज आ रही ना पंटी राजपूत अभी से क्या दो कि कर चलो कि हम बात कर रहे थे बाई किसकी भाज्य जाओर भाज्य की ना इसका कोई और नंबर है जिससे भी भाज्य हो नहीं है नहीं है कोई नंबर नहीं है जिससे यह पूरी तरा से विभाज्य हो सके नहीं तिरफ ओन और नाइंटीन है वैसे अगर एक और लेलो कि 23 कि इसके भी कोई नहीं आज और यह समतलब वियार इनके कोई नहीं होता है एक इनकी आगे पीछह देखो 25 धी अ कि इसके फैक्टिर बी ऐसकता है दो भी हो सकता है चार भी हो सकता पाँच भी हो सकता है भी मैसे 10 बीशंट्बी अब लोग समय रहों कि नहीं अ विसे क्या दो मोहित मनीज पांडै आज नहीं हा तिवारी और कोई एनिवन भाई देखो आप लोग सेर करो बाबू और कलास को छोड़ के ना जाना जिंदगी की बहुत बड़ी भूल होगी अगर इस कलास को छोड़ के गए आप आज तो और भूल बार-बार नहीं करनी चाहिए ऐसी कलास बड़े भाग किसे मिलती है जो आज मिली है और मैं भी सच्चे पूरे दिल से ही पढ़ा रहा हूं कोई देखे या ना देखे मैंने कोई उमीद नहीं किया आज आप लोगों से जब मन में यह रहता है ना कि कोई नहीं देख रहा है टोटल एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच इनके पांच फैक्टर निके निकल रहा है भाइब ग्राउंड कहां से आहरा है मैं बोल रहा हूं एक के बार में तो आ रहा है मैंने चलाया बंद कर दूँ चलो यहां से यह निश्कर्श निकला मेरे साथ ही कि वो संख्या जिसके वन और उस संख्या के अलामा यानि वन और उस संख्या के अलामा कोई और गुडंखन ना हो कोई और फैक्टर ना हो वह अभाज्य होती है प्राइम नंबर होती है यह निए टेइस क्या प्राइम नंबर है क्योंकि यह इसका फैक्टर क्या एक तो टेइस है और एक वन है बस और कोई नहीं होगा लेकिन अगर ऊपर देखो आप तो ऊपर ऐसी कंडीशन बिल्कुल भी नहीं है उपर आइसी कंडीशन बिल्कुल भी नहीं है क्या है साक्या नहीं है क्योंकि ऊपर जो है अगर आप देखो तो उसके डेए सारे गुड़न खंड है अरिवासा आपको इसक्रीन पर दिख रही है आप देख सकते हो कि अनिल भर्मा जी बहुत बहुत धन्यवाद क्या आप सही में अनिल भर्मा ही है कोई और है पारी count प्रजापति है ठीक है बहुत अंच्छे यह लें आप समझ गए नहीं दो परीक्टर नहीं मुझ तो लेपार से strength नहीं आप अब हबल कि शुब्र стороны था लुआ होती नहीं ऐसा आप नहीं कह सकते हो जिसके दो फैक्टर थे आइसा नहीं कि यह इसमें कुछ अलग है है यह सकते हैं वह संख्या है जिसका यह संख्या हो tapi 19 सब में हो खुद यह जो इस परधानी में अपना डाल दिया अधिक एक उनके पापा डाल दिये बस द यह सबसे बोल चाल अच्छे भंग से हैं नहीं परधान हो जाएंगे लूटे खाएंगे उनको कोनों ओटे नहीं दिया तो परधान खुद अपना एक डाले और एक उनके पापा डाल दिए बिटा ले लो चलो पाइदा किया था तुम्हें मुश्किल समझ रहे हो तो मतलब दोख है तो बता दीजिएगा हम बहुत आश्ट बोल रहे हैं मतलब जल्दी जल्दी कुझे भी लाग रहा है कि अगर आ गया तो एक बार जल्दी से सभी बोल रहेंगे यस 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 अगर 11-12 बजे में पढ़ा रहा हूं तो आपकी चिम्मेदारी है कम से कम हूं हां तो करत कैते हैं कहां नहीं सुनाती जादी ना रचानि करों कि अगरा बच्वाद सो गया बंद करो वैसे मुझे लगारा है कि तुम लोग जाने कि कहां जाक रहे और पढ़ाऊंगा हुँदक नहीं करोगे तो फिर मुझे लगा सब है आप यह भाज हो गया यह एक होता सा आवाज प्राइम नंबर को कोई हूँ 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 लिखके वे जरा है जलो वड़े खतर ना खाया सब भई अगला क्या है ता अभाज संख्या जिसे बोलते हैं को प्राइम नंबर ये पहले मुझे भी नहीं समझ में आती थी लेकिन आज बहुत मास समझ में आ रही देखिए समझिये ता अभाज संख्या क्या है को प्राइम नंबर है वो दो संख्या हैं देखिए इसमें समझ यह जैसे कोई एक इंसान के आख्यले साधी नहीं होतीज सब्सक्राइब कर लिया है जरूरी नहीं कि लड़का लड़की ही चाहिए लड़का लड़की लड़की में साथी हो जाती है आपने सुना होगा ना ऐसा नियम भी होता है मतलब दो होना चाहिए बसकुल मिलाके ठीक ना आपको यह कैसी बात बोल रहे हैं लड़का लड़का साथी काये करेगा लड़की लड़की सिकाय करेगी के बारे में चर्चा करेंगे लंबक कहानी हो जाएगी छोड़िए उसको साइड में लेकिन हाई इतना मानके चलिए दो होना चाहिए आच तु बस वैसे इसमें क्या है हिसए के लिए dau संख्या चैये मिनिममम ज Candle के लिए क्या चाहिए दो चाहिए टीक है तो से कम नहीं होनी चाहिए तुम होना चाहिए, जैसे मैंने एक नंबर ले लिया पांच और एक नंबर ले लिया नो, यह क्या है साह भाज्य संख्या है, आप कहोगे गुरुजी ऐसे कईसे, यह साह भाज्य है इसका मतलब यह तो भाज्य संख्या है, यह तो भाज्य है फिर आप इनको साह भाज्य का है है बोल रहे हैं देखो भाई कि अभाज्य का कि अभाज्य यह सम बिसम से कोई कनेक्शन नहीं है यह अलग जाती समुदाय के पराणी कि अधिर हो ना पुल मिला के इतना जानलो कि वो दो संख्या का जोड़ा इनका है क्या है क्या है वन है होना चैए वन है सहाबाज्य को प्राइम नमबर कहीं जाती है चाहे वह सम्हें यह बिसम है या भाज्य है या कुछजी है तो आइध बुझाए८्हा है कुछ कुछ की नहीं लोग को लिइसमें जादा टाइम नहीं बिताना है नेहा यादो बहुत अच्छे नेहा जी बहुत अच्छे तो समझ गए साहभाज भी आप समझ गए भाज भी समझ गए इसमें एक नया पढ़ना आज रोमन संख्या पढ़ना है रोमन संख्या कितने लोग जानते हैं रोमन संख्या के बारे में क्या आप जानते हैं पताइए अगर जानते हैं तो कमेंट करिए कि हां हम जानते हैं फटा-फट पी-म-वी टी-बी भाई देखो बाबू अगर पढ़ना है तो ठीक है अगर तुम्हें सिर्फ हाई-अफ नेहा हैलो पूजा करना है न तो यह हमारी टेक्निकल टीम वाले बड़े खतनाग हैं यह बलाक कर देते हैं और बस मैं थोड़ा सा संकेत देता हूं बस पढ़ना है तो ठीक है अच्छी बात जानते हो आप लोग कनया ला ला लिया दो अभिसेख भारती मनीश और पूनम पंकज अभिसेख जी भाई एक ही बार कमेंट करो बाबू ठीक है एक लोग एक ही बार यह कलास लोग बाद में देखेंगे मुझे पता है बाद में इसको लाखों लोग देखेंगे अज बार्छे लोग देखेंगे अगर रात के बारा वजएं में 10 लोग देख रहें था है यह रोवन इसके बारे में बात करें ना समझना कि यह रोमन नंबर अब तक हम लोगों ने पढ़ा है गिंती में इस्क्रीन पर आपको कुछ दिख रहा है कुछ दिख रहा है कि दिख रहा है आई वी एक्स एल सी डियम दिख रहा है कि यह अगर आपने देखा और अच्छी बात नहीं देखा तो कोई बात ही नहीं है यहां पर समझेए अजैसे मैंने आपको यही पढ़ाया था ना कि कुल मिलाके संख्या पद्दती में अच्छा संखोते यही पढ़ाया था ना कि कितने अंख्या ंटोटल दस अंख है यह क्या है यह संख्या पद्दती है गुश्या पद्दती है जिसे नंबर सिस्टम बोलते एक परकार से लेकिन नंबर सिस्टम के पीछे भी कुछ होता है कि मैंने पढ़ाया था अंक की परिभासा की अंक को ऐसे परिभासित कर सकते हो कि एक ऐसा संकेत एक ऐसा सिंबल जिससे गणितिकों परदर्शित किया जाके या गिंती को परदर्शित किया जाता है ऐसे कुछ परिवासा बताया जाना तिकाओं तो फिर से लेकिन कोई मतलब है नहीं आगे बात करें ठीक है तो जो नहीं पढ़ा था वो पीछे क्लास देख लेंगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा तो वैसे साथियों यह क्या है नेंबर है अब एक चीज नीचे द्यान देना यहां लिख रहा हूं उसरी जीरो इनको मुझे बताना यह मैं क्या लिख रहा हूं यह बाई मुझे देखने दे थोड़ा सा बड़ा खतनाय खाई इसको लिखना आएसे आसान नहीं है क्या आप ज बच्चपन में हम लोग देखते थे लेकिन बुड़ा पी मिगायब हो गया यह सब गलत भी हो गया अब बताईए क्या ऐसा कभी देखे हो आप पैबंज भाई का एक हो थोड़ा दूब जाओ भाई है ठीक है देखे हो ऐसा कभी आई यह बहुत अच्छा नहीं बन रहा है वैसे क्या बोलते हैं आप जानते हो जानते हो क्या बोलते हैं इसे इसे आटाओ पहले चलो मनीश बोल रहे हैं कि हिंदी अंख है अनेफनल इंटनेफनल इस पेलिंग गलत है बाबू आपकी का नहीं अलाल जी ठीक है कोई बात नहीं बिल्कुल आप साही समझ रहे हैं वास्तों में क्या है पता हैं हम लोग की जो आवकात है हैं सियत हैं हम लोग की जो सब्वता संस्कृति ना वही है नीचे वाली वैसे मैंने यह गलत बोला आवकात वाला सौरी हम लोग की आवकात बहुत बड़ी है जितना विदेशों वालों की भिनी होगी कि देखे समझे का मतलब यह हम लोग की सब्वता संस्कृति यह जैसे देखो अगर हम बात करें आपको समझाने के लिए तो हम लोग के भारत देश की जो सब्वता संस्कृति का पहनावा है पूरा ठाकने वाला कपड़ा लोग पहनते हैं इसे सुरूप से अगर आपको समझने लाइक बताओं तो महिलाओं कर लेंगे तो समझ में आएगा क्योंकि पूरुसों में तो किसी का इंट्रेस्ट होता ही नहीं कितने खराब होते हैं तो आपने देखा होगा जो बिदेश आप सब कुछ देखें ने लेकिन हम लोगों के दो में किया है पाईणवा कुछ अलग है प्लोड़ा खाली क दिखाई ने ने तरह एप ऐ क्म आगर बात करें महिलाओं की जैसे बोल रहे तो तो साडी और मतलब भौती भौते थेशाई होता नहीं लेकिन आज कल क्या होता है आज कल यह सब जिदर गायब हो रहा है विदेश की कलचर हें उनके पहिनावे हैं लोग उसमें चल रहे हैं कि इसमें कपड़ा तो नहीं दिखता है बाकी आगे बोलेंगे तो लोग मुझे गरी आएंगे नहीं बोलेंगे चलो समझ रहे होना आप लोग समझ गए तो ऐसे क्या है यह हम लोगों की संस्कृति सब्वेता का है यानि इसे बोलते हैं भारतिय संख्या पद्दती मतलब इंडियन नंबर सिस्टम है यह लेकिन आप देखे हो कहीं ऐसा लिखा जाता है आप ऐसा कभी लिखा जाता है देखे हो कहीं इंटरनेट पर खोजोगे यहां तक कि वाहन का नंबर अगर देखो गाड़ी का तब नहीं पढ़ता है कहीं भी आप सरकारी काम में अगर देखो तो कुछ जगा हिंदी में अभी यूज होता है जैसे कोई आबेदन हो गए रहाता है कुछ जगा भी हिंदी वर्ड ये यूज होती गिंती बाकी अब एकदम से गायब हो गई है जैसे हम लोग के मतलब कहते हैं दिरे- लुकिन गिंतियों का परियोग नहीं करते हैं अगर कहीं कोई ऐसे लिख दिया तो कोई समझाए ना पाएगा यह 9 है को जाने गाना ही नहीं है लेकिन यह भारतिय संख्या पदती है कि मनीज बोलने पापा लोग लिखते हैं ठीक है लेकिन अब नाइन हम लोग यह लिखते हैं जबकि यह क्या है इंटरनेशनल नंबर सिस्टम है जैसे हम लोग के देश में क्या बोलते हैं रूपया बोलते हैं रूपया पाइसा नहीं तो कुछ है नहीं जिन्दगी में आधि इसा गुरू ओर चेला लेकिन बीदेशों में इंटनेशिनल अगर करेंशी की बात करें तो डालर होता है बैसे अपने अपने देश की अलग अलग करंसी होती है लेकिन हम लोग एक एवर्ट में समझेंगे डालर अमेरिका में डालर है अस्ट्रेलिया है कुबयत में दिनार होता है तो वैसे क्या है हमारे देश की नंबर सिस्टम है इस रूप से सिर्फ भारत की जैनि अगर इस संख्या पद्दती के रूप में इस गिंतियों का परियोग करके कुछ लिखा जाएगा तो बिदेश ही हो सकता ना समझ पाएं अगर हम लोग हिंदी में सब कुछ यूज करें तो सभी देश वाले लोग नहीं समझ पाएंगे पहलाने का लिखा जैसे आपने देखा होगा कोई प्रोड़क्ट चाइना का था उससे पीछे लिखा रहता ना इंगलिस में मेड इन चाइना लेकिन छोटा सा जो और लिखा र हर कोई नहीं पढ़ पाएगा लेकिन इंगलिस हर कोई पढ़ लेता है अब अब लोग इंगलिस हर कोई पढ़ लेता है यह फिलाल आप समझ गए हम मतलब बात करते हैं नहीं तो बहुत लंबी हो जागी कहानी हम यह तो अभी सिर्फ दोई चीज आप देखे अब यह और द समझते जाना वन का यह वन है वन है यह वन है वन है यह टू है सब यह थ्री है यह फॉर है यह फाइफ है जिक्स है रुग जा इसको भी थोड़ा सुंदर बना लो भाई यह एट है यहां पर तीन आई रहेगी समझना अभी मैं बताता हूं आगे में बात क्या है वो मैं बताता हूं थोड़ा रुकना ठीक है में पॉइंट पॉइंट समझिये इनको आज मैं आपको ऐसा तरीका बता दूंगा कभी लाइफ में भूलेंगे नहीं आप धाल पे दस भी लिख देते हैं अ कि देखे साथियों यह है अंतर्राष्ट्रिये संख्या पद्धती अंतर्राष्ट्रिये यह बैसे लिखेंगे और इंदी बड़ी खतर्नाक इंटर्नेशनल लिखतें ज्याद आच्छा रहेंगा इंटरनेशनल इंगली से बोलते हैं संख्या पद्धती इंटरनेशनल नंबर सिस्टम यह है भारतिय संख्या पद्धती और यह है रोमन संख्यांग यह बात करें रोमन संख्या पद्धती मानलो यानि बात एक है बात एक है बस कहने का तरीका अलग अलग है कोई हिंदी में बोल रहा है कोई इंगलीस में बोल रहा है कोई और बोल रहा है कोई और बोल रहा है समझ गए ना लेकिन अभी इतने में कहानी साम फतम नहीं हो रही है जैसे हम इन नौ अंक नौ नहीं टोटल जीरो से मिलाएंगे दस हो जाएंगे जैसे इन सभी हम दस अंक को मिला करके लाखों करोनों तक की संख्याएं बनाते हैं न बोलो बनाते हैं कि नहीं भाई चाहे आपको 500 लिखना है पांच लाख लिखना है दस अ नहीं अंक हम इन्हीं में से यूज करेंगे दस को भी हम अटा देते हैं आपको समझाने के लिए ठीक है अब आपको समझाएंगे हम आगे की बात यह क्या नीचे वाला रोमन संख्या पदती है भारतिये और अंतर राइश्टी समझीए माल लेते हैं कि हमें लिखना है 9872 नो आठ साथ दो हमने जितने अंक यहां पर लिए हैं कहां पर लिए इसी आठों में से लिए नो में से की नहीं नो नी टोटल दस अंक होते हैं कितने अंक होते हैं संख्या पद्धती में कुल दस अंक होते हैं एक और होता है दू याधारी संख्या पद्धती जिसे बोलते हैं बाइनरी संख्या पद्धती बाइनरी संख्या पद्धती में मेरे भाई सिर्फ जीरो और वन दो ही होता है तेकिन यह अभी नहीं पढ़ाएंगे मापको और संख्या पद्दती जिसे दुयाधारी बोलते हैं हिंदी में दुयाधारी बोलते हैं ठीक है इसमें सिर्फ 0 अन होता बस दो ही होता है तो यह चार संख्या पद्दती आप देख रहो सामने एक प्रकार से लेकिन आपने सिर्फ और सिर्फ जिंदगी पर पढ़ा है सिर्फ यही एक है पढ़ा है बस हां सारा मंतर नहीं जानते अभी आप लोग ठीक है तो हमने इसी में सही उच किया न अगर मैं बोलूं कि भैया लिखो पंचान्नवे हजार नहीं 95 वे लाग पचासी रअजार तुमने लिखा 5 5, fiance हजार 313 क्या मैं सही लिखा हूं यह है है करसे मैं सही लिखता हूं गलत नहीं लिखता हूं 95,85,313, लिखा न, मैंने जो भी लिखा, लाख में लिखा, लेकिन सारे डिजिट जितने भी यूज किया, इसमें, हीरो फिले करके, 9 तक जो भी है, ये कुल मिला के 10 अंक है, इनी में से परियोग किया न, बोलो हाँ, मैंने पहले 9 लिखा, 9 यहां से लिया, फिर मैंने 5 लिखा, 5 यहां फिलिया, फिर मैंने 8 लिखा, 8 भी यहीं से लिया, फिर 5 लिखा, मतलब यहीं 5 है, फिर 3 लिखा, यहां है, फिर 3 लिखा, यहां है, त्रिजवान आलम नहीं बोल रहे न तो यह क्या है कि कहने का मतलब यह कि जितनी भी संख्या है बनेंगी सब जिरो और नाइन से ही बनेंगे लेकिन आपको कि इतना लंबक आये जहलवा रहे हो बहुए बोरिंग लग रहे है न यह बोरिंग लगए यह बता दिया करो बस इतना ज्यादा मत बताओ हमारी कोशिस यह होती ना कि हर किसी को समझ में आ जाए कि ताइम भले लग जा जाए जादा हुआ हुआ है तो ठीक ठीक है बिल्कुल बॉर नहीं करने वाले अब समझें में बताने वाला क्या हुँ रोमन् संख्या पद्दती में मेरे भाई ऐसे कुछ निष्ची तंख होते हैं उनी का परियोग करके सारी संख्याइन बनाई जाती ठीक है देखिए उनी का परियोग करके में वह क्या क्या होते हैं इसको चाहे तो आप लोग लिख लीजिए फुल अंक इसमें पता नहीं से अंक बोलते हैं इसमें यह होता आई होता एक एक वी होता है एक यक्स होता है यल होता है सी होता है डी होता और यम होता है मेरे भाई सिर्फ यही कितने हैं यह साथ इनी साथ अक्षर का परियोग करके रोमन संक्या के माध्यम से हम करोनो와 अर्वो. खर्वोस तक सारी गिंथी लिख सकते हैं गभ लिख सकते हैं इनी сातों को परियोक करेंगे बस. जैसे हम संक्या पद्धती में कुल मिलाके 100 संग 14 करते हैं इhero 1 2 को सारी चीजें लेकिनieważें कम पेयर ना करना यह बिल्कुल अलग है तो कहो कि हाँ जी रुप अक मतलब होता हॹ नहीं सैंगिंति में जी रुफ लेकर नौth Beij करते न न उसी तरह से अपूसे करतें हक जी करते हैं वो मैं बताने वाला हूं आप का इंक नियम होते है कुछ चीज이가 सिंपल होती हैं लेकिन कुछ चीजों के लिए नियम होता है कि नियम दिखाऊं पहले चीज़ें बता नहीं है तो लिखते हैं लीखिना यह जुझा गया चल ना उतली एक रोमना कए थ्री को 5 के लिए यह जाता है अब इसका नियम बताउगा ऐसे कैसे हो जाता है समझना 6 की बात करें तो 6 ऐसे होता है साथ ऐसे होता है आठ ऐसे होता है लेकिन 9 यहीं पर खत्म 9 में ऐसे होता है आई-1 और 10 की बात करें तो 1 किदना लिखा आपने؟ लिखो पटापट यह क्या है? कि रोमा नंग है आपको संवज में आराउ है अब इस यांदा जी आरा समस्झ में को को इस वाने के लिए कुछ खोना पड़ता है मिल के भी कुछ दिन के लिए खर जाहिए आ जाहिए ठाकार लिखाई में भी तोड़ा सकसा ही कास्ट चलिए के यह ऊजघ हो गया लेकिन आपको कि कि यह तो कुछ कहानी संपज में नहीं आई नद टैकर वन मतलब आई अगно पाई पागल उगत कहीं उपाइज हम अर इन मतलब आई तो लोग सोचें कि आई कि सुचेंगे कोई आ गया नहीं देखो समझो इदर विजय संकर बर्मा कि इनका कुछ नियम होता है मैं आपको इसक्रीन पर दिखाऊंगा आप समझना कि इसक्रीन द्यान से देखिए कि कुछ दिखा कि द्यान दीजिए यह कुल मिलाके साथ लेटर यूज होते हैं लेकिन इन साथ लेटर को एक करमबध एक सिस्टम से यूज किया जाता है अब मैं उसके बारे में बात करता हूं डीटियल में देखते जाना देखते जाना पूरा इंड तक और प्यार से देखना अब नियम दिखा रहा हूँ मैं पहला नियम मैंने अभी कुछ बेसिक नालेज बता दिया है अज़ता नहीं है कि आपको कुछ नहीं आता आप बेसिक मैंने बता दिया पहला नियम कहता है यदि किसी संकेत की पुन्रा बित्ती होती है पुन्रा बित्ती मतलब रिपीट होता है बार बार तो यह जितनी बार आता है उसका मान उतनी ही बार जोड़ दिया जाता है उतारण के लिए अमज़ ना मेरे भाई कह hätte जिसकी भी संकेत की पुन्राबित्ती होती, मतलब रिपीट होता है उसकामान उतनी बार जोड़ दिया जाता है, कहने का यह इतातपर है जैसे यह आई है प आई है आई को मैंने कहा क्या वन के लिए लिखा जाता है भूला न इनका कहने का मतलब कि एक कमान इवान का वन था तो इस िए इसका मान फे जूड जाता है निक देल आई इसका मतलब है कि यह दो और सही बहुंक यह अग obtri know हो जाय तब मतलब तीन बार ऐसे यह जूड़ेगा तो चच्च लोग हमरे सोच लिये होंगे कि भाईया ठीक है अच्छा है गुरू अब जतना बार लिखना होगा उतना बारा यही लिख देंगे ना अच्छे जादा कुछ नहीं अब चार बार नहीं कर सकते हो इसे आप ऐसे यह जोड़के इसको चार लिख दो और कहें दो यहां ठीक है अच्छा नियम है यह गलत है यह गलत है आप को फिर का अभी तो आप बता रहे हो कि जितना बार रहेगा उतना बार जोड़ देंगे फिर का कारण यह है कि इनके ऊपर भी कोई नियम है जैसे होता नहीं है एक सिपाई आता है यूपी पुलिस के अगर बात करें कहता है जानता है कौन हूं मैं जानता है कुलिस में हूं जान उसके उपर दरोगा जी होते हैं उनकी दीच होड़ो हीज तुम्हारा करने कर दो घृत करें तो हूं के ऊपर कर लेकिन होता है इस enfin है तो निसंपिक होता है मां का उपधे सा हूब करना होता है नमज़ रहा हुना तो इनको repeat तो किया जा सकता है लेकिन किसी भी नमबर को यह जो डीजिट है जो भी आप देख रहा हो लेटर इनको तीन से ज़्यादा बार हम यूज नहीं कर सकते हैं यह भी एक नियम होता है तीन फे जादा बार नहीं उच्छ कर सकते हैं यानि तो यह चार बार रिपीट नहीं हो सकता है अभी इसके बारे में आगे आप पढ़ोगे इस नियम को आप आगे भी पढ़ोगे पढ़ते चलो तब तो पहला नियम आप समझ गए कि पहला नियम का मतलब यह है कि जतनी बार फो Shentza नियम और रिपीट होता है अचुदं को उसके मान को उतनी बार जोट दिया जाता है जैसे मनें इंडिखा दिया है को और दूसरा नियम देखिए इस्क्रीन देखिए ध्यान से दिखरा नीचे यह नियम सारा सीख गए ना रोमनंक सब बना लेंगे रोमनंक में अच्छी बात है अगर आप कोई अपना परफुनल जानकारी भी लिख के रखते हो तो हर कोई नहीं पढ़ पाएगा अगर आपको किसी का छुपा के रखना है अपनी वाली अपने वाले का मोबाइल नंबर कापी में पहले ही पेज पर लिख दो तुम रोमनंक में तो पापा मम्मी भाईया दीदी कोई देखे का समझे ना पाएगा का लिखा है क्या लिखोगे नाइन लिखना है तो आप लिखोगे आई एक्स लिखना है तो आप लिखोगे वी आई दी डी अम बी डबलू तो कोई समझे न पाएगा क्या लिखा है लेकिन अगर तो महीं लिख दिये 97 93 48 42 46 तो जाज जाएगी नंबर है मनीश बिल्कुल पढ़ रहे हैं कमेंट पहले कलास पढ़ लीजिए दूफ्रानियम कहता है किसी संकेत का तीन से अधिक बार पुन्रा बित्ति नहीं होती है अभी अभी जो बताया वही है कोई भी संकेत तीन से अधिक बार आप रिपीट नहीं कर सकते हो कि कैसे आई को हम तीन बार लिख सकते मैक्सिमम इसका मान तीन होगा लेकिन इसे हम चार बार नहीं लिख सकते हैं कि इस्क्रीन पर देखें लिखा है ना कि कि आगे देखिए कि पावन राज जीव हम बहुत अच्छे हैं बस आपी की कमी थी आरती महर्या जीरो का रोमनंक नहीं होता है जीरो का नहीं होता वन से शुरू होता है जैसे यह निचुरल नंबर पर ही लागू होता है यसे आप समझ लो यह पूर्ण संक्या पर नहीं जाता है ठीक है आगला देखिए कहारा संकेत वी एल और डी कि कभी भी पुर्णरावित्ती नहीं होती है तो यह जो तीन संकेत आप देख रहे होंना मैंडे टोटल आपको साथ बता हैं लेकिन यह तीन है ऐसे खतरनाग जो कभी रिपीट नहीं होते हैं यह यह तीन कभी रिपीट बात करें आपको पता है कि जो बी कमान पांच होता है ना होता न न युख लिखना न तो हम इसे डबल भी नहीं लिख सकते ये गलत है लेकिन राइर लेकिन लिखने के लिए सकते हैं हाँ लिख सकते हैं लेकिन हम 10 के लिए 2 भी नहीं लिख सकते हैं क्योंकि रोमा नंक में यह नियम होता है कि विल और डी को हम रिपीट नहीं कर सकते हैं एक से अधिक बार नहीं लिखेंगे यह नियम होता है इंतजार करिए अब इसे जी सब क्लियर हो जाएगा सब क्लियर हो जाएगा इस यह आपका अगला नियम था नेक्स्ट रूल पर आगे बढ़ते हैं ध्यान दीजिए भाई कलास को लाइक जरूर करिएगा अगर लाइक शेयर नहीं करोगे तो फिर मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा मजबूरी में मुझे बंद कर देना पड़ेगा बीच में ठीक है यूटूब नोटिफिकेशन नहीं देत करेंगे आप कमेंट करिएगा बस जब देखिए जरूरी नहीं कि आप राती में देखो कभी भी देखो आप अगला नियम हाँ इसमें एक उद्धान और आप समझ गए जैसे कही होते हैं तो इनके मतलब मान क्या होता है जानते हैं पचास हम् Bye इनन जाएं करिए 2700 के बताईए फिलाहाल हम आगे मात करेंगे बला के आप समझ गये की बीएल और डी इन तीनों की कभी भी पुन्रवित्ति पुलिटिकAY की अगला देखिए चोथा यदि छोटे मान वाला कोई संकेत एक बड़े मान वाला संकेत के पाई और जाता है तो बड़े मान में छोटे मान को जोड़ दिया जाता है फिर से समझना जैसे मैंने लिखा वी और आई समझना करा यदि छोटे मान वाला कोई संकेत बड़े मान वाले संकेत के लेप्ट साइड जाता है अब इनमें बड़ा मान किसका है इसका मान पांच है इसका मान वान है पोलो है कि नहीं है इसको मान 5 पांच है इसको मान वन है तो बड़े मानवाला कौन ऐओ एये क्या बड़े मानवाला है आई चोटЕ मानवाला है प्पिर से पड़िए करा है यह दि कोई बड़े मानवाला संकेत पर यह कोई you gonna कि फ़ hypertension मान वाले संकेत के बाइं और जाता है तो बड़े मान में छोटे मान को जोड़ दिया जाता है यानि इन दोनों को जोड़ दिया जाएगा तो इसका मान क्या जाएग अच्छे पुल मिलाके जो भी आई लिखा इसका रोमानंग क्या अच्छे है ये सही है गलत नहीं है ये सही है ये नियम होता है कि समझ में आया ना कि यह सिस्टे कमान कि यह क्या होता है यह यह संकित बड़े मान वाले संकित के बाइं होड़ जाए तो भईया यह यह दाया है यह यह है है कि तिस में लाइंच को थो बड़े माण में चोटे माण को जोड़ दिए बैंद तो एक किस के वाहीज तरफ है नहीं अ उसके दियक आप है कि नहीं ऐसे देखो ए इसे चुर जाये गा कि का मांशिका 2 यह जैगा 12 और को कोई सिंपल सा नियम नहीं है कोई मतलब का नहीं है वैसे आप जान रहे हैं सीधा-फिधा लेकिन फिर भी समझने के लिए समझने के लिए है ना आगे बढ़िए अगला नियम पर आईए अगला नियम देखिए द्यान से दिल से देखिए अब इल्कुल और कमेंट करते जाएए अभी सेक अफनेहा पूनम कनहिया मोहित तुधान्सु कमेंट सबका आरा जाग रहे हो सभी ना हाँ हाँ बोलते रोजा अगर ना है जो चोटे मानवाला संकेत बड़े मानवाले किसी संकेत के बाई और जाता है अभी तक देखो उल्टा था इसका अगरा यदि छोटे मानवाला कोई संकेत बड़े मानवाले संकेत के बाई और जाता है तो बड़े मान में से छोटे मान को घटा दिया जाता है य कि यह दि कोई छोटे मानवाला संकेत कि बड़े मानवाले संकेत के बाई और जाए बाई और यानि इसका मतलब यहां समझी न छोटे मानवाला जो संकेत है बड़े मानवाले संकेत के किधर है बाई और है यानि कहने का मतलब यह है यह बड़ा मान है इसका दाया इधर है इसका बाया किधर है इधर है तो बड़े मानवाला यह है इसके लेफ्ट साइड में आई है न इसका मान क्या आएगा इसके लिए बड़ा मान एक पांच है ना नच में छोटके वाले का मन घटा दिया जाएगा एक मैं एक फोर आएगा मैं हम यह कह सकते हैं सीधा सिधा सब्दों में इसका मान वह चार आएगा कि समझ में आ रहा कि की नहीं यह रोमन अंक कैसे लिखते हैं उसके बारे में हैं ठीक है रोमा नंक कैसे लिखेंगे उसके बारे में तो नियम क्या था कि यह आप समझ गये फच्वा नियम था न यह जदि कोई झोटे मान वाला संकेत किसी बड़े मान वाले संकेत के बाइं और जाता है तो बड़े मान में से चोटामान को गटा दिया जाता है यसे एक और देख लिजिए कि जो I x है, I x, I x इसका मान क्या है? 9 है, यान्वा नंक में हम I x को क्या लिखते हैं? रोमा नंक में हम 9 को I x लिखते हैं, बिलकुल, आप एक को पकड़ो, बड़े मानवाले को पकड़ो, अगर बड़े मान के दाहिनी तरफ कोई छुटका है, तो उसी में जूड़ जाता है और अगर वाई तरबत घंड जाता है इतना समझ गए कोई दिक्कत नहीं है यानि आपको अगर कहीं ऐसे लिखा गया है तो इसमें समझने में कोई जंजट नहीं होना चाहिए किसका क्या मान है हो हिसमें कितने ही सामिल एं भी अअ हैже तो आप लोग मुझे और बता फिर इसी तर्जपे और बताू एक और बताओं ये कजा है को सब्सक्राइस का मां बताई है जल्दी करिये क्या साही लिखा है वो 37 गुपता, पावन राज, अभिषेक, ठीक है, अफनेहा, प्रीती, मोहित रवन ठीक है, कोई दिख्कत नहीं, बहुत अच्छे यानि इसका मान 10 है, और यह इसके दाहनी तरफ है, इसलिए इसका मान 4 होगा, IV का उसमें जूड़ जाएगा, 4 होगा क्या होगा, 1 for 14, समझ मैं है, क्या होगा, 1 for 14, अच्छा एक और बता दो जैसे मैंने लिखा बहुत बड़ा नहीं पूछूंगा मैं यह क्या होगा, बहुत आफान है, एकदम छोटा है, यह क्या होगा, आप यह नियम समझ गए ना, इसके बारे में अभ्यास कराने का टाइम फिलहाल जाता है नहीं, अगर मैं बहुत अभ्यास कराओंगा, तो टाइम ओपर हो जाएगा, आप लोग समझ रहे हो की नहीं, ब्यातों को आप समझते चलो बस, मिस्टर रमन सुकला, अफनेहा तिवारी, नेहा यादो, ठीक है, अगला नियम देखिए, चोटे मानवाला कोई भी संकेत का, बड़े मानवाले संकेत के बाई और अर्थाद लिखते समय, इसकी पुन्रा इतनी नहीं होती, फिर से पढ़ियां, चोटे मानवाला किसी भी संकेत का, बड़े मानवाले संकेत के अगर बाई और लिखा जा रहा है, आर्थाद पहले लिखते समय इसकी पुन्रावित्थी नहीं होती है, यानि ऐसा आप नहीं लिख सकते हो, कुछ उदारण देखिए तो समझ में आयेगा यानि इन सभी दिये गए जो भी अक्षर है लेटर है बोलें इनकी रिपीट आप कर सकते हैं इनको लेकिन कुछ नियमों के अनुसार इन्हें आप रिपीट कर सकते हो बिना नियम के नहीं मनीश पांडे बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है लेकिन हम अगर नाम के चक्कर में पढ़ेंगे तो काम खराब हो जाएगा भाई यहां पर हम बात क्या कर रहे कि छोटे मानवाला किसी भी संकेत का बड़े मानवाले अप छोटा बड़ा मान तो आप समझे अतना देर से मैं यही वजाइए दे ले हैं रहा हुँ अधा गंटा से पहले लिख्क्राइस के इसकी पुर्म बिती नहीं होती यैसे एकजम्पल देखिये यक्स्षी यह और देख लो जैसे यह नहीं हो सकता दोनों गलत है कि यह बड़े मानवाला यह चोटे मानवाला रिपीट नहीं हो सकता बड़े और दूर से जैसे कहले बनकी आये हैं तक धाना मन्ताइब हैं तो किसी कॉर्वत्यों नहीं बैठे रहे हैं aiर् coinc. में देखए हो नहीं न या थक्षा एक जामपल समझ जाओगे आजकल प्रदान nu मंतरीजी और मुक्य मंतरी जी शाथ ही गूम रहें आपने देखा होगा कभी ऐसा नहीं होगा कहने का मतलब यह की इसकी क्या है भाहलक है इसके सामने यह किष्ट नहीं हो सकता है sound कि आधक यह यह नहीं हो सकता लेकिन ऐसा हो सकता ह्य क leos हो सकता है अभी आपने और लेखा और अग्जा हो गारा हुगा यह परदान मंत्री जी और मुख然 मंत्री जी गाड़ी में जा रहे तो मुख्य मंत्री पैदले यह उड़ उड़ essere उसके बारे में लोगों ने कुछ गलत बातें भी निकाली कुछ भी किया वो सब अलक बात है लेकिन एक एक्जामपल मैं आपको समझा रहा हूं यह यह सही ऐसा हो सकता है यानि बढ़े वाले मानाच के चोटा-वाला लेकिन इसके बाई्य तरफ पहली इले कि यह नियम है समझे गए नियम में अगर आप इसे समझे गए तो आप लाखो तक странकड़ो करोनों तक मान लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं समझ रहना वैसे लगता है मुझे गंटों की कलास हो गई लगबग गंटे ज्यादा हो गई तो बंद भी करना चाहिए लेकिन ये कलास में बहुत सचे दिल से पढ़ा रहा हूं आज तीन कलास हो गई अगर आपने सारी कलास देखा न गड़ी तुम्हें भाई 25 में 25 मिलेगा अगर किसी का 25 में 24 हो गया तो मुझे बताना अगर 25 में 24 हो गया तो बताना लेकिन हां पढ़ना पढ़ेगा कितना मैं पढ़ा रहा हूं इसमें से कहीं कुछ बाहर आएगा नहीं अगर सिलेबस के बाहर आया तो तुम लोग कंपले सब्सक्राइब कि यह पचास अजार और पचास लाक का जो पूछ रहें इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं बहुत आसान है अभी बताने लगेंगे जब रूल सारे जान जाओगे ना अपने कर ले जाओगे कोई दिक्कत नहीं कि सात्मा और आठमा नियम देखिए सात्मा और आठमा नियम देखिए क्या कहता है जान दीजिए बड़े मान पचास सव और ये एक हजार को जो पूछ रहें उनको मैं बता दूँ इनके आए एक फिक्स मान ओते है पिक्स बैलू होती है इक इनकी बैलू बदलती नहीं है जैसे आ कि लिख लिजी अभी मैं व्चीज लिखवाने भी लिखवा दूँगा बाद में फिल्हाल कि अभी लिखवा दूंगा आप लोग पहले ध्यान दीजिए लए इनलिखी लो जैसे 50 होते हैं इसको यह से लिखते हैं ठीक है 500 होता इसको डी से लिखते हैं पाल कि तो को सी से लिखते हैं एक हजार को किस से लिखते हैं यह इनके फिक्स मान होते हैं यह बदलते नहीं अब अभी अम यह सब बताएंगे लेकिन आप छट पताओं नी पहले हमारे साथ चलो तब नियम से अभी यह नियम जो बता दूँ तो इसको बताऊंगा वैसे कलास राद दस बज़े फे चलती है दस बज़े शुरू हो जाती है बंद होने का टाइम नहीं है यह आप लोगों के दिल और दिमाग के उपर है कितना बज़े बंद होती है अगला नियम देख लिजिए खतम हो जाए किरा की संकेतों B.E.L.O.R.D. को कभी बड़े मानवले संकेत के बाई और नहीं लिखा जाता है अर्थाद B.E.L.O.R.D. के मानों को कभी भी घटाया नहीं जाता है जो भी बताया वही सब है इसमें और कुछ नया नहीं जैसे मैंने बताया ना कि परदान मंत्री जी के सामने मुक्ह मंत्री जी कुर्सी पर नहीं बैठा रह सकते हैं और दरोगा जी के सामने जो गेट कीपर है या गार्ड है वो कुर्सी पर नहीं बैठा रहेगा कि दरोगा जी खड़े हैं वो कुर्सी बैठा सामने पुर्ण तैसे सल्यूट करेगा तो बस वैसे नियम है यह कि बी एल और डी को कभी बड़े मानवाले संकेत के पाइं और नहीं लिखा जाता है बस यह अभी अगला है बनेश जी पहले जो चल रहा है उसको चलने दीजिए फिर हम आपका डाउट किलियर करेंगे लेकिन कलास तो पूरा होने दीजिए पहले अगला नियम है अठमा स्क्रीन पर दिख रहा है कहरा संकेत आई को केवल पांच वी और यक्स में ही घटाया जा सकता है और यक्स को केवल यल और सी में ही घटाया सकता है ठीक वैसे ही ती को केवल यम और डी में घटाया जाता है समझ मैं राकि नहीं। यानि कहने का यह मतलब है कि I को किवल B और X में ही घटा जा सकता यानि कहीं भी I C या CI आपको लिखने को नहीं मिलेगा रोमा अंक में। घटाने का इनका ततपर यही है कि कभी भी C के साथ में आई का यूज नहीं करेंगे रोमा अंक लिखते हैं समय। और कभी भी ID या DI भी नहीं लिखेंगे नहीं। यानि कुल मिलाक इनका कहने का यह मतलब है कि जो I है इसका यूज सिर्फ और सिर्फ पी और यक्स के साथ करेंगे बस जैसे आपने देखा होगा अब बी के साथ इनका यूज करते हैं या साथ में करते नहीं नौ में करते हैं यह का यूज कर नहीं रहें नौ में यक्स के साथ में ना लेकिन आप कहीं यह नहीं देखोगे एक इसा कहीं नहीं होगा कि अब व्हेसे हैं जैसे आप समझेंद किसी गत्राइब किसी रिक्सा चलाने वाले के घर में नहीं होने वाली जल्दी केस में उजाद अलग बात अपने अपने लेबल के ना पुनी में रहें गें कि दिणी यह किथा बहुत छोटे बैलू वाला है अई भी बहुत छोटे मानवाला है लेकिन जो यम उसका मान även 1000 होता है जो ट्रह एज Häसका मान 500 होता है जो सी है उसका मान 100 होता है कि और येल-कमान पचास होता है तो यल और सी यानि पचास और सो को ही कठ्था मिले आ जा सकता है क्योंकि पचास और सो में समानता है ठीक है और यम कमान क्या होता है एक हजार होता है स्वारी मैंने सो बताया था क्या यम कमान 1000 होता है और D कमान 500 होता है तो 500 और 1000 में समानता है यानि यम और D को आपस में लिखा जा सकता है यम और D को आपस में ऐसे लिखा जा सकता है इससे कोई नमबर बन सकता है या फिर D और यम ऐसे लिखा जा सकता है लेकिन कहीं भी आप D और I नहीं लिखोगे, Y और I नहीं लिखोगे, I और Y नहीं लिखोगे समझ में आये ना, इसका यही नियम है अठवा इसके बारे में जब तक हम एक कलास में खूप सारे एकजामपल नहीं करवाएंगे तब तक यह समझ में नहीं आएगा अभी सिर्फ नियम पढ़ा रहे हैं आज क्योंकि नियम सार्ट कर्ट में पढ़ाना जरूरी है एक घंटा जादा हो गया, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा इनकी अभ्यास परस्न की कलास करवाएंगे उसी में यह सब कलियर होगा अच्छे से कुछ एक्जामपल है, इस स्क्रीन पर इसे देख लीजिए इतका इस स्क्रीन साथ ले लीजिए, कुछ उधारण है ठीक है, बाकी कलियर के लिए हम एक और कलाफ लेंगे इसके संबंद में तो आपको ज़्यादा कलियर होगा 499 का नहीं होता है भाई जी, नहीं नहीं, अभिशेख जी ऐसा नहीं है सब का होता है, कोई भी नंबर को आप रोमन अंक में लिख सकते हो पताएंगे सब बताएंगे, थोड़ा सबर करो पहले सारा नियम तो सीखो इसका Screenen Rate ले लिजिए इसमें आपको बहुत सारे सवालों का जबाब मिल जाएगा देख लिजिए इसtyम ने यहाँ तक हमने कहाan तक discuss किया था इसके पहले इसके पहले अभी अभी हम लोगों ने डिसकस किया कि इन नंबर तो आपके लिए अच्छा रहेगा अब हम पहले आपको एक से सो तक रोमा नंक दिखाएंगे पिर आगे बाद करेंगे आप कहां पी किताब लेके बैठिए और वैसे स्क्रीन साथ ले लिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा ठीक है इस स्क्रीन पर मैं आपको बहुत जल्दी दिखा रहा हूँ रोमा नंक अभी तैयार हो न तो रोमा नंक आप देख लिजिए इस स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी थोड़ा सा कुछ सिकंड रुखिए दिखा रहा हूँ भई बस कुछी सिकंड में ये देखिए ये रोमानंख हैं ठीक है भाई दिख रहा ना बाबू आप सभी को देखिए ये एक से ले करके 10 तक के रोमानंख हैं क्या आप सभी को क्लियर दिख रहे हैं इनको मैं समझाओंगा थोड़ा थोड़ा पर लिखना बताऊंगा चलिए तो इन नियम के बारे में आप समझ गए जलती स्क्रीन साट ले लिजिए जो ना लिखना जाएं वो स्क्रीन साट ले लें बाद में लिख लेंगे कभी भी एक से सो तक रोमानंख कैसे लिखते हैं हम सब दिखा देंगे आपको और जरूरी भी है अगर आप परिच्छा दोगे डियलेट का तो बहुत जरूरी है आगे बढ़ें तो अधिक है देखिए अधियों जो रोमानंख होता है इसमें एक से लेकर के दस तक सब अलग अलग होता है मतलब कोई भी दो एक जैसा नहीं होता है अधिक है अगर काम की चीज नहीं है तो जाके पढ़ लीजिए यहां पर टाइम बेस्ट मत करिए चलिए एक से लेकर के दस तक क्या है सब अलग अलग है आपको इस्क्रीन दिख रही है कि वन के लिए क्या आई उच करते हैं आई मतलब अरे आई पार इंडिया ह Nikos के लिए डबल लाई तीन के लिए तिरपल लाई चार के लिए अज है पांच के लिए वह एकली सथ के लिए आट के लिए नवदा स्क्रीनаров देख लेजिए समझाने वाली बात में वाथ में बता रहा हूं समझिए जो समझाना हम में 11 से लेकर के 20 तक अगर हम चले नेक्स स्लाइड दिखाईए भई 11 से लेके 20 तक अब इनको देखिए थोड़ा समझिए साथियों जैसे अगर हम बात करें 11 की 11, 11, 11 आपको पता है कि इनको हम लिख सकते हैं 10, 10, 10, 1 बोलिये ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं तो मेरे भाई 10 के लिए हम यक्स का यूज करेंगे और आई के लिए 1 के लिए आई 11 को जो रोमा नंक में लिखते हैं वो क्या लिखते हैं X, I ठीक है? समझ रहो ना और 1, 2, 12 12 के लिए क्या करेंगे? इसको हम लिखेंगे 1, 0, 10 और प्लस 2 10 के लिए यक्स का यूज करेंगे 2 के लिए डबल आई क्योंकि 1 से लेकर 10 सा कभी मैं आपको दिखाया था दिखाया था ना ऐसे ऐसे आप क्या करेंगे? इनको बढ़ाते जाएंगे, आगे बढ़ाते जाएंगे और हो जाएगा ठीक है? हाँ, दीपक अरे वो कलाश डिसकनेक्ट हो गया दुबारा भेजाओं उसी को आठ सब में सब में बेज दीजिए हर जगा जो अभी नया भेजाओं टेली गराम में उसी को बेजना है चलिए ठीक है, दन तो अभी वो लोग भी आ जाएंगे तो ऐसे इस तरह से आप क्या करेंगे? 13, 14, 15 इसक्रिन पर दिखराना आपको यानि आपको क्या करना है भई? 13 के लिए आप 10 धन 3 में तोड़ोगे 14 के लिए 10 धन 4 में तोड़ोगे 15 के लिए 10 धन 5 में तोड़ोगे मतलब मतलब यह समझे यहां जैसे पंद्रा करो मनंक लिखना है तो दस करो मनंक जो होता वो लिखेंगे याक्स और पांच करो मनंक जो होता याइन यह 15 हो गया कि इस्क्रीन पर दिखे हो आपको अि है तो दिख रहा है न तो 20 तक ऐसे बना लेंगे की नहीं बना लेंगे ना ठीक है आगे देखिए अब बात करते हैं 21 से लेकर 30 तक सभी बना लेंगे ना ठीक है आगे देखिए ज्यान दीजिए का बहुत ही दिल लगा के देखिए एक दम दिमाग से तो आफ क्वाल्टी चेंज कर लीजिए थोड़ा सा अगर आपका इंटर्णेट जहीं नहीं है तो प्रसक्राइब अच्छा हो जाए छलने डीये याद करने वाली चीज नहीं है इसके बाद जब इसको आप बना लेंगे नहीं तो बड़ी-बड़ी संख्याओं को बना लेंगे एक बात और याद रखना रोमा नंक में संख्याओं सीमित होती है आप अनंतक नहीं लिख सकते हो क्योंकि इसमें 0 नहीं होता सबसे बड़ी कम पल नहीं तो 21 से लेकर 30 तक भाई देखो समझो 21 को हम लिख सकता हूं क्या 20 प्लस वन और 20 का जो रोमा नंक है वो क्या आए बाबू मैंने अभी अभी दिखाया था जैस्ट इधर देख लो इस स्क्रीन पर फिर से कनेक्ट हुआ ना कहते हैं अंधर एक लाठी एक बार है र ठीक है देखो समझो 20 का रोमा नंक में क्या करते हैं भाई बाबू डबल एक्स होता है और वन के लिए आई उज़ करते हैं यानि हम कह सकते हैं कि 21 का रोमा नंक डबल एक्स और आई होगा इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न इसी तरह से साथी 22 को क्या करेंगे हम लिखेंगे 20 प्लस 2 20 को रोमा नंक में डबल एक्स से दिखाते हैं और 2 को रोमा नंक में डबल आई से इसलिए डबल एक्स और डबल आई इसी तरह से आप सारा बना डालोगे सब कहा तक 29 तक ठीक चुल्बुल समझ में आ राके नहीं आरा थोड़ा बहुत न अरे इतना उतना भी आ जाएगा न सब इकत नहीं होगी चलिए हाजमोला हाजम सब चाहे जब यह हाजमोला ही है देखते जाओ बस इसी तरह से साथियों 31 से लेकर 40 तक भी होता है 31 से लेकर 40 तक होता है देखिए यह 29 तक जायेगा ना तो 29 में 20 प्लस 9 होता है 20 के लिए double x और 9 के लिए i और x मैंने आपको बहुत तहले बताया है लेकिन जो 30 होता है ना इसके लिए 3 बार x का यूज करते हैं क्योंकि 1 x का मतलब 10 होता है तो 3 बार x मतलब 30 प्रियंका कुमारी इंटरनेट बार बार disconnect हो रहा है आप लोग जाना नहीं कहीं ठीक है आप बिल्कुल कहीं नहीं जाएगा अब यह हटने वाला नहीं है internet disconnect हो रहा है कुछ शीकेंड के लिए buffering होगा आप लोग भागना नहीं आप हमें कोई option खोजना पड़ेगा अलग सेन के लिए इस बात को याद रखना आप लोग जो भी हमारे लाखों दर्सक देखेंगे कभी भी एडल का ब्राडबेंड मत लगाना मैंने 12000 रुपया फंसा के इसमें परेशान हुँ है एक साल का अनुवल रिचार्ज किया हूँ 100 Mbps की स्पीड है देता नहीं यह दस हो नहीं रेगुलर नहीं देता है आप लोग याद रखना अगर कोई बिजनेस प्लान बना रहा है आपके रिलेटीमित बता देना कि अब ही नहीं उच करना चलो यह तो 3034 35 अब समझ यह 31 को हम लिख सकते हैं साथियों 30 धन एक 32 को लिख सकते हैं 30 धन 2 और 30 के लिए हम तीन बार एक्स का यूच कर सकते हैं कि इतनी बार तीन बार X का यूच कर सकते हैं और 1 के लिए 1 आई ठीक है और 30 के लिए हम फिर से 3 बार X और 2 के लिए डबल आई ऐसे आप पूरा बना लाओगे कि नहीं पूरा बन जाएगा ना 49 तक आप बना लोगे ना बताओ हां बन जाएगा ना भया बन जाएगा ना जिक है ओके डन जलिए बना लीजिए बताइए आप मुझे जल्दी से आप लोग चलो 33 का क्या होगा जबाब दीजिए प्रियंका कुमारी बताइए मैं सामने साथ जाता हूं देखिए भारती अफनेहा मुझे बताओ फटाफट 33 का क्या होगा सिर्फ हां हां ना करो बोलो और काम भी करो सिर्फ हां हां नहीं सबसे पहला जबाब आया है इसमें असनेहा का बहुत अच्छे अपनेहा अभी से एक क्रिफना जुल्बुले अंस और कोई निवन भारती कभी आ गया एक किसी से कम थोड़ी है क्या समझ रखता है तुम लोगों ने अपने आपको चलो क्या ही भर दूं यह तो खुली नही इसको बड़ी हो जाने दो ठीक है भाई चलो अगला बताओ नेक्स्ट आप लोग दूसरे का जबाब दोगे तो दो लिक्के ठीक है कुछ नया अलग तरीके से 34 का क्या होगा थोड़ा अलग तरीके से बताना ब्रेकट में करके या कुछ भी जिससे लगे कि अगले का है 34 का भाई सबसे पहला जबाब चुलबुले का आया है अब इनको मैं चुलबुले नहीं बोलूँगा अंस बोलूँगा उनली बस चुलबुले वाज से आपका नाम कुछ और होगा ना बिल्कुल बहुत अच्छा पढ़ाते हैं लेकिन आप लोग बहुत अच्छा पढ़ते हो इसके लिए आपको भी धन्यवाद ठीक है ऐसे कर लोगे ना सभी कर लोगे ना उन्तालिस तक लेकिन भाई थोड़ा ब्रेक में आगे ब्रेकर भी है यह चालिस चालिस पर आपको थोड़ा इस्टाफ होना है यहीं पर आपको थोड़ा इस्टाफ होना है हां इस चालिस पर बढ़ाएगा इस पर आपको थोड़ा से समझना होगा मैंने जैसे कि आपको कल रूल बताया था चुलबुलेंस बेटे का नाम है इनका नाम रैस्मी है देखो मैंने कहा ना कि इसमें बच्चे नहीं बलकि बच्चे वाले होते हैं कलास में तो कभी लोग मेरा मजाग भी बनाते हैं कि आप ऐसा काय बोलते हो हम लोग कि तो सदिय नहीं हुई बच्चे वाले कब हो गए ल मैं आपको बताया था था अगर कल आपने पढ़ा हो गाँ ना मैंने जह को क्या बताया था मैंने यह कहा था कि 50 का मुत है हो पैंटनेप्पऴ कर्फरिंग करेगा दे चारमन मानलो लोGHT थो जाना नहीं थोड़ा बफरिंग करता है ठीक है आप समझ यह यहां पर अच्छा यल होता है बहुत अच्छे बेरी गुड आप लोग एक्टिव होना ठीक है बिलकुल अच्छे यह सी का जो है 100 का होता है यह होता है देखो मैं सोच रहा था कि आप लोगों को दिमाग काम कर र आहिए ना जैसे बच्पन में होता था ना कि इंडिया उड मैना उड बीच में बॉल दिया भाई सूड गाय उड़ तो दुईलपड़ पड़ता था कुछ लोग तो आई से भी पड़ते हैं जैसे मैं उनको बोला है जो है बोलेंगे आउं वही है जो बोल रहे हो वही सही ह बाकी कुछ नहीं जैसे हमारे कुछ राजनीति के सपोर्टर होते हैं उनके नेता उनके मंतरी जो करें वही सही है बाकी कुछ सब गलत है तो भाई अपना दिमाग भी परियोग करना चाहिए आप सही बोल रहे हैं बिल्कुल कि इतका यल होता है न तो 40 का लिखने के लिए क XL लिखते हैं XL क्यूं लिखते हैं XL कैसे लिखते हैं बताइए मालूम है मैंने कल आपको रूल बताया था अगर मैं दिखाओं तो अभी थोड़ा मुझे आगे पीछे खिसकाना पड़ेगा यह बताया था कि अगर यल के कि इसले अगतर मैं अगरे से खड़ा हो जाओं तो क्या अलगा क्रीखत रहे हैं यह एसे खड़ा हूं दिखो यह निल के 25 तरफ अगर यक्षव है इसका मतलब यर्वासे यक्षवाला मान घट जीने बिल्कूल सई नियना मान 50 होता है और यह बाहिं तरफ है इसका मान घड़ जाएगा मतलब पचास माइनस दस और इस तरह से यक से आल कमान चालिस होता है आया समझ में जो पिछली कलाफ नहीं देखा है मतलब तीफरी कलास आज यह चौथी कलास है वो तो एक इसमें का पार्ट कट गया था अलग है लेकिन वो भी इसी का भाग है तो जो तीसरी लाइब नहीं देखा था उसी संब्सक्क्राइब करने तो यह तो यहाँ तक तो होगी कहानी आगे बढ़ते हैं फिर जैसे जैसे मिलेगा वैसे उसे बताते जाएंगे अगला देखिए 41 से लेके 5050 तक इस्क्रीन पर दीख रहा है क्यों भाईया दीख रहा है कि नहीं दिखाना सबको समझिए इसमें क्या कहानी है इसमें कुछ नहीं करना ज्यादा हमें पकड़ना है पचास वाला मन चलो मुझे सभी पचास का मान क्या होगा देखिए बार बार डिसकनेक्ट हो जा रहा है पचास का क्या होगा पचास का यल होगा आप समझना आगे पड़ा सा जूम करें लेकिन फिर एक बार में दिखाने पाएंगे पूरा इला भाई जूम कर दिये चला एक बार में नहीं दिखा पाएंगे फिर 45 तक दिखाएंगे बस चलो अब अच्छा है खुश ना चलिए बताईएगा बिल्कुल आप बिल्कुल टेंसन मत लीजिएगा बस बोलिए गाई किदम दिल से चलिए ठीक है तो आपको मैंने बताया कि 40 का क्या है 40 का है यक्स यल एक्स यल क्यों है क्योंकि यल का बेलू 50 होता है मान और एक्स का 10 होता है अगर यल के दाहिनी तरफ कल मैंने बताया था क्या बताया था दाहिन अबाया मैंने यह बताया था कि अगर बड़े मानवाला सिंबल बड़े मानवाला सिंबल ठोटे मानवाले के दाहिनी तरफ है तो बड़े वाले सिंबल के मान से जो पाई तरफ छोटका हुआ बिठा है उसको घटा दिया जाता है यानि बड़ा मानवाला यल है चोटा मानवाला यह है तो यह इसके बाई तरफ है चाहे तो हम बोलें कि यल एक्स के दाई तरफ है चाहे तो हम ऐसे बोलें कि यल जो है एक्स के क्या है जाहे हम ऐसे बोलें यक्स्तितिति में घटा दिये जाता है अब उसको करिए किनारे आगे कहानी समजिए 41 का क्या होगा भाई आपको 40 का याद हो जाए बस आगे बढ़ाते जाओ खटा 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 बढ़ाते जाओ 40 का क्या होगा 40 दने का 40 का एक्सियल और एक के लिए आई इपी तरह 42 का क्या होगा 40 दन दो तो आपको यादी हो गया दो के लिए डबल आई ऐसे करते जाओ करते जाओ कहां तक कि सबको मालूम है एक से नहों तक का तो भीया 41 हैसे कर लो 42 43 ऐसे कर डालो सब रेस्मी समझ में आ रहा है अस्वनी कुमार सजातिय भी जातिय देखो भाईया बाबू से देखते जाओ सब पढ़ाएंगे लेकिन सबर रखना पड़ेगा कहते हैं सबर करो सबर कफल मीठा होता है चलिए इस तरह से आप करते जाएंगे इसको कहां तक तक और फिर फाइब जीरो फिप्टी तक इसमें थोड़ा उल्टा भी पढ़ना पढ़ता है अभी हम पढ़ रहें तो भाई समझते चलो चालिस धन नोई इसे लिख सकते हैं और चालिस का एक्स यल होता है क्यों सही है ना पचास के लिए यह लिज्च करते हैं बस सिंगल पचास तक हो गया डण आगे बढ़िए अ पिप्टी वन से देखिए फिप्टी वन से देखिए इसको भी कर लेंगे की नहीं देखिए आपको मेन मेन पकड़ना पस मुख्य मुख्य पकड़ना एंक कौन आपको टन का पता होना चाहिए 20 का पता होना चुप्रक्षाइए 30 का होना चाहिए 2045 10 एंप 5 ऎमности का 60 मतलब 40 के आप सकते जाए बना से ना बन जाएका कि नहीं कि बैफि लिए इसक्रीन पर बना लेंगे हां कि हंड्रेट क में दिखाऊंगा किसी को आ रहा हो या न आ रहा हो मैं दिखाऊंगा और किसी को ठीक है और ज्यादा टाइम नहीं लगेगा मैं हटा राऊं टेंशन मतले ना बिल्कुल अगर मना कर दो तो मैं दिखाऊं भी ना कि आपकी आग्यां सार आखों पर है चलिए कि यह रिवीजन कलास है रोमा नंक के लिए कांटी नहीं है न चले आगे ठीक है तो पचास पचपन से साठ तक देख लीजिए देखे साथियों पचास का होता यल और पचास में अगर पांच जोड़ेंगे तो पचपन हो जाता है तो पचास का यल और पांच के लिए भी इफलिया हो गया पचपन अगला देखिए 61 से 65 तक देखिए अब यहां एक चीज समझना मेरे साथ ही आपको साठ का समझना होगा पहले पहले साठ का समझना होगा देखिए साठ का क्या होता है मालूमें आपको एल एक्स होता है क्या होता है एल एक्स क्योंकि यल का मान पचास होता है और यक्स का मान दस होता है अगर यल के साहिनी तरफ है यक्स तो यल के मान में यक्स का मान जुड़ जाता है अगर बाई तरफ है तो घड़ जाता है यानि अगर यह ऐसे लिखा है है दोनों वही किवल अल्टी पल्टी है बस अगर बड़ी मान वाले जो चिन है बड़ा मान वाला चिन का मतलब यल कि उसके बाहीत तरफ यानि लेफ्ट साइड कोई सिंबल है तो उसका मान घड़ जाता है जैसे बड़ा मानवाला यल है यल कबलु 50 होता है इसके लेफ्ट साइड एक से एकस कमान 10 है तो यह घड़ जाता है यानि फाइनल में यह किसका है खार संधल जैए यति याध रखना डाहिना बाया कुछ लोगूं को नहीं समझ में आ रहा है में थोड़ा दिमाग कपरियोग करना पड़ेगा फिर से सोचना पड़ेगा हम लोग बच्पन में यहीं सीखते थे दाया बाया नहीं समझ में आता था मम्मी लोग बताती थी जिससे खाना खाते हूं दहीना है अजिए से साउंच जाते हो बाहीन बाया है लेकिन अब उल्टा करता हो तो इसके लिए तो दाया बाया उल्टा हो जाएगा तो अब कोई सलूसन हमारे पास नहीं है दाया बाया समझने का आप इतना अगर दाहीन बायाँ आप जानते हो पहले हम लोग के बच्पन में लेड से खेत जोड़ा जोता जाता थो लोग जान जाते थे कौन को अ भाय है अ है पहुत बड़ा फारक पड़ता है जो बैच यादा चलता है ना हर में ऐसे से मज़े मजशे ऐसे है で conflicts आपको यहां भी समझना पड़ेगा लेप्ट राइट है कि यलके तरप एक्स है तो मानी जूड जैगा कुछ बीह जूड जाएगा यहाँ देखो अगर कि क्याि है अगर ऐसे है तो अगर हो सकता है कि आरे चचा और किया होटांट बी ही सोता है कि पताया है थाना कि हो आपके हुआ यह अश्पान कर؟ 10 ոे पैर Bij तालीस करते हो क्या होता है तो जे प्येक्सल करें अब है यह अयह की हर किसी में ल्अगी होता है 50 यह सुरू है नहीं बजा कमान 50 होता है तो 50 पर काम करहें दो कि दाने है आगे चलें हम लोग चल रहे थे क्या साथ के ऊपर आप समझ गए अगर आपको साथ का समझ में आ गया तो इस तरह से आप सारे निकाल ले जाएंगे ठीक है मुझे आप लोग 65 का बताओ जल्दी से मनें हटा दिया है नकल नहीं करना चलो कि जल्दी से बताइए 65 और 66 का क्या होगा कि रैस्मी जी बताइए जल्दी बताइए क्या होगा फटापट बताते जाएए कि हो गया गड़बड देखो भाई कहीं जाना नहीं मारा सिस्टम कभी-कभी गड़बडा जा रहा है ठीक है आगे आगे नहीं चलिए इसका सबसे पहला जबाब रैस्मी का आया है और अस्वनी का भी आया है अपने हाँ अब इस एक ठीक है बहुत अच्छे तो देखिए साथियों 65 का क्या होगा बहुत आसान है 65 65 का क्या होगा इजी है जैसे जो साथ का है उसी में पांच वाला जोड़ देंगे जैसे साथ का क्या है 65 को साथ दन पांच लिख सकते हैं और साथ का या लेक्स होता है ना तो वी इसके लिए कर देंगे यही तो होगा लेक्स भी ना कि यूँ भाई सही जा रहा है ना अगया तो गया 60 का क्या होगा ताट धन छे ताट का होगा या लैक्स और छे का होगा भी या यह होगा साथ तो चलिए जल्दी जल्दी दिखा देते हैं आगे 70 तक देख लीजिए जिकरा ना क्लियर एकदम कोई दिक्कत नहीं ना किसी को और जल्दी इसका स्क्रीन साथ लीजिए मैं आगे बढ़ता हूँ देखिए यहाँ पर समझ के चलना 70 में देखिए साथियों अब 70 वाला तो साथ धन दस बराबर सत्तर यानी यल एक्स और एक्स ऐसा होगा ठीक है ओके कोई दिक्कत इसमें नहीं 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 थीक है ओके डन बहुत अच्छे चलिए हो गया ना आगे बढ़ें कि इसी तरह से साथियों 71 का हो जाएगा जैसे 70 का आपने देखा उसी तरह से 71 का हो जाएगा आपको मालूम है 77 तक दीख रहा ना लिख लीजिए इसको भी बता देता हूं कि 70 के लिए आपको पता है कि एल एक्स एक्स होता है अरे उदर मत रखा करो यार हील जाता है तो गड़ा जाता है अब मैं क्यूं फालतू लिखवा हूं सब करिया असी तक करिए असी तक करिए फटा फट अस्वनी ठीक है बहुत अच्छे इंटरनेट बहुत गंदा चल रहा है लेकिन मैं इनको क्या करूं मैं खुद बेवकूप हूं मैंने इसका एक साल का रिचार्ज करा के बड़ी गलती किया बहुत बहुत बारी गलती किया एक साल का रिचार्ज दुबारा मैं जिंदगी में भूल नहीं करने वाला हूं अब तो मैंने 10-15,000 फसाई दिया इसमें यह भी गया इतना गंदा इंटरनेट चलता है कि यह कलास तक नहीं दे पाता है और आगे बाद क्याता है चलो अगला देखिए 80 से 85 तक देखिए देखिए 80 का क्या होता है यल यक्स यक्स तीन बार आप साथियों यहाँ पर एक चीज समझने वाली है पाभूर समझना कुछ लोग सोचेंगे कि जब 80 का यल यक्स यक्स तीन बार होता है तो 90 का यल यक्स यक्स चार बार हो जाएगा क्या ऐसा होगा क्या कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा 81 से 85 तक आपने देख लिया नहीं देखा है तो वीडियो थोड़ा पीछे करके देखें अब हम 90 तक दिखा देते हैं चलो 86 से 90 तक देखो एक्चुली ऐसा क्यों नहीं होगा आप जानते हो कि नहीं भाई यहाँ समझना 80 का जब ऐसा ऐसा हो सकता है इसका मतलब क्या है कि 50 इसका मान है और इसका मान 30 है इसलिए आफ़ी हो गया लेकिन 90 का यल यक्स यक्स ऐसा क्यों नहीं होगा ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि किसी भी सिंबल को तीन से अधिक बार यूज नहीं कर सकते हैं मैंने पढ़ाया रूल में कि किसी भी सिम्बल को तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जाफकता है इनकी किस्मते खराब थी जब इनकी बार यह तो गड़ा गई है ठीक है कि 100 कसी होता है और मनें बताया है कि अगर बड़े मान्वाला लेटर एक सब्सक्रीं इस्में यहनई मारि दिमाग तो लगाना पड़ेगा इसमें यह थोड़ा कठीन है सामान मैं प्रैसमी आरा समझ में अब इस समझ में आ रहा है आपको समझ में आ रहा है नामें लगता है कि लगाया ही नहीं रहे है आफ अलोग मैं बता दू हंडर क Trustees होता बाकी कुछ नहीं है इसकी आगे बना लेना कहला है कि एक तो इस तरह से आपने 40 Tech помог देख लिये हैं सहता के 100 अंक किसी का कोई doubt है तो comment करिए किसी का कोई doubt है तो comment करिए जल्दी से बताइए यह यही था रूल यह पाचमा rule था दाहिना बायां तरफ वाला यह रूल देख लिजिए कोई डबल नहीं है अब इसे एक हो जाएगा ना कनया जी हो जाएगा ना देखिए मुझे लग रहा है कि घंटे भर की कलास हो गई एक कलास 16 मिनिट की इसमें अलग हो गई है जो पहले चली थी वो कलास नमबर 4 हो जाएगी क्योंकि इसे हम पांच नमबर कलास तो नहीं करेंगे चार हो जाएगी यह भी चौथी कलास है वो भी चौथी कलास है क्योंकि वह अलग से डिस्कनेक्ट हो गई तो उसको भी हमें एक में करना पड़ेगा अब इसे डियलेट के लिए साइंस नहीं होगी अभी फिलहाल माफी चाहते हैं अभी टीचर की व्यवस्ता नहीं है मुझे लगता है कि आज आपका यह रोमा नंक वाला खतम हो रहा लेकिन हाँ थोड़ा इंपॉर्टेंट और देख लीजिए लिख लीजिए 100 से बड़ा अगर होता है तो उनको कैसे लिखते हैं लिखिए 100 200 300 400 500 600 700 इनको रोमा नंक कैसे लिखते हैं कुछ लोग पूछते हैं तो भैखिया 100 को सी से लिखते हैं बाअबू इसको ॉद्ल सीसको तिरपल सी लेकिन यद्रहें 400 को चारभार नहीं लिखेंगे नहीं सत्यानाज होजाबा जाये जोड़बणा जाएगा क्योंकि तीन से अधिक बार ही उसे नहीं कर सते हैं तो इसको हम क्या लिखेंगे dc ठीक है क्या लिखेंगे cd 500 कमांड d होता है यह दाहिना बाया नियम के हिसाब से होगा इसका मान ऐसे होता है 500-100 इसलिए cd होता है कि इसी का जश्ट उल्टा यह होगा 300 के लिए dc होगा ठीक है इसका क्या होगा dcc होगा ऐसे 800 हो जाएगा 900 हो जाएगा dcc लेकिन 900 के लिए d के बाद चार बार c नहीं होगा इसका cm होगा मुख्यमंतरी ऐसा इसलिए होगा क्योंकि एम कमान 1000 होता एक हजार से 100 गड़ जाएगा एक हजार का कैप्टल यम सबका यमी होता है मतलब स्वरी कैप्टल में ही सबका होता है इस बात को याद रखना सब कमान कैप्टल में ही होता है किसी का इसमाल में नहीं होता है वह ऐसे 1100 का करना है तो क्या होगा याम होगा याम का मतलब 1.000 13 का मतलब इसमें से घड़ जाएगगा यानी 1000- इसका हंड्रेड दन इसी तरह से आगे बढ़ेंगे पंद्रासो का मान लो तो भाई पंद्रासो का क्या होगा है अंड्रेड मतलब हुं एक हजार का मतलब यम और पांचो का मतलब डी यानि यम डी पुर मिला के इसका ये मतलब है एक हजार धन पांचो इसी तरह से साथी मेरे 2000 में आगे बढ़ेंगे 1000 कमान यम होता है तो 2000 कमान कैपिल यम इसमें यम पी यम अल्ले सब आजाएंगे चलो है यह हड़ा भई हड़ा रास्ते से हड़ा पाचीस सो का क्या होगा यम यम डी इसी तरह से 3000 का क्या होगा यम तीन बार है रुक के ऐसे एक कि पbucks से इस में अगर लिखने की बात करें तो सबसे बड़ी रो मांग यह होती यह 309-BC इस सेई बड़ी सिक्वेंस अंडिक सकते हैं वालग बात है लेकिन सटिक्वेंस वालाहम इसके आगे कुछी नहीं लिख सकते हैं कि इतका हो जाता है 3000 के लिए तीन बार यह उस और 900 के लिए क्या होता है पता है आप milligram है कि दिर्पल सी इंए अचा लिए दी दी सी अहां बहुत बढ़ा हो जाता यह अर आगे यल तीन बार एक्स वी तीन बार आई पता नहीं सही हो गलत वाज गैने यह बहुत बड़ा होता है यह इसमें कुछ गलत मुंझे लग रहा है कि लिखे लिजिए फिलाल जो भी है 1100 गलत है कोई बोलाए 1100 गलत है 1100 का हो जाएक connects तो मैंने क्या लिखा अमसी लिखा ग Фुन गलत नहीं है ऊहां यह गलत लिखा है स्वरी यह यह से रख्याग है यह सघ्य लिखाय गलत नहीं तो समझ गेना आप लोग यह मुझे कुछ गणबर लगरा इसको मत लिखो आप लोग जो हम आगे बढ़ेंगे पढ़ाएंगे तब ही लिख्वाएंगे इसको ठीक है इसके अलामा कुछ इसमें important fact और भी मैं दिखाना चाहता हूं थोड़ा सबर बनाये रखना इस screen पर दिखा दे रहा हूं थोड़ा रुकना थोड़ा इस screen पर दिखा रहा हूं रुख जाओ भाई थोड़ा सा पस कुछ है थोड़े से एकदम छोटे छोटे से हैं यह जल्दे बदल जायार भतनी लगा भी एक नहीं लगा है कुछ है sequence वाले जिनको मैं लिख रहा हूं कि दिखाना चाहता हूं आप लोग समझ गए ना मुझे लग रहा है नहीं मिलेंगे जाने दो अटाओ कोई मतलब नहीं है जैसे इस से ज़्यादा कहीं काम नहीं लगेगा डियलेड में इतना सब आएगा भी नहीं मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया इसमें इतना कुछ नहीं आएगा इतना बिल्कुल नहीं आएगा ठीक है तो उमीद है कि आप लोग समझगे होंगे इस तरह के और भी रोमनंक बना लेंगे इसमें मैंने बीटी सी का चार गुना ज्यादा पढ़ा दिया है अब आप अचतर नहीं करेंगा आपके नालेज होना चाहीए देश के लिह अच्छा होगा है पर लोग बहुत ही तरीकि इसे बचा हुआ ना उसे चार्ट डालो इसे तो इसमें क्या करना है रोमन अंक में नंबर को कैसे लिखेंगे इनके जादा प्र जादा अभ्यास करने है आप मुझे एक उदाहरण बताएए चोटा सा है नन्ना बरका जैसे 41 है तो इसको रोमा नंक में कैसे लिखेंगे बताइए और ये कलास सिर्फ DLA वालों के लिए नहीं है किसी के लिए भी सब के लिए important है याद रखना ठीक है हर किसी के लिए है ये तो मैं आपको एक से लेकर सो तक पहले रोमा नंक की स्क्रिन पर दिखा दूँगा कुछ कुछ सिकेंड के लिए और फिर हम आपको ये भी बताएंगे कि आप 500 को रोमा नंक में कैसे लिखेंगे आप 1000 को रोमा नंक में कैसे लिखेंगे संख्यापधती में कुल दासंग होते हैं रोमन संख्यापधती है इसमें कुलब साथ सींबल होते हैं चंकेत संक्या भूलते हैं तो समझ में आ रहा है ना तो एक से लेकर 10 तक आप स्क्रीन पर देखिए तिक रहना आप सबको एक से लेकर 10 तक तो आसान है ठीक है इसमें कुल कितने सिंबल होते हैं आपको पता है रोमनंक में वही सबसे पहले तो वह निज होता है यह सड़ी आई एक सी उज होता है एक मिनट मैं आपको कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट देने वाला हूं थ्वड़ा सा रुकना मैंने लिख के कहीं रखा हुआ है क्योंकि हार्चीज याद नहीं रहता है देखो आई यक्स दी एम यह चार हो गए इसके आलामा और भी कुछ होते हैं कौन कौन से एक तो वी होता है एक डी होता है एक दिया और कौन होता है याद यह होता है ना ठीक है ड़न समझ गए ना आप लोग तो यह कितने हो गए टोटल साथ हो गए ना एक दो यह तीन चार पांच है साथ इसमें एक इंपॉर्टन फैक्ट मैं आपको देने वाला हूं पूरे कलास का सारांस यह है इसमें कि इसमें सिर्फ चार की रिवीजन यानि पुन्रावित्ति हो सकती ह है और बाकी के तीन की नहीं होती है ठीक है आप सोच रहे होंगे मैं क्या कर रहा हूं तो मैं गार रहा था इसको बिगो के इससे मिटा सकूँ है ठीक है पुन्रावित्ति का मतलब क्या है पहले कुछ एक्जामपल आपको सिखाएंगे तो आप समझ पाएंगे दिखे साथियों जो 500 है ना 500 मैं आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूं लेकिन बहुत सारे यहां पर लगाएगे इसलिए थोड़ा टाइम लग सकता आपको दिखान 500 है एक हजार को साथी किससे लिखते हैं यम से किससे लिखते हैं यम से और अगर तीन हजार है ना तो इसे हम लिख सकते हैं एक हजार धन एक हजार और धन एक हजार बोलो लिख सकते हैं तीन बार ना इसको इसका रोमनंक तीन बार यम होगा और सब कैप्टल में ही लिखा जाता इस बात को भी आप लोग याद रखना कोई समाल में नहीं लिखा जाता है आपको समझ में आ रहा है ना कमेंट करके हां हां कुछ बोलते रहे हूं हां नहीं बोलेंगे तो फिर मज़ा नहीं आ रही यह जान लीजिए आप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहे है कि साम तुम्ह Taylor के मिरे भाई कि इन चारों को रिपीट किया जा सकता मतलब यह क्या होते हैं कि यह तीनों कभी भी रिपीट नहीं होते हैं मतलब आप पूरे जितने भी रो मानंक की कहानी मेंейств कहीं भी आप इनको डबल नहीं पाओगे यह हमेशा सिंगल रहते हैं पूरी जिन्दगी कुवारे ही रहते हैं कि समझ गए ना मानबेंद्र सिंग समझ गए कि नहीं यह कभी रिपीट नहीं होते हैं यह रिपीट होते हैं आपको कहां रिपीट होते हैं देखो दिखा रहा हूं कहां होते हैं दिखा रहा हूं पर थोड़ा सब्र बना के रखो दिखा रहा हूं इनको आपने लिख लिया होगा देखे दिखा रहा हूं यह क्लास देखने के बाद आपको रोमनंक से संबंधित अगर कोई भी सिकायत रही ना तो बताना पढ़ाना छोड़ देंगे हम अच्छी बता रहें सब बंद करके सादू बन जाएंगे हम लेकिन हां दिल लगा के पूरा पढ़ना एकदम वैसे दिल लगाना जैसे तुम चैसे अगर हम में तीन लिखना है अजया को तीन के लिए हम तीन बार आई लिख देते हैं यहोगे रिपीट का कि अनु Mondijn अ हमएन ट्वंक्ति लिखना है तो ट्वंती में हम double x लिख देते हैं 20 भी हो गया कि समझते चलो फटा फट ठीक है यानि आई एक्स कि समझ रहे ना यह दो हो गया अब आगे समझना सी ना मैंने कहा कि सी भी रिपीट होता है अगर 200 लिखना है तो क्या double c यह रिपीट हो रहा है ना अगर 300 लिखना है मेरे भाई तो यह है तुख जा 300 के लिए triple c अरे वह triple c computer वाली नहीं और मैंने कहा कि यह भी रिपीट होता है तो चच्चा तुमारी जगा कहां से आएगी अगर मैंने 2000 लिखा तो इसको हम double a लिख सकते हैं यह 2000 वाली नोट हो गई आया कुछ समझ में मैंने कहा कि मेरे बाई इन में से साथ टोटल संकेत हम रोमन अंक में यूज़ करते हैं पूरी इनकी कहानी में केवल साथ अंक यूज़ होते हैं इन में से चार ऐसे हैं जो रिपिट होते हैं हुआ है तो दस के लिए हम कभी डबल भी नहीं लिखेंगे वैसे दो बीवी एक साथ कभी नहीं रह सकती दूर दूरी रखना पड़ता है ना जानते हो ना आप लोग कि समझदार हो ना यह डबल भी भी कभी कठा नहीं हो सकती यह नियम के खिलाप हो जाया फिर यह ऐसा नहीं हो सकता है अगर दफ लिखना तो आप इन के लिए आलग सिम्बल यूज करोगे एक्स कि एक्स ही उज्च करोगे समझे गए ना सिस्टम की बैटरी लोग हो गई इसे में चार्ज में लगाऊंगा तब तक आप लोग थोड़ा सब्र बना के रखिएगा जाईएगा नहीं एक मिनट भाई रुकजा लगा के नहीं गया लड़का ये नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टैंसन मत लेना बता देना एक बार क्यान नहीं आया अधार जिनको बड़ी अपनी कहानी बताना है नंबर चल रहें उन पर कांटेक्ट करें हल्प लाइन नंबर पर है इस इस लग्षान करिएगा तो हम बात क्या कर रहे थे हम बात कर रहे थे हैं कि यह चारों संकेत हो सकते हैं इनके उदारन यह है लेकिन यह तीनों कभी होेट नहीं होते हैं छेसे यह अगर डेबल भी कठन लिखेंगे तो दिए गल्ग वाना जाए ठीघत ठीशेच क्या है ये गल्लप है ucht say नहीं लिखा दाशकता है लेकिन यह सही यह कि अभी कमेंट करते रहो फटाफट और क्लास को लाइक करना तो बिलकुल मत भूलना बहुत बड़ा पाप होगा अगर लाइक नहीं करो गया चलो इसको मैं अब मिटाऊं कि कर नहीं मिटाऊंगा नहीं आगे देखिए कि समझ यह कि मैंने कहा कि कभी भी कि यह तीनों डिजिट रिपीट नहीं हो सकते हैं जैसे देखिए एक और यहां पर इस खाने में देख लो भाईया जैसे एक डी कमान 500 होता है होता है यह याद रखना दी कमान क्या है 500 यानि 500 को रोमा नंक में डी से लिखते हैं तो मेरे भाई 1000 को कभी भी हम डाबल डी नहीं लिखेंगे यह गलत है मतलब यह रिपीट नहीं हो सकता है जैसे हम 200 को 200 को डाबल सी लिख दिये हैं यह लिख सकते हैं 200 को हम डाबल सी लिखें हैं क्योंकि सी को स्वारी रोमन अंक में हंड्रेड को सी से दिखाते हैं यानि सी को परदर्सित करने के लिए स्वारी सी को नहीं यार हंड्रेड को परदर्सित करने के लिए सी उच करते हैं 500 को परदर्सित करने के लिए रोमन अंक में डी उच करते हैं हुँ है वनको पर्दर्शित करने के लिए आई उच करते हैं दसको दिखाने के लिए यक्स तो को सी एक हजार को यम मैं सिखा क्या रहा हूं अगर बिल्कुल तनमन से पढ़ेंगे धन नहीं यहां पर धन नहीं लग रहा है इसलिए मैं तन मन धन नहीं बोला तन मन और दिल तीन लगा ये का मन और दिल दोनों अलग अलग चीजें होती है मन कभी दिल की नहीं सुनता है दिल कभी मन की नहीं सुनता है ना दिल लोगों का कहीं और लगा रहता है मन कहीं और लगा रहता है तो दोनों यहीं पर लगाना तब समझ में आएगा अधिक है चलो यह हो गया डन लेको नीचे हलप लाइन नंबर चल रहे हैं जिनके ज्यादा चुल पर रही है न उस पर चले जाओ करो यहां पर परिसान ना करो ठीक चलो यह हो गया समझ गया भाने क्या वताया बताया कि इन तीनों को कभी भी रिपीट करके नहीं लिखा भीडियो थोड़ा बैक करेंगे यह सब फिर से दिखने लगेगा लिख लेंगे कि आगे बढने नया साथी है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे याद राखना कोई पूछ था कि अगर हम सन्यासी हो जाएंगे तो हमारी वाइफ का क्या होगा कि इतनी सारी वाइफ हैं क्या करेंगे इनका सब का पहली यह बता है मतलब कहां है पता है आपको नहीं बताएंगे बाद में बताएंगे चलो देखो इधाती आप कुछ लोग और भी सवाल सोच लेंगे मे क्यों कि अगले नियम पर चलें अगर नियम दिखाएं तो ऐसे हम आपको नियम दिखाएं तो ज्यादा बहतर रहेगा एक बात मुझे यह बताओ क्या फिर 40 को ऐसे लिख सकते हैं आज अभ्यास की कलास है यह अभ्यास परस्न वाली कलास है कल आपने कलास पढ़ा था रेगु जो में नियम दिखाना चाहता हूं कुछ कहां गया वो क्योंकि यह संसे को repeat कर सकते हैं गलक्रत वैक्षको रिपीट कर सकते हैं इसलिएका अर् mü कि अंवर बोल रही एक्स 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 कितनी बार लिख सकते हैं मैं बगवान कहां कंब आ अधालो बाई जलदीद इसको नहीं वोले जाने तो कल मैं क्या पढ़ाया था यही सब तो पढ़ाया था कहां थे आप लोग देखिए अब मैं नियम की दिखाता हूँ जयान दीजिए स्क्रिन पे इसक्रिन दिख रही न लिखाया यदि किसी संकेत की पुन्रावित्ती होती है तो जितनी बार आता है उतनी बार उसका मान जोड़ दिया जाता है इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी मैंने आपको बता द यह गलत है कि यह गलतहें क्यों क्यूंकि इसी भी डिजिट गो थी बार यूंइ दिट में शॉरी सिंबल अंक थीन ज़य नहीं किया सकता है यानि विदेख दिखेस के लिए घंट है क्या पूच है इसके लिए य्यल यğाधमें से कुछ होता है को मालूम है क्या होता वाद बताएंगे इसका जो मान मन लिखा था उकलत आप आशा नहीं हो सकता है तो मैं काम करूं पहले आपको एक से सो तक लिखवा दूँ तो साथियों इसको क्या पढ़ेंगे मैंने आप से पूछा था आप लोगों ने इसका जवाब दिया था और इसको मैंने पूछा था है ना तो आप मुझे इसको बताएंगे इसको बताएंगे कोशिस करिए फसको मैं बताता हूँ जैसे आप अभी तक इने फो पड़ें व और न उसी तरह से इसको भी करेंगे शमाजी यह इसकाई डहाई सेकड़ा हजार दफभाजार लाक दफ्ल लाक करोंड करोंड यानि 11 करोंड मैं 11 करोंड क्या होगा 11 करोंड और 11 करोंड के बाल कुछ नहीं बच्रा सिर्फ कि बात है कि आप जूड़ गए आप लोग जो भी लोग एक्टिव थे वो लोग जूड़ गए ठीक है तो जो लोग छूड़ गए वो बात में देखेंगे अब हम अगले टॉपिक पर आते हैं जिसका नाम है अस्थानीयमान यानि प्लेस बैलू प्लेस बैलू आपने पढ़ा होगा बहुत जगह है इसके पहले मैंने बेसिक मैथ में पढ़ाया है लेकिन अब सिलेबस के अकार्डिंग जो कलास चल रहे हैं इसमें भी पढ़ाना जरूरी है तो ठीक है इसमें भी आगे बढ़ते हैं फटा फट अस्थानीयमान बहुत ही आ होते हैं वह कभी बदलता नहीं है किसी भी नंबर का अगर हमें जाती है मानिया फेस बैलू निकालना है तो वही नंबर होता है जितना रहता है ठीक है यहाँ पर समझना आगे क्या करना हमें देखना यहाँ पर समझना जैसे मैंने नंबर लिखा 37925 तो इसमें हमें क्या सी दिखना है अस्थानियमान है अस्थानियमान ठीक है मुझे लग रहा है कि थोड़ा बलर टाइप का दिख रहा है बहुत क्लियर नहीं दिख रहा है कि थोड़ा जूम कर दिया जाए क्या पतलकी पेन अच्छा नहीं चलती मुटकी सही है चलो देखो फिलहाल मनें लिखा 3795 925 यह को के बहुत ही सिंपल सा तरीका है अगर इसमें हमें 5 कप लेस्ज बैल्यू निकालना है मैं एक एक नंबर का बता जितने का भी प्लेस बैलू निकालेंगे सब में तो 5 का 1 मैंने क्यों किया यहां पर समझना एक्चुली 5 के बाद में कोई नंबर नहीं है इसलिए अगर कोई नंबर नहीं है तो इसके बाद में सुनना नहीं लगता है अगर कोई नंबर होता तो इसके बाद क्या करते हैं 0 ल इसके बाद क्या करेंगे आप देखो 2 के बाद कितनी गिंती है मुझे बताओ बताई ये कि 2 के बाद कितने डिजिट हैं आप देखरें 2 के बाद में सिर्फ 1 डिजिट है यह नि 5 तो 1 0 यहाँ पर हम लगा देते हैं बस ठीक है ये चीज याद रखना ऐसे ही होता है तो यह हो गया 20 इफी तरह फिन 9 का प्लेस बहलू फाइंड करेंगे तो 9 लिखेंगे इंटू 1 ये नमबर लिखेंगे जो भी नमबर रहेगा इंटू 1 ये सब में करेंगे यह चीज हर किसी में करेंगे सब में उसके बाद 9 के बाद कितने डिजिट है वन टू टू डिजिट है तेहाँ पर टू सुनना इस तरह से आपका यह हो गया नाइन हंड़े ठीक है डन यह हर एक अंक का मैं अस्थानी अमान बता रहा हूं इसमें आशी साय्ती200 350 में मैंने पहले पाँंच का स्थानिय मान निकाला फिर दो का निकाला फिर नव का निकाला और इस तरह से आपध कभी निकाल लीजिये साथ का प्लेज बैलू क्या होगा सेवन इंटु वन और कितना जीरो भाई सेवन के बाद में कितने अंख्या गिनलो एक दो तीन तो तीन सुनना लगा लिजी यह जैनि सेवन थाउजड समझ में आया ना बारती आया समझ में अन्स आया समझ में मन्नू सबको समझ में आया ठीक है आया तो ठीक है ठीक है चलिए बताइए अब मुझे यह बताइए कि 5 7 3 2 5 इसमें 3 का प्लेस वैलू अब डिसकनेक्ट हुआ फिर मुझे नोटिपिकेशन कहने दिया है चल रहा है ना इंटरनेट गडवड़ा अगया फिर से इसलिए ऐसा हो रहा लेकिन आप कटने वाला नहीं है अब टेंसर नहीं लेना आपको बफरिंग करेगा तो कहीं जाएगा नहीं आपको कहीं जाना नह जाएगे जो 30,000 बता रहा उसका तो गलत है मन्नु अंस और अधावी तक बहुत भी नहीं दे रहा है अब बफरिंग कर रहना बिच बीच में अब बफरिंग कर रहना अभी तक ही नोटिपिकेशन देता था रीकनेक्ट होता था फिर आज नोटिपिकेशन भी नहीं दे रह चलिए ठीक है आप लोग बताते जाहिएगा जो भी है हम लोग को आज तो पार करना ही है इसका 300 होगा क्या होगा 300 हा अच्छा उपर वाले का 300 होगा ठीक है जो भी अच्छा इसका बताया था तीफजार ये आप मुझे समझ में आया ठीक है ठीक है ओके मैंने इसमें पूचाता इसमें ठीक है आप लोग जान गए तो इस तरह से आप मुझे लगता है कि अस्थानियमान सीख गए इसमें बहुत ज़्यादा सवाल कराने से कोई मतलब है नहीं इसमें मेन होता है दसमलो वाला अस्थानियमान लेकिन दसमलो वाला आपके सिलेबस में तो नहीं है फिलहाल लेकिन हम बताई देते हैं ठीक है उपर वाले का 3000 निच्चे वाले का 300 लेकिन मैं यह कन्फ्यूज हो गया था उपर निच्चे वाले में इसमें इसलिए मुझे लगा कि आप लोग गलत बता रहे हैं ठीक है देखिए एक और बता दीजिए दो चार तब फिर आगे बढ़ें हां इसमें अगर आपसे दो का प्लेस बेलू पूछा जाए तो सबसे पहले कौन बताएगा देखते हैं कौन सबसे पहले बताता है आप लोग समझ गयों तो फिर आगे बढ़ा जाया दो का प्लेस बेलू आपको बताना है what is the place value of 2 बताइए जल्दी करिए अंस 20,000 भारती चबी मनू अमरित राज ठीक है बही कोई 2000 न बताना बेजजती नहीं करना है ठीक है और कोई अनिवन देखे कुछ लोग तो छूट गए पिछली कलास में पिछली कलास डिसकनेक्ट हुई वो खुदी डिसकनेक्ट हो गए तो आप लोग थोड़ा टेकनिकल नालेज भी रखिए याद रखिए अगर कभी भी हमारी कलास बीच में कट जाती है तो आप PBR स्टडी लाइब सर्च करेंगे और एक बार नहीं दस बार सर्च करेंगे जब तक मिल नहीं जायेगा क्योंकि हम कलास छोड़ के जाने वाले नहीं है एक बार डिसकनेक्ट हो गई दूबारा से हम लाइब करेंगे तो आप दूबारा जुड़ जाएंगे ठीक है आगे बढ़े तो 20,000 सही अंसर है 20,000 आएगा इस नंबर को ऐसे लिखेंगे इन्टू वन लगाएंगे इसके बाद में चार अंक है यहां बन टू थरी फॉर तो चार्थी सुनना लगा हो गई तो चार्थी सुनना लगा तो इसके बाद ना क्या करना है 20,000 आ गया ना समझ में आया ना अब हम बात करते हैं दसमलो संख्याओं का अस्थानियमान कैसे करते हैं अब यहां पर द्यान देना दसमलो वाले संख्याओं का अस्थानियमान कैसे करते हैं देखे यहां पर एक थोड़ा सा लाजिक समझने वाला है जैसे मैंने दिया 5.37 देखे इसमें दो पार्ट होता है एक पूड़ संख्या का पार्ट होता है का अपूड़ संख्या होती है अगर हम बात करें मोटा मोटा तो इसे हम लिख सकते हैं 5 प्लस 0.37 बत कितने लोग एव गरी कंगे इसा हो सकता है में के अ इसो सकता है कि ये साव पूड़ कि प्लॲकुल इक्जाम में में आएंगे क्यूकि स्लेबस में तो कुछ नो कुछ आयए गए अ chickyaa रहता है आगे आए Getting the आप मैं बताता हूं क्या करना है अगर अस्थानीे मान क한 निकालना है निकालना है कर दकारफसे निखे लेगव आप से ये अपड़ गयों गदों और आप से पूछू 5 का प्लेस बैलू बताईए तो 5 है होगा क्योंकि इसके आगे पिछे कुछ है यह नहीं है अगे नाद ना पिछे पगा होकरे पिछे नाचे गदा तो इसका 5 ही होगा वैसे इसका भी क्या होगा 5 होगा लेकिन बाद गड़ बड़ाती तब है जब इसके आगे पिछे कोई नो कोई होता है अब देखिए हाँ इसका अगर प्लेस बैलू निकालना है जो दसामलों के बाद में है तो इसमें दिमाग लगाना है लगाना क्या है देखिए इधर समझेए हमें यह नंबर लिखना है इसका एक कंपेर कर देते हैं बगल में और सेवन के बाद इतना नंबर है उतना सुनना लगा लेना है यही बताते हैं न वैसे इसमें भी करना है लेकिन इसमें थोड़ा सा लग करना है थोड़ा सा लग उसमें नंबर लिखने के बाद हम पिच्छे देखते थे कि उस नंबर के जो नंबर का प्लेश बैलू करना है उसके पिच्छे कितने अंख हैं पिच्छे का मतलब बात करें तो दाइनेफाइट पतलब नंबर के राइट साइट लेकिन इसमें उल्टा है इसमें पिच्छे न इसमें 1 नहीं, 1 upon 1 होता है, ऐसे होता है, ठीक है, इसमें क्या करना, 1 upon 1 करना है, अब भईया, इसके आगे कितना 0 है, उस्वारी कितना अंखे कुछ है, बताइए, दसामलो और 3 के बीच में कोई है, कुछ नहीं दिख रहे हैं, अगर कुछ नहीं भी होता है, तब भी यहां पर क्या करते हैं, हमें 1 0 बढ़ाते हैं, भाईच, अभी गुपता आपका सही था, आपका एड इलीट कर दी, तब भी क्या करते हैं, 1 0 बढ़ाते हैं, इस तरह से, यह 3 upon 10 बनेगा, ठीक है, आप इसक को भी आंसर बता सकते हो, या फिर आप इसे दस हमलों में चेंज कर दीजिए, तो यह भी आंसर है, देखिए, आई कहते हैं, कुछ लोग बताये थे आंसर, पर दिलीट कर दी, उनको लगाई तो गचब गलत बता दी, बिजचती हो गई, जैसे होता नहीं, कौनो कौनो, सब्सक्राइब के पूछा, इन पचे 15 होता है, पूछा, तो कहा होता है, फिर दपट के पूछा, 15 होता है, कहेगा, नहीं, नहीं, 18, तो ऐसे डाउट में मत रहिए, क्लियर करते चाहिए, अब देखिए, आगे बढ़े, इसी को उठा के इधर ले आईए, और इसमें मुझ आउपिक आज लिखा था, यह तीनों क्लियर हो जाए, क्लास में बस मेरा इतना ही मतलब है, अगर हम इसी को इधर लाके लिखें, इसमें सेबन का प्लेस पहलू फाइंड करनी है, तो क्या होगा, थोड़ा समझ ये, क्या करना है, भई साहब, पहले सेबन को लिखना है, इन अंक है, तो भईया, इस नंबर और दसमलों के बीच में एक अंक है, वो है थ्री, तो एक अंक अगर रहेगा, तब यहाँ दो जीरो बढ़ाएंगे, अगर यहाँ कोई अंक नहीं था, तब भी एक जीरो बढ़ाएंगे, यह याद रखियेगा, अगर उस नंबर जिसका हम पलेस वैलु फाईंड कर रहें और दसमलों के बीच में एक अंक है तो हम दोजीरो बढ़ाएंगे, अगर दो आंक है तो तीन जीरो बढ़ाएंगे, पांच अंक है तो छे जीरो बढ़ाएंगे, मतलब जीतना रहेगा उससे एक अधिक, ठिक है, याद रखियेगा. बस हो लिजिए सिर्फ आंसार लाना है तो बेमानी करने का तरीका यह है जैसे देखिए 5.37 अगर सिर्फ आंसार से मतलब है ना तो आप एक काम करो वह नमबर लिख तो चुपे से जितना है उसके भार देखिए इसके पहले के अएक अंक न इस इसक जगह पर जीरो लिखिए इस अंक की जगह पर जीरो कर दीजिए आइसे भी आप कर सकते हैं ठीक है? डन कोई दिक्कत नहीं किसी को लिखिए हो गया यह भी किसी को कोई कन्फ्यूजन नहीं न ठीक है ओके तो यह चले ठीक है हो गया डन तो आप समझ गए अब मुझे एक बात बताईए इधर देखिए और बताईए अगर मैंने इसमें लिख दिया वन मुझे इसमें वन का प्लेस बैलू कोई बताईगा बताईए वन का प्लेस बैलू क्या आएगा जल्दी करिए फटा फट बताईए क्या आएगा वन का प्लेस बैलू क्या आएगा जल्दी करिए मैं कुछ और भी एक्जांपल दे रहा हूं देखिए ऐसा नहीं कि सिर्फ इतने पढ़ लिया बस हो गया बहुत सारे एक्जांपल करे रहेंगी ना तभी बेतर है मैतमेटिक्स ने जितना जाद आप भ्यास करिए उतना अधर आ गया करना है यह लाल या दो ठीक है यह हो गया मान लीजिए भी इसमें बताईए भी वाले में साथ का स्थानी अमान कितना आएगा इसमें दो का स्थानी अमान जो जो टिक कर रहा हूं वो बताना है चलो जिसको जिसको टिक कर रहा हूं उसका उसका स्थानी अमान आपको फाइंड करना है जल्दी करिए फटाफट दस अमलों में बताईए मन्नू छबी कनया बारती अमरित राज क्यों बीटीसी में सिर्फ लड़कियां ही पढ़ती है का लड़के लोग नहीं पढ़ते हैं हां एक चुली लड़के लोग तोड़ा घदा टाइप के होते हैं सो जाते हैं जल्दी ना हूं जबकि ऐसा नहीं है लड़के लोग को में थाती है और लड़के लोग पढ़ना चाहती है दोनों बात सही है ना चले ठीक है तो आया किसी का सभी समझ गए ना मैं बता देता हूं अंसर पहले बाले काएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो कि दसहमलों के बाद में दो जीरो रहेगा न अफिर वन रहेगा अगला वाले में 700 आएगा कि इसमें दसहमलों से कोई बतला भी रही इसमें दूई के पहले चार जीरो रहेगा मतलत दसहमलों और दो के बीच में ठीक है भी वाला हम बता दें ठीक है ठीक है मन्नु जी बिलकुल देखिए इस तरह का नंबर अभी मैं स्टार्टिंग में बताया था इसमें हमें दसहमलों से कोई मतलब नहीं है हमें सिर्फ पूर संख्या जो दी है इतने से ही मतलब है अगर हमें सेबन का निकालना है तो भी 700 होगा ना यहां से इस तरह की संख्याव में जिसमें दसहमलों भी लगाया है उसमें बाद वाली दसहमलों से कोई मतलब नहीं होता है ठीक है इसमें भी वैसे हो जाये का मैंने बताया ना भी भाई दसहमलों और इस गिंती के बीच में चार गिंतियां आए न तो चार 0 रहेगा यानि 0.1 2 3 4 ह इसमें देखिए एक है गिंती है एक है तो 0.0 और 3 यह साटकर तरीका है बाकी डीटील तो मैं बताई चुका हूं कि शीका अंसर दीए है ठीक है बेरे गुड कोई दिक्कत नहीं तो मैंने सब बता दिये हैं अब कुछ बचा बचा नहीं है यह पहला टॉपिक है अंकों को सब दो में पहले ध्यान दीजिए यहां पर दूसरा क्या पढ़ेंगे सामानने संख्याओं का अस्थानिये मान ठीक है दिख तोरा ना अस्थानिये मान मतलब पलेस बैलू यह फिर बात करें यहां पर पूर्ड संख्याओं का अस्थानिये मान ठीक है समझ रहे हैं आप सभी किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताईए मैत की भासा में इसे पूर्ड संख्या बोलेंगे और जिन लोगों को थोड़ा बोरिंग सा लग रहा है अभी सुरू सुरू में इसको पढ़के बताएं क्या लिखा है इसको पढ़के बताएं उसके बाद इसको बताएंगे इसका नाम बताएं संख्या में कैसे बोलेंगे जैसे मैंने लिखा यहां पर ना तो इसको हम बोल देते हैं कि 1175 है वैसे वो दोनों का नाम बताएं मुझे कैसे क्या पढ़ेंगे इसको तब तक मैं इधर टॉपिक क्लियर कर देता हूं ठीक है क्या करेंगे भाईया पूर संख्याओं का अस्थानिय मान मतलब प्लेस वैलू आफ होल नंबर यह करेंगे और दस्थामलों संख्याओं का यानि जो अपूर्ड संख्याय होती है इनका वही हम लोग पढ़ेंगे अस्थानिय मान यह बड़ा कठिन होता है दस हम लोग वाला ना ऐसा लगता है जिन लोगों को नहीं आता है बाकी बहुत आसान है मैथमेटिक से बहुत ही लबली सब्चक्ट है अगर आप थोड़ी सी भी मोहबत कर लो इससे ना जितना उससे करते हो जिससे बेवफाई और दोखे बाजी हो जाती ही ना उसका आदा परसेंट भी इससे कर लो देखो कभी यह मतलब दोखा ने देने वाला है है ना बुकें बहुत ही वफादार होती है आप पढ़ो तो कभी चलें आगे यह चीजें पढ़ेंगे और भी जो भी अगर टॉपिक आता है बीच में टाइम तो हम उसको भी कवर करेंगे इतना चीज के लिए रहे इसका कोई जबाब नहीं दिया भी तक मैंने कुछ सवाल पूचा था भायी तुम ही लोग से पूचा था है इसको पढ़ेंगे 523,217 ढ досक्राइब है और इसको क्या पढ़ेंगे इसको चुह पीछे से गिनना पढ़ेगा इसको पढ़ेंगे 53, evenly यह चीज बड़ी बात है हम यही तो सीखने वाले हैं यही तो सीखने वाले हैं रूबी गौतम ने कहा तिरपन हजार दो सो सत्रा अच्छाइतना देर में आई से बियान हो जाए फिर चलो और कोई एनिवन कोई ने ट्राइक किया चलिए ठीक है मैं बताता हूं स्टार्टिंग से देखे सातियों बहुत ही आसान है आपके सिलेबस में है चैप्टर में इसले मुझे स्टार्टिंग से बताना है और पानी तो इस समय इतना ठंडा है कि मतलब पूछ होना क्या होने वाला भई मतलब कहते ना चार दिन तक खाने को ना मिले ठीक है लेकि नहाना पड़े ठंडी में चलो ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि एक कपड़ा ना मुझे पानी में भिगो के तब यहां पोचना पड़ता नहीं तीम मिटता नहीं ठीक है तो कैसे पड़ते हैं इसका पूरा कांसेप्ट मैं आपको बताता हूं देखिए यहां पर समझीए इकाई दहाई सैकड़ा हजार सुने हो कि नहीं सुने हो ना तो चलो बताई देता हूं फिर सिस्टम से आओ चलो देखिए जैसे माल लेते हैं कि हम कोई एक नंबर देके उसका एक्जामपल देंगे तो ज्यादा बहतर समझ में आएगा नंबर के माद्यम से ठीक है थोड़ा सा रुक जब या एक मिनट यहीं तो मेरी कमी है यह पोचने रगड़ने वाली देखिए जैसे मैंने कोई नंबर लिखा साथ तीन दो हाँ समझीए इसको क्या पढ़ेंगे पूरा सिस्टम में बता रहा हूं समझते जाईए ठीक है देखिए ठीक है ओके डन इकाई दहाई सेक्ड़ा हजार दफ हजार लाक दफ लाक करोण हम सिर्फ यहीं तक आपको बताएंगे भी करोण के उपर नहीं बताने वाले हैं क्योंकि इतना ही आपके पाठी करम में है तो मैं उतना ही पढ़ाऊंगा एक भी पॉइंट में इसमें जादा नहीं जी नेटवर्क की प्रॉब्लम है सर्वन को सामी आप कप सोते हैं भाई तुम्हें साब बताऊंगा कप क्या क्या करते हैं रूके रहो थोड़ा सा ठीक है तो यह क्या है यह है इकाई यह क्या है यह है यह दहाई जो मैं लिख रहा हूं इसको लिख लीजिए तभी समझ में आएगा यह क्या है सैकड़ा अभी इंग्लिस में भी बताऊंगा इंग्लिस में इसको बोलते हैं once, tens, hundred ठीक है? इंग्लिस में बताऊंगा थोड़ा सा सबर रखिए इसको बोलते हैं फिर ऐसे क्या होता है? हजार यह हो जाता है दस, हजार दिखतो रहा है जिसका नेटवर्क गड़बढ होगा इंटरनेट न भाई या बाबू वो अपना थोड़ा सा वीडियो का क्वाल्टी चेंज कर लीजिए यूटूब में सेटिंग होती न उपर क्वाल्टी बदलने का एक्चुली क्या है जो एक्टोमेटिक इंटरनेट पर रहता है जिन्सका इंटरनेट गड़बढ रहता है उसको अच्छा नहीं दिखता है यह होता है तो आपको लगता मेरा बीडियो ए खराब है नहीं हम फूल हेचईडी में आपको लाइव स्ट्रिम करना है वो आपकी होगी ठीक है तो आप सही कर लीजी अगर किसी का कड़ बढ़ है तो देखो इकाई दाई सहे कड़ा हजार दफ हजार उसके बाद क्या होता है लाक यह मुटकी से लिखने में ज़्यादा अच्छा बन दा है लेकिन बड़ी महेंगी यह स्याही ज़्यादा खाती लाक के बाद दफ लाक ठीक है समझना पूरी कहानी बहुत ही बिस्तार से बताऊंगा टाइम भले लग जाए लेकिन एक एक को समझ में आना चाहिए हां ठीक है चलिए उसके बाद करोण ठीक है अब समझे यह यह कितने डिजिट का है पहले इसको किन लीजिए कितने डिजिट का है भई मुटकी काहने से कोई चिल रहाएगा मुटकी काहने मज़ा भी बहुत आती चलो बात में बताएंगे आगे कहानी देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ कितना है आठ न आगे भी बढ़ा सकते हो करोण के बाद दस करोण हां फिर अरब ऐसे कुछ होता है न लाग दफ लाग करोण दस करोण अरब खरब फिलहाल हम लोग यहीं तक अभी सिखते हैं अभी छोटे हैं बड़े हो जाएंगे त कि ऊपर जो नंबर लिखा इसको क्या पढ़ेंगे एक बार बता दो तो कि जैसे होता नहीं कौन कौन लर्कवा कौन कौन लर्की अगा नंबर वांगता है अगर वह ऐसे बता दी लिख ले बेटा लिख ले नव अरब बातर करोण सत्तानवे लाख असी हजार तीन सो बारा तो मैथ का इस्टूटेंट नहीं होगा लिखे निपाएगा समझ रहे हो ना समझ रहे हो कि नहीं अब जैसे मालो की मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर में थोड़ा कम पढ़ रहा नहीं यह तीन चाह आठ और बढ़ा लेते हैं चार इस पर मैंने लिख दिया इधर साइड मुझे कैमरा थोड़ा गुमाना पड़ेगा अभी रुकना भागना नहीं कहीं है कैमरा मैं गुमा दूंगा इधर टेंथन मतलेना और सनियोग बस अगर यह किसी का नंबर बन जाए न तो यह एक मात्र सनि और करोण के बाद के आता वह अगले स्टप में लाग दफ लाग करोण दस करोण के बाद अरब न अरभी तो आता है वह देखके बता दो मुझे कहीं से नकल कर गई यहीं तो होता है चलो आप मुझे बताओ जल्दी से फटा-फटा आपके पास दो मिनट का टाइम है इसे कैसे पढ़ेंगे हम लोग जैसे मैं थोड़ा सा डेमो बता दूँ आपको 94 अरभ 73 करोण 25 हजार ऐसे कुछ करके पढ़ेंगे क्या चली छोटे से पहले हम लोग पढ़ते हैं फिर बाद में बड़ा वाला देखेंगे पहले छोटे से चोटे से आजाओ भाई देखिए यहां पर समझना जैसे मैंने लिखा तीन साथ पांच ठीक है तो मुझे उमीद है इसको लगबग सब पढ़ लेते हैं इसको लगबग ह लिखूंगा नए इंगलीज में क्योंकि हमारे अधिकतर स्टूडेंट सब हिंदी वाले हैं तो दिंदियों नहीं बोल पाते हैं वो देशी बासम बोलते हैं देखो इंगलीज में इसको बोलेंगे वन्स टेंस हंड्रेड थाउजंड टें थाउजंड लाख 10 लाख करोड और यह नहीं पहले यह बोलेंगे ठीक है करोण फिर 10 करोण फिर अरब उके इंगलीज में ऐसे होता है अगर हम इसको इंटर्नेशनल नंबर सिस्टम में बात करें तो यह सब खिचड़ी हो जाएगा आपको एक बार हिंदिम बताया फिर इंगलीज में फिर इंटर्नेशनल नंबर सिस्टम में फिर आपके दिमाग में रत्ती बर बैठेगा नहीं इसलिए मैं इंटर्नेशनल नंबर सिस्टम में इसमें बात नहीं करूंगा और मुझे लगता आपके सिलेबस में भी नहीं है ठीक है अगर होगा सिलेबस में बताएंगे चलो आगे बात करते हैं साइकडा साइकडा का मतलब होता है सो ठीक है इंगलिस में इसको बोलते हैं हंड्रेड क्या बोलते हैं हंड्रेड तो जिस पे हंड्रेड आ रहा है उसको आप सो बोलोगे ठीक है क्या बोलेंगे उसे 100 बोलेंगे तो 100 किस पे आरा बोलो 100 किस पे आरा यह साइकड़ा किस गिंती पे पड़ रहा है इस पर इकाई पड़ा था इस पर दहाई पड़ा था सैंकड़ा तीन पर पड़ रहा है तो जिस पर सैंकड़ा पड़ रहा है उसको पकड़ लो हमने तीन को पकड़ा है उस सैंकड़ा मतलब 100 तो तुम बोलो 300 क्या बोलोगे तीन को पकड़ लो तीन और उसके बाद सैंकड़ कि वैसे कुदा ना खास्ता मानलो इसमें एक गिंती एवर आगे बढ़ गई होती तब का होता हुँँ कि देखिया आगे एक दो तीन न इसमें ले लो चार एक गिंती एवर आगे तब क्या होगा है रभाब बड़ी मुसीवत आई अब का होगा देखो इधर यह और बढ़ गया ना सैकड़ा फिर यह क्या होगे आजार क्या होगे यह हजार इसको बोलेंगे थावजंड हावजं ठीक है तो अब समझना कहानी अलग हो गए अब तीनसो पचतर से काम नहीं चलेगा अब क्या होगा हम अब क्या होगा अब भाई यहां पर आ आ जा रहा है इसका क्या पढ़ रहे हजार ना तो आप बोलोगे हजार लेकिन कब पहले उस गिंती का नाम बोलोगे गिं आस्पेंड का नाम बताते फिर अपना देखो इदर समझो तो क्या हो जाएगा ये कुछ लोग तो समझी ने पाएँगे मारा एक जामपल अभी बात में डीटेल में बताएंगे ये चार है ना तो बोलेंगे चार फिर हजार यहनी चार हजार फिर तीन सो फिर पचातर हारा समझ में न अब इससे छोटा में क्या वताऊं इतना टाइम तो इसमें ऐसे लग जाता है कुछ लोग ऐसे करिया आते मने मन पता नहीं का पड़ा हारा इतना चोटा चोटा हां हां रूबी गौतम ठीक है रूबी बहुत अच्छे बेरी गुड इसको इतना छाप लीजिए आप लोग आप हो गया डन चले आगे तो आप लोग मुझे इसी तर जो पर एक बता दो पहले बता दो तभी आगे बढ़ेंगे मुझे यह ऐसा लग रहा है कि आप लोग सीखें हैं कि नहीं सीखें यह बताओ भया चलो इसको जो बता लेगा ना हम जान लेंगे का आप सीख गयो थोड़ा आप दोई स्टेफ आगे जल्दी बताइए आवाज कहीं नहीं जाने माली मैं जान बूच के बंद किया था अरे कभी कभी बीच बीच में परिसान करना भी जरूरी है ना नहीं तो तुम लोग सो रहे हो कुछ तो आइसा आराम से रखके रजाइम सो गया होगा तो दिर दि करेंगे ममी जहाँकने तो आएएंगी देखने तो पता चल जाये गडिया हें तुम सो रहे हो पड़ रहे हो क्या पढ़ है क्यासा इसको बटा दो क्या रह औरर नहीं है मैंसे रही है वेयर शे पढ़े ही जल्दी केरो बने पहटा फटा फटा बतायरो हो गया आगे बढ़े जल्दी करिए 8,035 मन्नुतिवारी बहुत अच्छे बेरी गुड़ा और कोई नीवन बही जल्दी जल्दी बता हो यारा ऐसे मज़ा नहीं आ रही एक और बताईए फिर हमाल लोग आगे बढ़ते हैं इसको का बोलेंगे यह थोड़ा अलग है थोड़ा लाजिक मतलब थोड़ा लगाना पड़ेगा इसमें एक्ष्ट्रा चले ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड़ देखिया आप लोग अगर कोशिच नहीं करोगे थम बंद खर देंगे जानलो बिलकुल मज़ा नहीं आरी मतलब हम ऐसे बढ़ बढ़ाते रहें खा अरे सुनने वाला आप यह समझ लो कितना मुश्किल होता एक बंद कमरे में पढ़ाना जहां कोई नहीं हो बगल वाला कहता सचुरा पागल हो गया चिलाता रहता रहता थी अभर आईसे समझ लो कोई किसी से बात करता तो आगे कोई होना चाहिए ना आप सोचो यहां क्या है यह आप यह एक अपरेटर भी ने बैटा रात में अकेले सब देखता हूं लप्ता अब समझ हो नहीं अगर बच्चे बैठे रहतने कलास में थोड़ा हवाव देखता है कौनों इदर मूटेंड कर रहा है कौनों रो राय कुछ भी कर रहा है यह तो कोई है भी नहीं यह दिवा और को यह निवन है हाह तो पिर आगे बढ़ें ऐसे अगर आप लोग को तो और आगे मैं बता दूँ लेकीन इसमें और आगे मुझे ने लगता कोई मतलब है अरब दस अरब होता है फिर होता네 दस खरब होता है नील होता है दफ नील पदम दस पदम ऐसे इसे बढ़ता जाता है लेकिन कोई मतलब नहीं है ठीक है तो यह सब आप लोग समझ गए राहूल सर्मा देखो जो चुप चाप देख रहा है न अब मुझे गदिहने कमन कर रहा है उसको सही बता रहे है मतलब जो कमेंट नहीं कर रहा है अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कई सी बात कर रहे हैं सभी बता रहे हैं चुप चाप मत देखो कुछ नहीं कुछ बोलते रहो चलो ठीक है इतना हो गया तो अब क्या करें देखो इधर साइड समझो देखे हमारी कोशिस होती कि आप लोग जागते रहें इसलिए हम कुछ इधर उदर की बातें भी बोलते रहते हैं नहीं बहुत मुस्किल होता है जगाना ठंडी में हां ठंडी में जो बिस्तर में गुसा हुआ है मोबाइल लेके वो पढ़ क्या रहा है बगवानी जाने तो अभी तक आपको कीवल 10,000 तक ही बताये है हाअ 1100 तक ही बताये नже tenir आपे समझेए जैसे माल लेते हैं कि हमने अभी तक आपको मान क्या लेते हैं 4 गंती तक बताया था अब 5 गंती तक बढ़ा लेते हैं कि इसको पढ़ेंगे देखे ऐसे गिंते हैं इकाई दहाई सैकडा तफ हजार है कि यहां पर एक चीज समझने आपको अगर जहां दस आया आप यह बताओ दस में दूरी गिंती होती न अरे दूर गिंती नहीं, दूर अंग होता है, होता है न, होता है, अरे नेक्स टॉपिक वाले थोड़ा सबर रखो, तो सब बचाया इसमें, डेमो देखके ही कहरा चलो खतम, अरे पिक्चा तो बांकि यह है, देख लो, देख लो, देख लो, नहीं तो जिसको जादा इकाई दहाई सैकड़ा हजार फिर दफ हजार अगर दस आया तो क्या करेंगे हम जहां पर दस आया जैसे देखिए समझते चलिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार वन पर क्या है हजार फिर दफ हजार अगर दस जैसे निकला मुण से वैसे दुई गिंती कब जिया लो दफ हजार का मतलब दुईनों गिंती मिला करके तब बोलोगे उतना हजार कितना हजार मतलब 51,000 इक्यामन हजार तीनसो एकाईस समझ में आया आया समझ में अच्छा एक इसमें और बढ़ा देते हैं अगला बाला देखिए और फिर मुझे बताईए चलिए इसको क्या पढ़ेंगे देखे समझ लीजी अभी सबर रखिए थोड़ा सबर रखिए संजे लोधी बहुत अच्छे संजे बेरी गुड भाई कलाफ लाइक नहीं कर रो आप लोग क्या चाहिए अब थाली वाली ले क्या हूं आरती वारती उतारूं क्या करूं बताओ लाइक तो करिए ना यार देखिए आप ही लोग तो है और कौन है है तने वो कौन सा तेरे सीवा और नहीं कोई दूजा मुझे थोड़ा गाना कम आता है अब सीखूंगा रात में गाना भी यहाई दहाई सेकड़ा हजार दफ हजार लाक जो सोच रही पढ़ कहां फिर रहे हैं उपर लिखें नकल के लो अकल लगाके ठीक है तो लाख तक जा रहा है लेकिन यहां एक बात समझे दफ मूह से ने निकल रहा है ना सिर्फ लाख निकल रहा है ओनली लाख कहां पर वन तो जिस पर लाख निकल रहा है उसको आई से कामा लगा लो यानि एक लाख कितना हो गया एक लाख अब बाकी तो वही सब बचाए न हां इक्यावन हाजा 311 हो गया न समझ रहो न अब इसे क्या दो का नईया लाल ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड बहुत अच्छे कोशि तो आप लोग कर रहे ना ठीक है चलिए मुझे लग रहा थोड़ा ज्यादा ही मैं टाइम लगा दे रहा हूं का इसमें इसी तरह से आप लोग और आगे पढ़ लेंगे अगर दफ लाक होता है तो आप दो गिंती मिला के बोलेंगे ठीक है करोन होता है तो आप एक गिंती दस करोन मतलब दूइग इनती मिला तो यह टॉपिक बदल देंके आप मुझे लग अगर आप लोग बोर हो रहे हैं ना रहने देना ठीक है बोर हो रहे ना मुझे एक ठी जबाब दे दें फिर मबंद करते हैं इसको आगला टॉपिक चलते हैं एक सुन लीजिए थोड़ा स कि यह बताइए इसको क्या पढ़ेंगे यही बता दीजिए फिर हम लोग टॉपिक बदलते के चलते हैं अज्थानी एमान पर जल्दी बताइए अरे अब आई रहा है सबर कर रहे हैं इतना देर थोड़ा और कर लो चलो बताओ जल्दी करो फटाफट फटाफट बताते चलो गई नीचे वाला भी बता दीजिए जल्दी करिए देर नहीं एब मिस्टर सरवन तुम चाहे सोई जाओ चाहे क्या बोलू मैं आगे कलास में नहीं बोल सकता तुमारा जो मन करें वो करो लेकिन दूसरे को मत डंडा करो हैं तुमारा जहां म जी वहां जाओ कि अगले को नदेश्ट अब करो बस है कि संजय बेसिक का जो फिरी कला से इससमें सिर्फ रभीवार को चलता है उनली संडे रात दस बजे उसरी नो बजे सिर्फ संडे को बस बहुत हो गई है ओबर हो रही है मनुत इवारी ने बताया है तीन करोड ये लिखा जाता है C-A-R-O-R ठीक है C-A-R-O-R लिखा जाता है करोड ऐसे नहीं लिखा जाता है ठीक है फिलहाल आपने कोशिस किया और काफी लोगों ने बताया मुझे लग रहा है सब जाग रहे का आजल गुपता का भी कमेंट आ गया कुछ लोग तो अभी तक मुह में दह चीफ लाग पैतिस हजार नो वाह बहुत अच्छे वेरे गुड अंजली सिंग तीन करोड पच्छिस लाग पैतिस हजार नो यानि ठीक है लग बग सब जान रहें तो देखिए अगर आपने इन सब को कर लिया तो मान लीजिए कि हो गया काम इसका खतम अब आगे बढ़ते चलिए बेरी गुड बहुत अच्छे ठीक है ठीक है ठीक है तो आप लोग इसको कर लेंगे अच्छा एक बड़ा ही आसान सा मैं बता दूं आपको और आप सुन लो प्यार से चलिए प्यार से सुनिएगा अब वो क्या है इधर देखिए अगर मैं इसमें सुनना सुनना भर देता हूं भए कितने अंका था ये मालूम नहीं मुझे नहीं पता कितने अंका था ये तीक है फिलहाल तीन है मैं स्छे जूरो लगा देता हूं मैंने युसे लिखा ना इक बताओ तुम या दो में मरते हो या फिर आगे तो मुझे आता ही नहीं बोलेंगे नहीं गरबढ़ाए जाएगा चलो बताओ इसको क्या पढ़ेंगे बताइए जैसे आगर मैंने लिखा ऐसे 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 तो इसको पढ़ते हैं 2117 तो भाईया इसके पहले पढ़ा चुका हूँ जैसे इसको 2117 पढ़ते हैं वैसे इसको दोनों को का पढ़ेंगे तुसार गौतम पढ़लो विट्टा पढ़लो कमेंट देख लूँगा बाबू अभी थोड़ा सबर करो तो कल की कलास में यही पढ़ा था ना मैं सबका कमेंट देखूंगा थोड़ा सबर करिए धायर बना के रखिए यह चीजें पढ़ा था पिछली कलास में आज क्या पढ़ेंगे उसके बारे में तो कोई चर्चा ही नहीं किया आज हमारी जो कलास होगी वह चैप्टर दूसरा की होगी चैप्टर पहला कल्क हो गया था खतम इसके पहले की कलास में पाचवी नंबर में आज का जो टॉपिक है वो क्या है यहां पर ध्यान से देखिए आज का टॉपिक मुख रूप से है गुड़ा गुड़ा यानि मल् ठॉपिक है लेकिन हम अगर बीटी इसी का पन्स फॉपिक फटर रहे हैं तो हम यह। यह बढ बढ़ी कहानी की का पढ़ना मतलब इसमें किसी कुछ आता है कि नहीं आता हमसे इससे नहीं मतलब है हम एक एक बात step by step बिस्तार से बताएंगे जिसको अच्छा लगेगा पढ़ेगा जिसको ना अच्छा लगेगा जाका रजाइम गुष के सोई जाना ठंडिक टाइम है हां फिर एक्जाम में जो पांच नंबर मिलेगा ना पचीज में तो अब गल्फेंड को फोन करके बताना मेरे साथ दोखा हुआ हां चलो अरे बाइफ्रेंड कोई बता दे न काही हम किसी से कम थोड़ी है चलो और क्या पढ़ेंगे इसमें समझ यह मैं कमेंट सबका देख रहा हूं जो लोग तरफड़ा रहे हैं सबका देख रहा हूं मैं देखो आंसर इसमें कौन दिया सबसे पहले वो भी सही तरीके से नहीं असने हां ती बारी ने बताया है लेकिन यह बिल्कुल साही नहीं है अनसने जवाब दिया ये भी साही नहीं है इसको DTL में लिखते हैं 31 आप ठीरीवन नहीं लिख सकते हैं अगर आप सबदों में लिख रहे हैं तो उसको 31 ही लिखेंगे, श्यक्ति लिखेंगे 31 लिक बज्ये कॉण सा बात है इसको का चचल लीखेंगे कौन लिखेंगा इसको इसको ऐसे लिखे हैना मुझे भी लिखना अटा एकि नहीं पता moral कितें लिए detect 11 या 31 क्या लिखते हैं भई 31 करोड ना इंगलिस में आता भई हिंदी में मुझे बहुत कम आता है 31 करोड आप लिखोगे लेकिन ये 31 आप अंक में नहीं लिख सकते इसको भी आपको सब्दों में ही लिखना है ठीक है ऐसे देखिए डीटियल में 31 करोड ये स्पेलिंग रहेगी करोड की याद रखना कुछ लोग करोड को ऐसे लिखते हैं ये करोड वाला करोड नहीं लिखना है करोड होता है ठीक है समझ रहेने आप लोग तो बस थोड़ा सब्र बना के रखिए अभी आगे बात करते हैं ठीक है इतना लंबा कैसे करें बोलकर कि के अदिन बोल ये सर्थ देखें ना गूगल पर जैसे मैं बोलकर दिखाऊं आप लोग देखिए इसका जबाब दीजिए मैं बोलगर के दिखता हूं सब भी प्यारे प्यारे जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं कलास को लाइक जरूर करें देखिए मैंने बोला नीचे देखिए कमेंट में गया होगा देखो गया ना मैंने बोला और वो लिखा कहते ना बोलने से सब होगा बोलो गूगल से बोलो और देखो लिख गया ना तो चलिए ठीक है मैंने बोला और देखे टाइप भी हो गया बस इसके लिए थोड़ी सी सेटिंग करनी पड़ती हिंदी में मॉबाइल में कीपड में तो हिंदी में लिखता है ठीक है हो गया तो हां गुड़ा के बारे में बात करते हैं यह टॉपिक छोड़िये पुराना है यह बताइए गुड़ा किसे कहते हैं बताइए गुड़ा किसे कहते हैं बताइए गुड़ा किसे कहते हैं भाई इतना ही नहीं हमारे यहां टाइपिंग माश्टर बोल बोल के पूरी पीडियाप बना देते हैं हमारी गुर्ट्रे बात करनें बॉल बॉल के पूरी जीवन की कहानी में सुना देती है और आप लोग दो लाइन लिख पारे मोल के हैं है महीं कैने यह कोन अधिसी तो थिक गूड़ा की परिभासा क्या होती है कि वॉसे पूछा जाए याना पूछा जाए कुछ पता नहीं है लेकिन मुझे ना फर्च है इसलिए मैं बता दूंगा तो आप बने रही है हमारे साथ बताते हैं देखिए अगर कोई भी संख्याम जोड रहे हैं जैसे मान लेते हैं उधारण के लिए अगर हम दो-दो को तीन बार जोड़ें तो कितना आएगा बताईये अगर हम दो दो को तीन बार जोड़ें तो कितना आएगा क्या आपको पता है देखिए नहीं पता है तो देखिए पता होगा भी आईए हमारे साथ अगर मैंने ऐसे जोड़ा ऐसे जोड़ा आप सब को पता है दूई दूचा दूच्छा बही बननी बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी गुड बहुत अच्छे ठीक है चलिए आगे कहानी बढ़ाते हैं समझते जाईए ये छे हो गया अगर हम इसको दो गुड़ा तीन लिखें तब भी तो छे होगा लेकिन हम ऐसा क्यों लिख रहे हैं अच्छुली में यहां क्या है दो दो तीन बार जोड़ा गया कितना बार जोड़ा गया तीन बार जोड़ा गया है तो किसको जोड़ा गया तू को कितने टाइम जोड़ा गया थिरी टाइम तो भईये तू को जोड़ा गया इसलिए मने तू लिखा थिरी टाइम जोड़ा गया था इफले मने थिरी लिखा उतने आया आया न एक और देखिए फिर हम बात करेंगे आपसे यह देखिए छे दंचे दंचे कितना आएगा 24 आएगा बोलिये हां या नहीं बोलिये हां या नहीं बहुत ध्यान से देखेंगे कलास को पूरा इंड तक देखेंगे तो पूरी कारेंटी है कि सारी मैथ यूटूब पर हम फ्री बढ़ाते हैं डियलेट की अपकी वैच न जिसकी कसम तुम चाहो उसकी कसम खिला लो पूरा कंपलीट करेंगे 100 परसें लेकिन हां सब्ता में तीन ठीक सिल्पा केसरवानी जी बहुत अच्छे ठीक है चलिए तो भाईया इनको फॉर टाइम जोडा गया वन टू थ्री फॉर फॉर टाइम का मतलब यह कोई इंगलिस मीडियम नहीं हो गया फॉर टाइम का मतलब चार बार जोडा गया है यहां लोग इंगलिस में गाली भी गया इनको चार बार ना तो यह भी कितना हो गया चाओबिस यानि कहने का यह तात्पर है यहां पर की किसी भी नंबर को कि गुडा की परिभासा क्या बनेगी तो इसे भी तो कह सकते हो ना जब किसी संख्या अथवा अंक को उसी संख्या अथवा अंक में एक नहीं दो या दो से अधिक बार जोड़ा जाए तो उसी को गुडा कहते हैं मतलब यह समझलै लो कि जो पुरण की वाली मोबाइल ही यह यह चटकी वालि ए रॉग जैदा यह थी इस के या श्iegen क्या गए इसका जो अपडेट हो गया न तो यह स्बस्याद आगया यह यह इसका आपडएट होकर के यह आगए ना किसी इसी का इसी का अपडेट होकर कि यह आ गया हम लोग करने के जमाना में यह Under On गुड़ा है तब routines मतलब समझ डोगों को जोड़ने में देर लगती थी तो गुड़ा आ गया है कि Tet. यहां कोई किसी को लगी नहीं है कि जल्दी भागो जल्दी भागना नहीं है प्यार से पढ़ना है चाइम चाज इतना लग जा रात अपनी है चलिए आगे देखते हैं क्या बताने वाले यह तो छोटा-छोटा था आप चाहे इसको जोड़ लो चाहे इनको गुड़ा कर लो अब बाद तो वही हो रही है आपके लिए दोनों आसान है लेकिन भाग्या यह मुसीबत नीचे वाला देखना जराद दिल लगाके अगर ऐसे कहीं आ जाये तो इनको तो आसान नहीं है फिर करना नहीं इनको तो आसान नहीं है देखिये जैसे 35 35 35 समझते जाना चलो बढ़ अब इनको जोड़ो अब कोई इनको जोड़ के बताए जल्दी से तो हम समझे सरवन गोस्वामी कपिल कुमार अनिल बर्मा असनेहा मनीस और अंस प्रीती खुस्बु कुमारी दिखे जो लोग सिर्फ नाम के चक्कर में आते हैं ना हम नाम नहीं बोलते हैं अगर कलास में दे चलिए ठीक है बहुत अच्छे तो इनको जोड़ना आसान नहीं है इनको जोड़ेंगे तो हाँ जूड़ तो जाएगा लेकिन आसान नहीं है जैसे इसमें जोड़ लिया च्छा-च्छा-च्छा-था-च्छा-च्छा-च्छा-च्वविस वैसे इनको जोड़ना आसान नह तो इतो एक दम हल हुआ है है नहीं आसान है नहीं आसान बोलो हां तो इनको क्या करेंगे मुल्टीपल कर लेंगे 6530 का 0 3 आया और 6 318 18 आओट 3 21 हो गया 210 कुछ लोग कहेंगे यह तो अंग्रेजी मुंके लागें अरे बाइया 1530 का 0 05 006 20 हो जाओगा 210 आवा समझ मिनआ चलो तो कुछ समझ में आया हम क्या कर रहें यह हम पढ़ रहें ब्याल को पर देल को समेश्टर का मैट बर आधा मेट background को अधोरिंग जी इसको मैच सीखने के दिल में इच्छा है यह सब के लिए कोई भी सीख सकता है सब के लिए ही रहेगा गुड़ा करने मैसा नहीं के ससी वालों में दुश्वस्षी आएगा एससी वाले गुड़ा करेंगे 36 क 35 में इसका जो भी मैंने किया न छे का 5 में जितना है उतना ही आएगा सब के लिए है ठीक है सतीष राय सरवन ठीक है भई पूनम पंडे प्रीती और प्रीतम सिंग बात समझ में आई न तो यहां से अभी हम क्या कर रहें इतना देर से हम यह देख रहे हैं कि गुड़ा क्या है हम पढ़ रहे हैं अभी तक वाट इज मल् मल्टिपल के बारे में समझाना कि जब किसी संक्या को दो या दो से अधिक बार जोड़ा जाता है तो वही गुड़ा कहलाती है ठीक है चली आगे बढ़ते हैं ठीक है असनिया जी बिल्कुल टेट वालों के लिए भी है यह कोई भी कुछ भी कर रहा है सब के लिए तो इसम इतना ही नहीं है अभी इसमें और भी ढहल सारी कहानी है थी आप से एक outlook सुअ को पूर देखिये और अपने लिए नहीं हमारे लिए देखिये का लेकिन देखियेगा जरूर है हमारे लिए का देखो गे सादी हो जैसा निमंत्रणतक तो दोगे नहीं हा रहा कि शोड़ो जा कर लोगों का वी tumor है का हा तो क्या बात करने वाले थे अब हम है मल्टीपल की परिपासा हो गई कि अब हमें इसमें कुछ और भी करynn Lokman further हुऊあ है है वह क्या करना है है इसमें कई कंडीसन होुती गोडा मैं पहला लिख किए अभी तक तो आपने एक है एक अंक वाला लगबग जो भी देखा दो अंकों की संख्याओं में एक अंक की संख्या का गुड़ा ठीक है? इस पे हम ज़्यादा डीटील में नहीं लिखेंगे ऐसे लिखेंगे दो अंक अंकों का एक अंक से गुड़ा देखिए इसमें स्टेब बाई स्टेब बहुत कुछ बताना है ध्यान से देखिएगा डीटील में पढ़ाना है न तो भाई जल्दी नहीं होता जल्दी का काम सैतान का होता है और कहते हैं रख के पीछे लिखे हैं पढ़े हो कभी कभी जिनको जल्दी थी वो चले गए तो जिनको जल्दी है वो यहां से भी चला जाए पढ़ना है तो बहुत ही डीटील से पढ़ना है जितना पढ़ना है मजबूत से पढ़ना है जादा नहीं पढ़ना है जितना पढ़ना मजबूत से पढ़ना है और ऐसा नहीं कि छोड़ देना असे लेबस भी पूरा करना है ठीक है चलो आगे तो दो अंक जैसे मालो भाईया हो गया ये 34 और एक अंक से कि गुड़ा का मदलब यह हो गया मुझे तो लगता है इसको हर कोई कर लेगा कहों अंकल अंटी लोक कर लोगे न भाई अंहें अरे ऐसे बोला हूं मजाक में गरियान नहीं चलो कि अगला देखिए आगे यह दो अंक का एक अंक से गुड़ा अगला देखिए दो अंकों का दो अंकों से गुड़ा यह तो हेडिंग ऐसे लिखवा दे रहा हूँ टेम्परोरी बाकी कोई ज़्यादा मतलब नहीं है ठीक है हेडिंग ऐसे डलवा दे रहा हूँ चलो देखो आगे समझते जाईए ठीक है तो 22 इसका 12 लेकिन यह गड़ बढ़ है अनिल बर्मा बोल रहे हैं कि भाई पढ़ाते जाईएगा मैं कोचिंग पढ़ रही थी पर मुझे समझ नहीं आया मैंने कोचिंग छोड़ दी है आप पलीज कलास चलाते रहिएगा बिल्कुल चलाते रहेंगे लेकिन आपका नाम अनिल बर्मा है और आप बोल रहें कि हम पढ़ रही थी तो यह क्या बात है भाई मुझे कुछ डाउट लग रहा है इसमें ठीक ऐसे आया फिर यह समझते जाईए अभी मैं बताऊंगा कहानी आ गया आप लोग मुझे अंसर दीजिएगा अगर थोड़ा बहुत बुझार है आपको तो यह भाईया एक बात सुनला वीडियो काल ना किया करो यार वीडियो काल में आजकर लोग बहुत बलैक मेल कर रहें लोगों को मुझे इसी बात कडर है और यह रात के भी वीडियो काल कर देते हैं अब पता नहीं क्या दिखाने लगें जैसे हम उठाएं हमें तो इसी बात कडर है इसलिए हम फोन उठाते नहीं अभी मैंने कई लोगों का सुना कई लोगों का देखा हम चलिए जबाद दीजिए इनको सबको इनको मैं साइलेंट कर देता हूं बड़ी मुसीबत तो यह है काल वीडियो की प्रावलम नहीं है प्रावलम है कि दिखाने क्या लगें उससे प्रावलम है चलो देखो इदर साइड में यह हो गया ना तो हम क्या करने की गुड़ा कई स्टेप में होता है जैसे एक अंकी संख्या का दो अंक से गुड़ा दो अंक को दो अंक से गुड़ा तीन अंकी संख्या को दो अंकी संख्या से गुड़ा पांच अंकी संख्या को चार अंकी संख्या से गुड़ा जैसे जैसे बड़ा होत जाता वैसे कहानी बढ़ती जाती है तो हम पढ़ रहें multiple और multiple पूरा detail में तो इनको multiple करना आसान है आसान है ना साथ बता देता हूं भिस्तार से देखे साथ है यहां पे चार है यहां पे तीन है तो भाई पहले साथ का पाहड़ा हम चार बार पढ़ेंगे अब पहाड़ा पढ़ना आप सबको आता है साथ का पाहड़ा इसे होता है पाहड़ा जिसको नहीं आता याद कर लेगा साथ दून कहीत है तो हम किया करते थे दुदुे मिला मिला कर पढ़ते थे दो मिला मिला के पढ़ते थे थिक्étais ऑक है ओके राघे चले कि कि ऊपले हागे डवे तो हम बात क्या कर रहे समझों स्विन सब स्टर्ट प्ले बता है न तो सेबन कर टेबल फॉर टा presentations पढ़ना है यह पहाडा में हर बार नहीं लिखूंगा जिर्व एक अबार लिख रहा हूं बागी पहाडा याद करो आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है हमारी नहीं है हां चलिए सेबन का टेबल चार बार पढ़ना एक दो तीन चार चार बार का मतलब अठाइस बताओ चार बार आया ना एक बार पढ़ोगे तो साथ एकम साथ साथ दूना चाउदा साथ तरीक यह काई साच चोग 28 तो भीया साथ का गुड़ा चार में करने पर अठाइस आता है अठाइस में दूई गिंती है एक मेल एक फीमेल याद रहेगा न देखो समझो यह का हो गया यह पती हो गया यह पतनी हो गई क्योंकि पतनी आगे रहती है आज कल के जबाने पती पीछे-पीछे चलते हैं समझो तो इसमें क्या करेंगे भाई जो लास्ट वाला है ना उनक पर दो बचा था तो 21 में दूई जोड लेंगे 23 यानि 238 समझ में आया ना बन्नी एफ एफ सर डियलेट का पूरा वीडियो कहां मिलेगा बन्नी जी एक तो मैं पढ़ा ही रहा हूं अब पूरा एक के दिन में तो पढ़ा नहीं दूंगा आप कंपलीट कोर्स पीवी आर भी ले सकते हैं ठीक है असोग राज ठीक है तो यह समझ गए इन दोनों का जबाब आप खुद से देंगे जल्दी करिए बताइए इन दोनों का मल्टीपल खुद से करेंगे बच्चे है नहीं आप लोग बच्चे वाले भी है कुछ इसमें हाँ तो भाई यह बड़े हैं आप लोग सीनियर हैं हमसे तो थोड़ा तुम्हेना अध करिए न कुछ करिए थोड बहुत हाथ पर चलाईए बाकी तो हम है मनीज पांडे प्रीती M के परजापती ठीक है प्रीती बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी गुड ठीक है आगे बढ़िए दो अंकों की संख्याओं का दो अंकों से गुड़ा करना इसमें देखिये दो तरीका होता है मैं दोनों तरीका बताऊंगा देखो भाई पहला तरीका यह है कि आपको टेबल याद होना चाहिए लेकिन मुसीबत यह है कि दो अंकी संख्या चलती है 99 तक 58 लिखा है वो भी दो अंका होता है 15 लिखा हो भी दो अंका होता है अब पहाड़ा बाड़ा तो हम लोग को याद रहता नहीं इतना चोटा सा खोपड़ी है उसमें रड़ाई जगड़ा रखें पहाड़ा रखें तो पहाड़ा नहीं याद होता है उसका एक तरीका होता है वो मैं बता रहा हूँ पहले इदर देखिए समझ ये 15 दूना 30 हासिल कितना आया ये 30 ऐसे लिखते न तो इसमें का जो जीरो है उसको यहां लिखा ये हासिल हो गया अब 15 दूना फिर से 30 और 30 और ये हासिल बचा था तो 33 33 ये हो गया 333 ठीक है मॉन्टी गेमिंग बहुत अच्छे हो तुम बहुत सुन्दर हो चलो इसी तरह से इसको भी कर लेंगे लेकिन आप सोचिए कि हो सकता इसमें तो मुझे 15 का पाड़ा याद था इसमें नहीं आदे तब का करेंगी वही तो बबताने वाला था वही तो आप सुनने वाले हो साहना परबीन ठीक है बिलकुल कोशिस करते रहिए क्योंकि कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती कुछ किय बिना यूहीं जह जह कार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती इसको मैं बताऊंगा इसके पहले एक चोटी सी बात बताऊं नहीं बाद में, बाद बताने से आदत खराब हो जाती देखो इधर, दूसरा तरीका इसमें एक एक नंबर पकड़ेंगे, उनका मल्टीपल करेंगे यानि 48 है ना, 23 से मल्टीपल है ना तो क्या करेंगे? यह 48 को हम पहले 3 से मल्टीपल करेंगे एक जगा और एक जगा क्या करेंगे 48 को टू से मल्टीपल करेंगे दोनों को आलग अलग कर देंगे जुदा कर देंगे एक में से चलो अब बताओ आप तो पाहड़ा आता ना सबको आता ना ठीक देखिए अब इनका गुड़ा करेंगे तो तीन अठे 24 हासिल दो तीन चौक बारा दो चौदा इनका भी कर लो दू यठे 16 हासिल एक दू चौक आठेक नो समझते जाहिएगा जब मैंने तीन का मल्टीपल किया भाई साहब तो यहां पर आया 144 बोलो आया था ना यहां पर आया था ना तो मैंने लिख दिया अब जो मैंने दो का किया तो कितना आया 96 आया कितना आया 96 आया तो एक काम करते हैं यहां जो नबर आय रहता इसके last वाले डिजिट के नीचे ऐसे craft लगा देते हैं उसके नीचे कुछ नहीं लिखते हैं ऊसके नीचे कुछ नहीं लिखते हैं ठीक है जो mobile में गूटा कर करके तीर मार ले रहें बाबू भही या तो आपको detail में लिखना पड़ेगा आपके वल आंसर दे के काम नहीं चलेगा 25 नंबर ऐसे मुफ़ात में नहीं मिलता है चलो तो 9-6 आया था ना तो यहाँ पे 6 यहाँ पे 9 ऐसे रहेगा इसमें problem यह है कि किवल 2 यह अंक था अगर यह तीन अंक होता तो एक इधर आगे बढ़ जाता समझे रहें ना जैसे होता नहीं आटों में बैठते हैं दो लोग की सीट होती चाल लोग को बैठाते हैं इधर से मोटा तकड़ा बैठ जाता अगला पीछे गिर जाता है वैसे ही ठीक इनको जोड़ लेते हैं लाष्ट में क्या करते हैं इनको जोड़ लेते हैं तो चार इसके नीचे कुछ नहीं यह करास है तो फोरी रहेगा यह 6-4-10 हासी लेक 6-4-10 का जीरो हासी लेक 9-10 और हासी लेक 11 समझ में आना सभी को सहाना परबीन बहुत अच्छे चुलबुले अंस मंटी बंकी मनीज पांडे सर्वन को सौमी और भी कौन होएगा जुड़े टेर था रहे हैं कुछ लोग मूँ में दही जमा के बैठे हैं चुप चाप बोल नहीं रहे सर्मारंग जैसे लग रहे हैं बॉलते हैं बोल नहीं रहे हैं छुप भीटे हैं की बोल ले हैं थीक है भीजिये चलिए तब भी ठीक हाँ तो आगे बढ़े तो यह हो गय क्या भाइ यह एक तरीका था लेकिन यह तरीका हर जगा नहीं लगने वाला है लगेगा थोड़ा लग रहेगा क्योंकि इसमें दो ही अंकथा यह क्या होगा एक अंक और आगे निकल जाएगा चलो इसको बता देतें फिर क्लीर हो जाएगा जाए है इसको भी क्रवाद्त देतें फिर 20 ऐसे लिखते हैं तो 20 का जो 0 है वो यहां लिखते हैं और जो 2 है न वो हासिल हो गया फिर वैसे आगे करेंगे 15 पंदरा और 2 हासिल 17 ठीक है उसके बाद क्या करेंगे लाष्ट वाले अंक के नीचे क्राफ लगा देंगे और फिर 8 का मल्टिपल करेंगे 8 चोग 32 का 2 हासिल आए 3 वही 8 चोग 32 ऐसे लिखते हैं तो 32 का जो 2 है यहां लिखतेंगे जो 3 है वो हासिल बच जाता है अब 8 तरिक 24, 24 तीन होता 27 तो 27 ऐसे लिखेंगे यही मैं बताना चाहता था इसका जो नंबर इधर 5 एक 2 है इधर निकल जाएगा इसके उपर कोई नहीं रहेगा तो सुनना लगा देते हैं समझ गे ना आप समझ गे ना बैया समझ गे ना जब तक सिलेबस खतम नहीं होगा 30 से 45 दिन चलेगी 30 से 45 दिन चलेगी तो यह जूड जाएगा 0 इसके नीचे कुछ नहीं तो 0 ही रहेगा 7 में 2 8 करेंगे 9 हो जाएगा 7 1 8 हो जाएगा 2 में 0 8 करेंगे तो 2 हो जाएगा इस तरह से 2 8 9 0 समझ में आना सभी को यह होता है multiple करने का दूसर का तरीका एक पहिल का तरीका यह था हम ऐसे मज़ा नहीं आती है देखिए आप लोग लाइक नहीं करते हो ना अंदर से आत्मा को बड़ी तकलीफ होती है कि जो कर रहे हो अच्छा नहीं है हम मानते हैं रात में आप 10-11 बजे सो जाते हो नहीं देख पाते हो भाई सभी लोग के घर में जिम्मेदारियां है रात में भी बहुत सारी जिम्मेदारियां होती लोगों कि आप लोग निभा रहें नहीं पढ़ पा रहें हम समझ रहें लेकिन फिर भी दिन में तो पढ़ जी अच्छा ठीक है हो गया कुछ लोग तो इतने समझदार हैं कि मैंने धोड़ा बताया वो पूरा समझ गए बस ऐसे ही लोगों को तुम्हें खोज रहा था इक्सपर्ट लोगों को चलिए ठीक है अब जिम्मेदारियां का मतलब यह पता नहीं क्या क्या समझ रहें ठीक है होती है न कहते हैं कि उड़ा देती हैं आखों की नीदे घर की जिम्मेदारियां भी क्योंकि रात बर जागने वाला हर सक्स सिर्फ आसिक नहीं होता चले आगे हो गया यह तो अब इतने में ही यह कहानी खतम नहीं हुई अभी तो यह कहानी शुरू हुई है अभी खतम नहीं है कि अभी शुरू है कि आगे देखिए यहां पर अब क्या करना है देखिए समझेए थोड़ा इसे और पोचने दीजिए यह कोई गेस्ट कर सकता है रुमाल कहां मिली होगी हाँ सोच के बता ही हम देखते हैं आप लोग किता अच्छा सोचते हैं हाँ तो अब क्या करेंगे अब तक हमने देखा दो अंकी संख्याओं का दो अंकी संख्या से गुड़ा करना हम ठीक है अब देखेंगे तीन अंकी संख्याओं को दो अंकी संख्याओं से गुड़ा करना कितनी अच्छी सोच वाले लोग है ठीक है आप लोग अच्छा सोच रहे हो चलिए ठीक है बिल्कुल बिल्कुल मन्नु जी का बात सही है फिरी में मिली ये लेकिन अब मिली कहां है अब रुमाल थोड़ी खरिदने जाएंगे मिटाने के लिए इतने भी बुरे दिन नहीं आएं चलिए तो यह आप लोग करी लेंगे वैसे होगा इसमें थोड़ा और बढ़ता जाएगा आप कितना भी बढ़ जाए कर लेंगे न लेकिन मैं थोड़ा एक बढ़का सा बताऊंगा एक एक बताऊंगा बढ़का सा सुनिए इधर साइड में कर लेंगे न सभी देखिए यह बीटीसी के समेस्टर में है सिलेबस में है इसलिए पढ़ा रहा हूं अध्यायदों में गुड़ा ही है क्योंकि बीटीसी वाले वो होते हैं न जो इंटरमीडियेट में बाइलोजी करके आए हैं किसमें अधरू यह में करके आए हैं कच्छा बारा में यह मालीजी बीए वगरा करें अगर तो भीए करें तो उसमें भी तो पड़े नहीं है तो उनको आता तो है नहीं कुछ जोड़ घटाना गुड़ा भाग जिवाए मम्मी का पईसा चुरा के हिसाब बना करके रखना उसकी अलाव और तो कुछ आता नहीं है तो उनको क्या करना जाता है ना सुरू से जिखाया जाता है इसमें इनका सिले बस ही ऐसे बनाया गया है ठीक है कि ओके चलिए ठीक है तो हाँ इसे आप लोग कर लेंगे एक में और बड़ा सा बता देता हूं जैसे कहीं भी कितना भी बड़ा सा आ जाये मान लेते हैं ऐसे ऐसे अगर आ गया तो इनका मल्टिपल कैसे करते हैं एक में करवा देता हूं उसके बाद आप लोग ऐसे कर लेना ठीक है है कच्छा10 का सुबह 08 बज़े चलता थीक है बाबू कच्छा10 वाले जाएं सोजाएं यह बच्चों की कलाफ नहीं है यह बड़े लोगों की कलास है क्योंकि यहां की बातें बच्चों के लिए खतरनाक हो सकती है इसलिए आप लोग इसमें से जाके सो जाएं चुपचाप सुबा आठ बज़े चलेगा ठीक है तो इनको बता देता हूँ इसमें भी वैसे ही करेंगे एक एक अंक का गुड़ा करेंगे नीचे ऐसे करास करते जाएंगे करास करते जाएंगे लास में जोड़ देंगे हैं ठीक है थिखें समझ यह थाс Сब्छाइब करेंगे वहन का फ्वोर में तो फॉर हो नृं कर फाइब में five hai यहां वनका टू में two होगा वन कर थे में थरी होगा वन का वाक्स में फाइब होगा कि यह मैंने वन का मुल्टीपल पूरे में कर दिया सब में क्लियर अब टू का करिए टू का फोर में करेंगे तो भाई हिंदी में बोलता हूं नहीं तो कुछ लोग कंफ्यूज मारेंगे हां दो का चार में करेंगे दो चौक आठ लेकिन एक बात याद रहें यहां पर लाश्ट वल्ले अंग के नीचे यह गुड़ा लगाना मत भूलना क्रास गुड़ा का मतलब यह मल्टीपल का चिंद नहीं है यह क्राफ लग रहा है कि इसके नीचे आपको और कुछ नहीं लिखना है ठीक है मतलब यह जगा छोड़ देनी है इसको बुक करना है यह विधायक जी की जगा तो दू चौक आठ जो आठ आएगा वह यहां लिखेंगे अब दू पंचे दस दस का जीरो हासिल आया एक याद रखना दू चौक आठ इसमें कोई हाफिल नहीं आया था दू पंचे दस का जीरो हाफिल आया एक दू दू ना चार और हासिल एक हो गया पांच और दू तियाएँ छे और दू पंचे दस वही जादा होई गका लग र रहा है ना कि फिर से देख लेते हैं दो चोग आठ कि दो पंचे दस कर जीरो हांसी लेक दो दूना चार एक पांच दो तियां इच्छे दूई पंचे दस ठीक है कोई दिक्कत नहीं हमने वन का मुल्टीपल कर लिया टू का कर लिया ऐसे शबर बनाके रखेंगे फिर ठरीका करेंगे फिर फोर चेन्गे चलो जल्दी-जल्दी कर देते हैं आप लोग ब्षो जाएंगे कि हुँ ते थिर्क कर लेंगे तो तीन चोग बारा इसके नीचे कराफ लगाते याद रखना वर डूट हार एक गिंती के नीचे कराफ लगाते जाएंगे Oh यही तो मेनमें बताना चाहता था यहीं बताना चाहता थाता तू Casey 3 जूघ Boris Cross एक तीन पचे पंदरा एक सोलाग छाहाशी लेक तिन दुन अच्छा एक साथ तित्रिक का नौ और तीन पचे पंदरा क्लियर देखें इधर कोई से बढ़ता जा रहा है उतना जिसे गाउं में फ्लानीक महार फ्लानेक पिछवारे हो जाना तो देरे देरे उसी याल लगाओ उपसुरू कह देदें उनके दुआरे तक समझ रहा हो ना कुछ दूसर लोग समझ पाएंगे मेरी बात चल यह मैं ध pass 500 यह क्या हो रहा है देरी दर को कभ जी आ रहा है विदरको बढ़ रहा रहा है आप फोर का भी मर्टीपल करेंग ऐसे ही क्या करेंगे the चाहर का मल्तीपल करेंगे अजीत फियादो तुमहारा नाम लेकर तुम्हें धन्य हो गया प्रभु कहां हो आप चार यहां कुड़ा कर लेजिये चार चोग 16 कछा हाँ हाति लाए एग चार पंचे 20 और हासिल 11 का एग हासिल 12 चार दुना आठ और हासिल दो दस हां हासिल एक चार तीह बारा और हासिल एक तेरा का तीन हासिल एक और चार पंचे बीस है क्या कैस ध्यान रहे इसमें गलत भी हो सकता अगर थोड़ा सभी गलत हुआ तो यह सारा अंसर गलत सादानी हाटी की तुर घटना घटी याद रखना ठीक न यह गलत भी हो सकता है अगर कहीं थोड़ा भी मिस्टेक हुआ एक बार फिर से देख लेते हैं सादानी है वन को मिल्टीपल हुआ यही आएगा ठीक है नो का मिल्टीपल हुआ तो टू तू फोजआ 에ट न। तो थी जरी जिब वन फाइपomos चीक में तो फुट थी जरी जरी तो थी 15 ठीक है फोर फोर जा 16 करी आया 145 जा 20 और 121 हो गया फोर टूजा 8 और यहां पर टू करी आया था एट टू 10 करी आया वन और फोर थ्री जा 12 यहनी चारते हैं 12 एक तेरा गतीन हासिल एक और फोर फाइब जा 20 एं 21 सही है ना सही है ना भाईया है कि चलिये तो क्या होगा है यह 4 जुड़ जायागा पूरा पूरा हिप्ट सím क्या नीचे कुछ नहीं जुड़ जाएगा आठ पांच तेरा का तीन हासिल 1 दो दो चार और हासिल 2 फोरder कित्ना हो जाएगा पांच यह सब पूरा जूड़ जाएगा आपस में पांग तीन आठ आठ छाँ चाउदा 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 बीस इधर कोई हाफिल नहीं आया था बीस का जीरो हासिल आया दो अब इसमें हासिल दो जोड़ देंगे तो पांदू हो गए साथ, चाउद, तेरा, साथ, बीस एक हासिल आया दो फिर का जोड़ देंगे तो दो हो जाएगा 11 के एक हासिल اे 5,1,6 руки और हासिल है 7, 3,10 का 0 एक हासिल आया एक episodes 3 ये 2 दिखिए अगर आभ आपको जोड़ना भी नहीं आ रहा तो ओए आपकी गल्ती है। समझ में आया नहीं है, समझ में, बहीत आया सब्कों, इनको क्या किया मैंने इन सब को जोड़ा है आपस में, इन सब को जोड़ा है आपस में, इनके नीचे कुछ नहीं है, क्रास का चिन्न लगा है, इनको जिस icyse cannot run, इनको confusion कर रहा हूं इनकी नीचे जीरो भी लिख सकते हैं अरे यह यहां पर ना लटकाओ उपर में इसके सामने लिखो बराबर का दर्जा देखे चलो समझ में आया ना मॉंटी गेमिंग भाई नंबर चलता बाबु नीचे उस पर आप कांटेक्ट करिए अपना सब भुजाईए जो कहना चाहते हो उसी पर कांटेक्ट करके खूब भुजा लीजिए कलास में मदिश्टरब करिए निबेदन है आपसे भी नमर पूर पक चलिए कुछ लोग बोलौ रहे हैं के हम कांट्पुरिया भासा बोलते भाई हम उसुल्तान पुरिया है यूपी शहए हैँ यूपी सुल्तानपुर आप सभी जानते हो आवध में तो हम ये जो आवध ही भासा बोलते न अ और तरिशrocket है और माने नीह मुख्य मंत्री जी के योगी जी किया जाने से तो ऐसे भी जान लोग नहीं जानते थे वह भी जानने लगे तो दो का अद्धियाय मंडल महलेक्स सब कोमें तूल में YES था की तो वह प्र cucumber हई है इ depths एक प्रियाक बारागिो ग्रवडें टीप टो बहुत है रूह्द आपने हई वसक्त्वा प्रम सकत प्रयाक ने साइव अधिया और उतशा कुंत आघे गार। और आधाerv कि यही ज़्यादा था जो टाइम लेने वाला था बाकी अब टाइम लेने वाला कुछ नहीं बचा है ठीक है आचार बल्राम सास्त्री मईहर चित्रकूट यूपी से है चलिए ठीक है अब देखे इसमें कुछ important fact है important point है जिन्हें आपको लिखना है या सुनना है या समझना है दोनों में से करना है सब में से देखे जैसे हर किसी की एक quality होती है गुण होता है न जैसे हम हैं तो हमारा कोई गुण है कोई आदत है आदत है आदत है आपको पढ़ाना बीच-बीच में बोलते रहना मतलब आदत से मजबूर है कि हम बीच-बीच में बोलते रहते हैं तो हम क्या बताने वाले हैं इधर साइड समझिए वही बताने वाले हैं जैसे हमारी आदत है वैसे ये गुड़ा की भी कुछ आदत है कुछ प्रपर्टी है वह मैं बताने वाला हूं ठीक है लिखिए क्या है कुछ प्रपर्टी है वो लिखिए इधर साइड में आईए जैसे नमबर एक अगर आप लोग चाहो तो लिख लिए या फिर सुन लो भाई जैसे भी अच्छा लगे पहली प्रपर्टी क्या है या आप पॉइंट डाल डाल के लिख लिजिए कहीं पूछा नहीं जाएगा लेकिन आपको रहना चाहिए पता आपको आता पता रहना चाहिए ठीक है दो संख्याओं के गुड़ा में उनका करम बदलने पर उनके गुड़नफल में कोई फारक नहीं पड़ता है ये गुड़ा की क्या प्रपर्टी है इसकी बिस्रेश्था है कि अगर दो संख्या का गुड़ा हो रहा है जैसे माल लेते हैं कि दो संख्या में हमने गुड़ा कर दिया तीन का छाम है तो ये हो गया अठारा इनके करम मैंने बदल दिये छे को पहले कर दिया तीन को बाद में तब भी अठारा ही होगा यानि इनके उत्तर में कोई परभाव नहीं पड़ेगा ये पहला परपर्टी था दूसरा देख लीजिए भाईया देख लीजिए प्यार से देख लीजिए दूसरा परपर्टी ये है मल्टी पलका कि किसी भी संख्या में अगर एक से गुड़ा किया जाया वन से तो हमेशा वही संख्या आती है कोई संख्या में बदलाव नहीं होता है ठीक है ये भी एक इसका क्या है परपर्टी है इसका गुण परगुण है कोई भी संख्या में अगर एक से गुड़ा करते हैं तो उसके मान में कोई परकार का बदलाव नहीं होता है है यह हो गया है दो एक्जांपल इससे ज़्यादा नहीं बताने वाला हूं ठीक है समझ रहे न आप लोग अगर किसी को लग रहा है कि नहीं यह परपर्टी गलत है तो बता दो हमें कि नहीं आप गलत बता रहे वैसा नहीं होता है का बताईए मौंटी गेमिंग Ee जुल्बिले अंस भई यह को आपने क्या बताया था आप आपका नाम कैया में अच्छा आप ने बताया था कि अंस आपके बेटा का नाम है पिस आपका नाम है कुछ और पता नहीं जैद खुसबू या खुसी या फिर जो भी को ठीक है आगे बढ़े मुझे थोड़ा थोड़ा आपकी बार कंफ्यूज हो रहा है क्योंकि मैं कई दिन से कलास ने लिए रेगुलर कलास होती नहीं तो मुझे हर किसी का नाम याद रहता है चल यह जाने दीजिए आगे क्या करना तीसरा नमबर किसी संख्या में 100 200 300 400 या 500 डाट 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 900 तक अगर किसी भी संख्या में क्या करना है 100 200 300 400 या ऐसे डाट डाट करके 900 तक अगर इससे गुड़ा करना है तो हमें इससे गुड़ा करने की कोई जरूरत नहीं होती है सिर्फ और सिर्फ क्या करना है उस दी गई संख्या को 1234 में से करमसा जो भी नमबर रहता है उसमें का सिर्फ एक अंक ले लेते हैं उससे गुड़ा करके लाश्ट में 200 लगा देते हैं बस ठीक है जैसे देखिए अगर हमें मल्टिपल करना हो 44 को 100 से तो इस तरह इसकी प्रपोर्टी है तीसरी कि अगर इस कंडिशन में कहीं मिलता है तो आपको सिर्फ वन देखना है बस इसको अटा देना है तो वन का मल्टिपल तो भाही करी लोगे जो भी नंबर होगा वही आएगा और लाश्ट में क्या करते हैं जो दोनों सुनना होता ना उसको लगा देते हैं बस यह अंसर होगे समझ में आया ना समझ में यानि किसी भी नंबर का अगर इस तरह के मल्टीपल करने है जैसे मालो मैंने 500 का करने को बोला तो आपको 38 को सिर्फ 5 से मल्टीपल करना है बस लाइस्ट में दो जिरू लगा देनी है ठीक है मतलब सारी लंका जल गई है इनको इन नहीं पता है कि लंका का है जली हाँ पूच रहे मल्टीपल क्या है अब तो आपको बरम्हें बता सकते हैं सीदा सीदा उतार लेंगे तो वह ही बताएंगे बाकी तो इनसान नहीं बता सकता है ठीक है तो इसको आप लोग कर लेंगे चलिए मल्टीपल कर लीजिए 5-8-4 हाफिलाया 4 5 15 15 15 14 19 यह मैंने 5 का multiple 38 में किया तो इतना आया है ठीक है लाइस्ट में दो जीरो था इसके लाइस्ट में दो सुनना लगा लोगी यह अंसर हो गया फाइनल यह होता तरीका करने का इसमें किसी को कोई डाउट हैरानी परिसानी नहीं होनी चाहिए फटा-फटाम ल अगर किसी भी संख्या में अगर किसी भी संख्या में एक हजार दो हजार तीन हजार यह चार हजार पांच जार छे हजार आट हजार नो हजार दफ हजार का इस तरह से गुड़ा करना होता है तो उसमें ऐसे करते हैं उसमें लाइस्ट में दो जीरो की जगा पर तीन जीरो लगाते हैं बस ठीक है लाइस्ट में क्या करते हैं दो जीरो की जगा तीन जीरो लगाते हैं तो साथियों यह पॉइंट वाली बात जो है वो क्या हो गई खतम हो गई